Hello friends, welcome to study with Crazy Guru. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग महा मैराथन Class देखने वाले हैं, जो कि सामान्य ज्ञान General Awareness का है। और ये किस एग्जाम के लिए है, तो DRDO Ceptam 10 A&A की ओर से जो एग्जाम नोटिफिकेशन निकला था, जो कि स्टेनोग्राफर के लिए था, जिसमें कि ग्रेड 1 और ग्रेड 2 दोनों के लिए था। क्लर्क, क्लर्क में क्या आ जाता है, असिस्टेंट, यानी कि एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट, इंग्लिश टाइपिंग और हिंदी टाइपिंग दोनों के लिए। स्टोर असिस्टेंट, इंग्लिश और हिंदी टाइपिंग दोनों के लिए। उसके बाद क्या, सिक्योरिटी असिस्टेंट, इंग्लिश और हिंदी टाइपिंग दोनों के लिए। ड्राइवर, ड्राइवर में क्या आ जाता है, vehicle operator and fire engine driver, ये, ये दोनों के लिए ये क्लास है। और फायरमैन, इतने सारे पोस्ट के लिए ये क्लास इंपॉर्टेंट है। महा मैराथन है, क्वेश्चन यहीं से आने वाला है। क्वेश्चन जो यहाँ पैटर्न और या यूनिट वाइज यूनिट, जैसे देखिए ये महा मैराथन सामान्य विज्ञान फिजिक्स का है, तो फिजिक्स भौतिकी विज्ञान का 300 प्लस क्वेश्चन ये मैरा, महामैराथन में होने वाला है। तो 300 प्लस क्वेश्चन यहाँ फिजिक्स में देख के जाइएगा तो क्वेश्चन यहीं से आएगा ना, या तो फॉर्मेट उसका चेंज रहेगा या डाटा चेंज रहेगा। जैसे मैथ में डाटा चेंज, चेंज रहता है, लेकिन जो साइंस वगैरह जनरल, जो General Awareness है उसका क्वेश्चन तो सेम रहेगा, केवल पूछने का जो नजरिया रहेगा वो लैंग्वेज रहेगा वो चेंज रहेगा। लेकिन आप अगर ये क्वेश्चन यहाँ पूरा कर लीजिएगा तो वहाँ एकदम जाते मात्र, और अगर वो क्वेश्चन दिखेगा तो टिक मार के आ जाइएगा ना एबीसीडी। तो इसलिए ये महा मैराथन Class मतलब देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये नो बिकवा, नो बकवास सीधा सिलेक्शन, यानी कि यहाँ पे कोई बकवास नहीं होगा, सीधा आपको ये क्लास देखने के बाद सिलेक्शन की ओर, मतलब आपका कदम सिलेक्शन की ओर रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये महा मैराथन Class. तो महा मैराथन Class किसका है, सामान्य विज्ञान फिजिक्स का है, जिसमें 300 प्लस क्वेश्चन, फिर से मैं रिकॉल कर दूं कि 300 प्लस क्वेश्चन देखने वाले ओनली फिजिक्स का। इसी तरह केमिस्ट्री का भी आएगा, उसके बाद बायोलॉजी का भी आएगा, जीव विज्ञान का, हिस्ट्री का भी आएगा, ज्योग्राफी का भी आएगा, ऑल सब्जेक्ट का महा मैराथन Class इसी तरह लाया जाएगा। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। लेकिन ये नंबर क्यों है, नंबर अगर ये अगर कोई डाउट है, ये मेरा शशि कुमार के नाम से सेव कर लीजिए, ये व्हाट्सअप नंबर है, या ई बुक लेना है या कुछ भी करना है तो ये नंबर आप, इस नंबर पे आप व्हाट्सअप, व्हाट्सअप नंबर पे ई बुक मंगा सकते हैं या जो भी पीडीएफ लेना है। ओके, तो चलिए, और सिलेबस जो है आपको हम बताए थे 75 क्वेश्चन 75 मार्क्स के होंगे, यानी कि पर क्वेश्चन पर एक, एक नंबर के होंगे। ओके, तो और टाइम कितना, 60 मिनट होंगे। तो इसमें क्या है कि General Awareness आपसे क्या, क्या कितना पूछा जाए, General Awareness भी है, तो ये आपसे 20 से 20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ओके, और जनरल इंग्लिश से भी, एप्टीट्यूड है और रीजनिंग भी है, चार सब्जेक्ट से होंगे। ओके, और ज-, फिर से मैं बता दूं कि हिंदी, जनरल हिंदी सिलेबस में नहीं है, केवल एक पोस्ट के लिए है, जो पोस्ट कोड जेटीओ का है जीरो तीन सौ एक, उनका है जनरल हिंदी सिलेबस में। बाद बाकी इतने जो स्टेनोग्राफर हो गया, असिस्टेंट हो गया, ड्राइवर हो गया या फायरमैन हो गया, ये देखिए इस सेक्शन में जनरल हिंदी है ही नहीं, तो जनरल हिंदी आपका सिलेबस में नहीं है। इंग्लिश है, General Awareness है, रीजनिंग है और एप्टीट्यूड है। और ये इसी तरह के महा मैराथन Class ऑल सब्जेक्ट यानी कि हर एक सब्जेक्ट का लाया जाएगा। ओके, तो चलिए आज का जो महा मैराथन Class है वो हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो इसमें क्या है कि जो यूनिट वन है, मापन गति, ए, मापन गति का अरे ऊर्जा और ए, ऊर्जा एवं सामर्थ्य, इससे हम लोग क्वेश्चन देखेंगे और यूनिट वाइज देखेंगे। उसके बाद क्या थर्मोडायनेमिक्स, उष्मागतिकी से देखेंगे, प्रकाशिकी से देखेंगे, इलेक्ट्रिसिटी से देखेंगे, सारा मतलब यूनिट वाइज देखेंगे। ये नहीं कि रैंडमली उठाए जहां से मन किया वहां से क्वेश्चन, ऐसा नहीं करना है। और कम टाइम लेंगे। देखिए ये रिकॉल कर रहे हैं, रिकॉल कर ऐसा मरा-, महामैराथन मतलब क्या, रिकॉल करना, यानी कि आपको A to Z, A to Z, A to Z syllabus का एक छोटा मतलब फॉर्मेट में एक से दो, दो से तीन घंटा या, ए, ए, मतलब जितना टाइम लगेगा उसमें टाइम का पता नहीं है, देखते हैं कितना 300 प्लस क्वेश्चन अपने को करना है, तो जितना टाइम लगेगा उतना टाइम में कवर कर लेना है। तो बस क्वेश्चन पढ़ेंगे, उसका आंसर देंगे। ओके, तो आप लोग अभी से तैयार हो जाइए, पूरा पानी के बोतल उतल लेके बैठ जाइए क्योंकि ये क्लास लंबा चलने वाला है। तो चलिए देखते हैं आज का जो क्वेश्चन नंबर वन है क्या है, निर्वात में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तु में क्या होता है। Option A B C D दिया गया है, आपको बताना है। ए में बोलता है सभी की चाल समान होगी, बी में क्या सभी का वेग समान होगा, सी क्या बोला है सभी का त्वरण समान होगा, और डी क्या बोला है सभी का बल समान होगा। मतलब निर्वात में स्वतंत्र रूप से, निर्वात बोले तो क्या, निर्वात मतलब क्या कि जहां पर वा, वायु ना हो, वायु ना हो यानी कि गैस वगैरह ना हो, हो नहीं हो, एकदम निर्वात हो, खाली स्थान जिसको बोलते हैं, तो वहां स्वतंत्र रूप से गिरने वाले वस्तुओं में क्या होता है, सभी का त्वरण समान होता है। क्या होता है, त्वरण समान होता है, यानी कि आंसर सी होगा। ए, ए भी नहीं होगा, बी भी नहीं होगा, डी भी नहीं होगा, ये सभी का चाल समान नहीं होगा क्योंकि निर्वात है। तो वस्तु के यहाँ पे तो देखिए गिरने वाले वस्तुओं, वस्तुओं उसके मतलब निर्वात में त्वरण के ऊपर डिपेंड करता है। ओके, तो सभी का त्वरण समान होगा और ए, ए बी सी डी में क्या होगा, आंसर सी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि किसी वस्तु का चाल नियत हो तो, यदि स्पीड नियत हो, क्या बोला है क्वेश्चन में, यदि किसी वस्तु का चाल नियत हो तो, तो क्या होगा, एबीसीडी में ऑप्शन दीजिए, तो इसका त्वरित नहीं हो सकती। या अगर मान लीजिए कि अगर किसी वस्तु का स्पीड कांस्टेंट है तो वो त्वरित नहीं हो सकती है। ओके, और वही कारण यहाँ पे क्या है कि चाल समान नहीं है। ऑप्शन जो क्वेश्चन नंबर वन है ये क्यों नहीं होगा, क्योंकि अगर चाल समान होगा तो त्वरित नहीं होगा, और निर्वात में जब वस्तु गिरता है तो वहां पे त्वरण समान होता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा क्वेश्चन एक और दो एक दूसरे के मतलब एक दूसरे एक एक क्वेश्चन दूसरे क्वेश्चन को कुछ कह रही है, तो ऐसा आप उसको मतलब देखिएगा। उसके बाद देखिए इस क्वेश्चन में क्या करेंगे हम लोग, न्यूमेरिकल और जो कथन और निष्कर्ष वाला रहेगा वो नहीं देखेंगे। क्यों? क्योंकि देखिए जो जनरल साइंस है उसका न्यूमेरिकल पूछे जाने की संभावना कम है, अगर पूछे भी जाएंगे तो इजी न्यूमेरिकल तो वो हम लोग देखते हैं, लेकिन हार्ड लेवल का जो न्यूमेरिकल रहेगा वो हम लोग नहीं देखेंगे। और ये जो क्वेश्चन कहाँ से उठाए हैं तो ई बुक से ही लिया गया है, जो अपना e book DRDO Ceptam 10 A&A के लिए है ना, वहीं से ये क्वेश्चन साइंस का है, उसमें देखिएगा ये क्वेश्चन वहां भी आपको देखने को मिलेगा। तो एक ये साधारण न्यूमेरिकल है, ये एप्टीट्यूड में भी पूछ लिया जाता है, यहाँ भी पूछ लिया जाता है। एक ट्रेन की दूर, एक ट्रेन एक दूरी तीस किलोमीटर पर आवर यानी कि 30 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से चाल से तय कर रही है और प, और चाल से तय की तथा 50 किलोमीटर पर आवर की चाल से लौट आई, यानी कि यहाँ से यहाँ एक डिस्टेंस में वो 30 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से गई और कितना 50 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से वो लौट आए। तो ट्रेन का एवरेज स्पीड जब दो जैसे डिस्टेंस सेम रहे, डिस्टेंस सेम रहे और क्या अपोजिट हो, यानी कि एक बार गया और एक बार आया ना, दोनों का जब क्या ए, स्पीड दे दिया रहे और उसका एवरेज स्पीड पूछा जाए यानी कि औसत चाल पूछा जाए तो उसका फॉर्मूला होता है, क्या होता है, average speed equal to two X Y divided by X plus Y. X और वाई क्या है, एक्स है जो कि 30 किलोमीटर पह, पहले वाली चाल है और वाई है कि 50 किलोमीटर पर आवर दूसरे वाली चाल है। यहाँ एक्स और वाई का अगर वैल्यू पुट कीजिएगा तो अगर 2 जैसे एवरेज स्पीड इक्वल टू क्या हो जाएगा टू एक्स वाई और divided by X plus Y. तो यहाँ पे एक्स और वाई का वैल्यू पुट कीजिएगा तो आपका आंसर क्या हो आ जाएगा, ये बी कितना आ जाएगा 37.5, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन सा ग्राफ, देखिए क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित में से कौन सा ग्राफ ऊपर की ओर फेंकी गई तथा पुनः लौटकर हाथ में आई तो गेंद का गति का ग्राफ प्रदर्शित, यानी कि ऊपर की ओर कोई गेंद है, यहाँ से एक चोमू मान लीजिए कोई चोमू है, ये गेंद क्या करता है ऊपर की ओर फेंकता है और फिर क्या है पुनः वो लौटकर हाथ में आई गेंद की गति का ग्राफ क्या है, और गति का ग्राफ क्या समय, चाल और समय पर बताना है, चाल और समय पे बताना है ना, सब में चाल और समय पे बताना है। तो ये ग्राफ कौन सा होगा, मान लीजिए कि ये चोमू है, ये चोमू है यहाँ पे बैठा हुआ है, यहाँ से एक गेंद फेंकता है, फिर आ, जैसे यहाँ से गेंद फेंका फिर इसके हाथ में ही आ गया, ओके, ऐसे ऐसे गया, जैसे ये चोमू है यहाँ से ये गेंद फेंका और फिर ये कैच कर लिया, तो इसका ग्राफ क्या होगा, तो क्या होगा कि ये गेंद है, ये चोमू यहाँ पे है, देखिए ये जो चोमू है तो चोमू गेंद फेंकता है और ये ऊपर जाता है, जाता है, जाता है और फिर वापस लौट के आ जाता है। तो जाने के क्रम में इसका स्पीड क्या है कि घटता जाता है, जो चाल है वो घटता जाता है। एक, एक जो ये पॉइंट है यहाँ जाके एकदम इसका चाल जीरो हो जाता है। क्यों? गुरुत्वाकर्षण बल के कारण, क्योंकि ऊपर फेंकता है तो नीचे ये धरती जो पृथ्वी है, गोला है अपना, तो ये गोला क्या करेगा, इसके अंदर क्या है, गुरुत्वाकर्षण का बल है, आकर्षण खींचने का बल है, तो वो क्या है, बल को अपोज यानी कि खींचता है इसमें, तो वो कारण इसका चाल ऊपर जाने पर घटता है, घटता है, लेकिन ये फिर जाके जीरो पे चला जाता है। चाल क्या होता है, स्पीड इसका जीरो हो जाता है एक पॉइंट के बाद, आप फिर नीचे एकदम वही स्पीड से नीचे आ जाता है और तब जाके वो कैच कर लेता है, तो जीरो आ जाता है, यानी कि इसका आंसर सी होगा। यानी कि यहाँ से ये चाल क्या हुआ, अगर ऊपर जा रहा है, घट रहा है, घट रहा है चाल, और समय क्या है, समय तो लगेगा ना, यहाँ से यहाँ तक पूरा समय लगा उसको, समय एक जैसे गेंद को ऊपर फेंकिएगा फिर कैच कीजिएगा, तो कैच करने के आवर में कुछ 10 सेकेंड 15 सेकेंड यानी कि जितना ऊपर जाएगा उतना टाइम लगेगा, तो टाइम तो बढ़ रहा है, लेकिन क्या है चाल एक घटता घटता जा रहा है, घटता जा रहा है, जब तक ऊपर जाएगा। यहाँ पहुंचने के बाद क्या है कि वो यहाँ पे चोमू है, क्या होगा कि वो जीरो जो चाल है, स्पीड है, वो जीरो हो जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा, फिर एक बार वही स्पीड से वो नीचे आएगा, तब ना वो चोमू कैच करेगा, और गुरुत्वाकर्षण बल के कारण वो नीचे आएगा, आकर्षण के कारण, तो नीचे वही स्पीड से यानी कि फिर चाल बढ़ेगा और टाइम भी बढ़े, जैसे ऊपर से नीचे आने में टाइम लगेगा ना, तो समय भी बढ़ेगा, तो ये इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव। देखिए ये जो कथन वाला है ये हम लोग नहीं देखेंगे क्योंकि ये क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा जाएगा, तो हम लोग सीधा जो सिंपल क्वेश्चन है A B C D multiple जो चॉइस है ए बी सी डी वो, वो पूछा जाएगा। ये, ये जो क्वेश्चन है ये यूपीएससी वगैरह में पूछे जाते हैं, आप में यहाँ पे नहीं पूछा जाएगा। चलिए तो क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। दूध से क्रीम निकालने के लिए हमें इसे तेजी से घुमाते हैं, इसका कारण है, तो क्या कारण है, तो अपकेंद्रित सेंट्रीफ्यूगल बल, यानी कि घुमाते क्यों है, ताकि उससे क्या हो, क्रीम यानी कि मलाई निकाल सके। जो अगर आप महाभारत देखे होंगे तो उसमें क्या है, जो मतलब घुमाया जाता है, माखन कैसे निकाला जाता है देखते हैं ना, तो वो अपकेंद्रित बल के कारण होता है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन, वृत्ताकार, वृत्ताकार मार्ग पर मुड़ते समय गाड़ियों का फिसलना, फिसलना निर्भर करती है, तो किस पे निर्भर करती है, इसका आंसर ए बी सी डी में क्या होगा, सी पर। वेग, गाड़ी के ऊंचाई, वृत्ताकार मार्ग की त्रिज्या, ये तीनों चीज पे जो वृत्ताकार मार्ग है अगर उस टाइम घुमाते समय वेग पर यानी कि गाड़ी का क्या वेग है उस पर भी निर्भर करता है, गाड़ी के ऊंचाई यानी कि ऊंचाई बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि गाड़ी का कितना ऊंचाई होना चाहिए, क्योंकि जो घनत्व जड़त्व आता है जो उसमें लोडेड वगैरह आता है, पढ़ाएंगे जब साइंस बताएंगे ना तब बताएंगे जो ऊंचाई क्यों इंपॉर्टेंट है। और वृत्ता वृत्ताकार मार्ग की त्रिज्या पर भी, दोनों पे डिपेंड, तीनों पे ये डिपेंड करता है। ओके, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। रेलगाड़ी के बाहरी पटरी पर, जो रेलगाड़ी के बाहरी पटरी है, जो मान लीजिए रेलगाड़ी है तो रेलगाड़ी के जो बाहर ऐसे ऐसे पटरी रहता है, मोरा मोड़ों पर ऊंचा ऊपर ये जो उठा हुआ दिखाई देता है रेलगाड़ी पर, अगर मान लीजिए पटरी है, पटरी है तो यहाँ पे थोड़ा उठा हुआ ऐसे दिखाई देता है, ऐसे देख, देखते हैं ना, तो ये ए, क्यों उठा हुआ बनाया जाता है, जिससे क्यों बनाया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा एबीसीडी में डी। डी क्यों होगा, आवश्यक अभिकेंद्र बल मिल सके। रेलगाड़ी का जो अभिकेंद्र देखिए चलता है ना, तो ट्रेन ऐसे रहता है तो गाड़ी ऐसे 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 लहराते हुए चलता है, तो इसमें अभिकेंद्र बल चाहिए। तो अभिकेंद्र बल और ये जो गाड़ी का व्हील है वो इस तरफ और इस तरफ ऐसे मतलब ये फोर्स लगाता है, तो क्या है कि अभिकेंद्र बल मिल सके। तो ये बैलेंसिंग का जो बैलेंसिंग पढ़ाएंगे ना, जो साइंस का ही एक चैप्टर तो टॉपिक है बैलेंसिंग, बैलेंस बनाने के लिए क्या चाहिए, अभिकेंद्र बल। तो इसलिए वहां पे क्या किया जाता है, उठा उठा हुआ जो ऊपर पटरी के ऊपर रहता है, मो, मोड़ों पर ऊंचा उठा हुआ रहता है, ताकि अभिकेंद्र बल मिल सके। और अभिकेंद्र बल क्यों चाहिए, ताकि रेलगाड़ी है जो अपना गाड़ी है जो वो प्रॉपर बैलेंस में रहे। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है, निम्न में से कौन सी भौतिक राशि का मात्रक संवेग का मात्रक के समान है। तो इसका क्या हो जाएगा, आंसर सी हो जाएगा, आवेग के। कौन सा, आवेग का मात्रक है जो संवेग के संवेग के मात्रक के समान है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Question number ten, question number दस क्या है, क्वेश्चन नंबर दस बोलता है संवेग परिवर्तन के दर दर किसके बराबर, बल के तुल्य होता है। किसके, बल के तुल्य होता है। संवेग परिवर्तन के दर बल के तुल्य होता है। देखिए इसी इसी प्रकार क्वेश्चन आया है, आएगा और आता रहेगा, बस आपको क्वेश्चन देखते चले जाना है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं। स्थिर वेग से गतिमान खुली कार में बैठा हुआ एक व्यक्ति ऊपर की ओर हवा में एक गेंद फेंकता है। जो स्थिर वेग स्थिर वेग में गतिमान खुली हुई कार में, मतलब मान लीजिए कोई गाड़ी है वो स्पीड में जा रहा है और कोई व्यक्ति उसमें से क्या करता है, जो गेंद को हवा में फेंकता है। यदि वायु का प्रतिरोध नगण्य हो, वायु का प्रतिरोध क्या हो, नगण्य, वायु प्रतिरोध यानी कि मान लीजिए यहाँ से यहाँ फेंका तो क्या होगा, वायु भी इस पे क्या होगा, दबाव डालेगा, मतलब उस पर प्रतिरोध लगाएगा। लेकिन यहाँ बोला है वायु का प्रतिरोध नगण्य है, इसको हमको निगलेक्ट निगलेक्ट करके चलना है, तो गेंद गिरेगी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सीधे व्यक्ति के हाथ में गिरेगी। कहाँ, अगर वायु का जो मतलब प्रतिरोध है वो अगर निगलेक्ट मान के चलते हैं तो सीधा व्यक्ति के हाथ में, अगर ये इसको हम लोग वायु का जो वायु अगर निर्वात एक तरह से मान लेते हैं तब की बात है, अगर वायु आ जाएगा तो हाथ में नहीं आएगा, देखेंगे वो भी क्वेश्चन यहाँ पे है, तो ये वायु को यहाँ नगण्य मान के लोग किए हैं, तब जाके गेंद है जो सीधा हाथ में आ जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह क्या है, न्यूटन के गति विषयक द्वितीय नियम संबंधित है, तो किससे संबंधित है, तो इसका आंसर सी हो जाएगा, संवेग के परिवर्तन दर एवं बाह्य बल से। किससे, न्यूटन का जो द्वितीय नियम है संबंधित संवेग के संवेग के परिवर्तन के दर और बाह्य बल से। ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद क्या है, देखिए न्यूमेरिकल वाला क्वेश्चन ये नहीं कर, करेंगे हम, क्यों नहीं करेंगे, क्योंकि ये आपका जो ये आपसे नहीं पूछा जाएगा, क्योंकि 75 क्वेश्चन है, 75 मार्क्स के और 60 मिनट है, तो ज़्यादा हार्ड हार्ड क्वेश्चन आपसे नहीं पूछे जाएंगे, एकदम का जो जैसे इस तरह के क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे। जैसे देखिए चौदह क्वेश्चन नंबर चौदह क्या बोल रहा है, न्यूटन के तृतीय नियम के अनुसार क्रिया तथा प्रतिक्रिया बल, तो क्रिया तथा प्रतिक्रिया बल किसके बराबर ए बी सी डी में बताइए, तो बी होगा, विभिन्न वस्तुएं पर कार्य करती है। आप सर इसके बारे में थोड़ा बता दीजिएगा ना। देखिए न्यूटन के जो थर्ड लॉ है वो एक ही, जैसे एक वस्तु है इस पे काम नहीं करेगा, दो वस्तु होना चाहिए तब ना एक क्रिया एक वस्तु अपोजिट रिएक्शन देगा, एक्शन का रिएक्शन। जैसे कि आप किसी को अगर मारने जाते हैं, एक तरह को मारते हैं, तो आप एक ऑब्जेक्ट है और किसी और को मारते हैं, खुद से नहीं ना मारते हैं, खुद से भी मारते हैं तो हाथ से हाथ से हाथ पे नहीं ना मार लीजिएगा, एक ही हाथ से एक हाथ पे, दो दोनों हाथ रहेगा तो वहां दो ऑब्जेक्ट हो गया। मान लीजिए कि दो हाथ ताली बजाते हैं तो ताली बजाते हैं तो दोनों हाथ से बजा, एक हाथ से, ये भी कहावत है एक हाथ से कभी ताली नहीं बजता है, तो एक सेम यहाँ पे न्यूटन थर्ड लॉ लगेगा जी, एक हाथ से ताली नहीं ना बने बजेगा, दोनों हाथ देना पड़ेगा, तो दोनों हाथ दो ऑब्जेक्ट हो गए। तो उसी तरह यानी कि विभिन्न वस्तुएं पर कार्य करने करने चाहिए, यानी कि एक से अधिक वस्तु पर रिएक्शन एक्शन का रिएक्शन कब मिलेगा, जब एक से अधिक वस्तु होगा। क्वेश्चन अगला क्वेश्चन देखते हैं सारा, जब थी, अभी देखिए अभी हम लोग केवल रिकॉल कर रहे हैं, ऐसा ऐसा क्वेश्चन डायरेक्ट पूछ लिए जाएंगे। जब थ्योरी थ्योरी क्लास लाएंगे ना, जब साइंस का क्लासेस लाएंगे ना, तो आप नाचने लगिएगा, गारंटी देते हैं। देखिए उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह, क्वेश्चन नंबर बल को परिभाषित किया जा सकता है, तो बल को परिभाषित कैसे, इसका एबीसीडी में ऑप्शन क्या होगा, ए, यानी कि न्यूटन के गति बल को परिभाषित किया जा सकता है, तो न्यूटन के गति विषयक द्वितीयक नियम से, द्वितीयक नियम बल का जो परिभाषा है द्वितीयक नियम से, पहला नियम क्या बोलता है, यदि कोई वस्तु स्थिर है तो स्थिर ही रहना चाहती है, अगर वो गतिशील है तो गतिशील ही रहना चाहती है, और वही दूसरा है जो बल बाह्य बल और संवेग में परिवर्तन, दूसरा नियम बता रहा है। और तीसरा नियम अपोजिट रिएक्शन, यानी कि एक्शन का रिएक्शन, तो यानी कि बल कहाँ द्वितीय नियम में, इसलिए इसका आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह ये भी नहीं देखेंगे क्योंकि ये यूपीएससी लेवल का क्वेश्चन है, हम लोगों को केवल क्या करना है, जो ये ऑब्जेक्टिव टाइप के एबीसीडी वाला है ये ये क्वेश्चन पूछा जाएगा तो यही देखना है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन, वर्षा वाले दिनों में स्कूटर प्राय स्कूटर ड्राइवर प्रायः फिसल जाते हैं, क्योंकि क्यों क्यों एबीसीडी में बताइए, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। सड़क तथा टायरों के बीच घर्षण बल का मान घट जाता है। देखिए घर्षण बल के ही कारण बहुत चीज हो पाता है। जैसे आप धरती पे गोला पे चल रहे हैं, अपना जो धरती है उस पे चल रहे हैं, घर्षण के कारण, अगर यहाँ पे घर्षण न रहे तो आप मान लीजिए कि फिसलन भरे क्षेत्र में चलते हैं तो वहाँ सही से नहीं ना चल पाते हैं, तो इसलिए घर्षण इंपॉर्टेंट है, मतलब कहीं कहीं जरूरी है और कहीं कहीं वो जरूरी नहीं भी है, तो ध्यान रखिएगा। इसका आंसर सत्रह का हो जाएगा सी। और क्वेश्चन नंबर अठारह देखते हैं क्या है। दो वस्तुओं के मध्य घर्षण बल का कारण है, तो अठारह का एबीसीडी में बताइए क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। दोनों के बीच का आकर्षण बल, याद रखिएगा दो वस्तु के मध्य घर्षण बल के कारण है क्या, दोनों के बीच के आकर्षण बल। उसके बाद क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखते हैं। उन्नीस क्या है, एक ड्रम को खींचने की अपेक्षा लुढ़काना आसान होता है। अगर मान लीजिए कोई ड्रम है, उसको आप खींच के ले जाइएगा तो उसमें ज़्यादा फोर्स, ज़्यादा मेहनत आपको करना पड़ेगा, लेकिन अगर वही क्या है कि उसको लुढ़का के ले जाते हैं तो आप एकदम इजीली ले जाते थे। क्यों? तो उन्नीस का आंसर क्या हो जाएगा बताइए, एबीसीडी में क्या होगा, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। लोटनी घर्षण का मान सर्पी घर्षण से कम होता है। अब लोटनी और सर्पी क्या है सर, इन इंग्लिश इंग्लिश में भी बताते जाइए इंग्लिश मीडियम वालों के लिए। तो देखिए लोटनी घर्षण का मान सर्पी घर्षण से कम होता है, क्योंकि लोटनी बोले तो सर्कुलर घर्षण हो गया, जो लोटनी है सर्कुलर फ्रिक्शन, घर्षण को क्या इंग्लिश में फ्रिक्शन बोलते हैं, और वही सर्पी यानी कि लीनियर, लीनियर का मान है जो कि ज्यादा होता है और वही लोटनी का कम होता है, इसलिए यानी कि इसको अगर नचा देखिए ये सब कॉन्ट्रैक्ट सरफेस के ऊपर, यानी कि बॉडी है जो अर्थ से ऐसे इतना ही टच करते जाता है जब लुढ़काते जाते हैं, यही इसको खींचते जाइएगा तो पूरा ये यहाँ से यहाँ खिंचाते हुए जाएगा, और लुढ़काते हुए जाइएगा तो ऐसे ऐसे ऐसे, तो ये है जो आपको इसमें कम घर्षण लगता है। ये कारण है कि ड्रम को लुढ़काने में इजीली ले जा सकते हैं, वही खींच के ज़्यादा ज़्यादा एफर्ट पड़ जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं। ट्वेंटी क्या है, साइकिल तथा स्कूटर में बॉल बेयरिंग का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि एबीसीडी में आंसर दीजिए, इसका आंसर सी होगा। पहिया और जो आंसर पहिया और धुरी के बीच आकर्षण बल कम हो जाता है। जो बॉल बेयरिंग का, बॉल बेयरिंग क्यों लगाया जाए, बिना बॉल बेयरिंग के अगर चलाइएगा साइकिल तो कितना एफर्ट लगाना पड़ता है, लेकिन वही बॉल बेयरिंग लगाया जाता है तो सॉफ्ट हो जाता है, जो पहिया और धुरी के बीच जो घर्षण बल है वो कम हो जाता है, आप इजीली स्पीड में चल चले जाते हैं। अगर वही कभी कभी देखते हैं कि जो ये बॉल बियरिंग है वो खराब हो जाता है तो जो साइकिल हुआ या गाड़ी हुआ मोटरसाइकिल स्पीड नहीं ना हो पाता है, इसलिए बोलता है जो गैरेज में जाते हैं तो वो बोला बोलता है कि जब इसका बॉल बेयरिंग खराब हो गया, यानी कि घर्षण होने लगा है, तो इसको बॉल बेयरिंग ठीक क्यों किया जाता है, यानी कि घर्षण को कम करने के लिए। ओके, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, 21 क्या है, देखिए बर्फ पर दौड़ना सड़क पर दौड़ने की अपेक्षा कठिन है, क्योंकि ए बी सी डी में ऑप्शन बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। बर्फ पर घर्षण बल का मान सड़क की अपेक्षा कम होता है। बर्फ पर है जो घर्षण जो देखिए बर्फ पर दौड़ना सड़क सड़क पर दौड़ने की अपेक्षा कठिन है, क्योंकि जो बर्फ पे आप नहीं ना दौड़ फिसल जाइएगा, बर्फ पे आप बैठ के देखिए तुरंत फिसल जाइएगा, तो उस पर क्या है घर्षण बल है वो कम होता है, वो कारण उस पर आप दौड़ नहीं सकते हैं। तो इसका आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखते हैं, ट्वेंटी, ट्वेंटी टू क्यों नहीं, क्योंकि ये क्वेश्चन नहीं आएगा, ये जो कथन वाला है ये नहीं आएगा, लेकिन ट्वेंटी थ्री देखते हैं। जब एक वस्तु स्वतंत्र रूप से गिरती है तो ट्वेंटी थ्री का बताइए क्या होगा, ए बी सी डी में क्या होगा, तो इसका होगा आंसर ए, यानी कि इसकी स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा में परिवर्तित हो जाता है। अब स्थितिज ऊर्जा क्या है, इसको हम लोग पोटेंशियल एनर्जी बोलते हैं, एम जी एच जिसका फॉर्मूला होता है, और गतिज ऊर्जा हाफ एम वी स्क्वायर। तो इसमें क्या होता है, जब वस्तु स्वतंत्र रूप से गिरती है तो स्थितिज ऊर्जा है जो कि गतिज ऊर्जा में परिवर्तित। स्थितिज ऊर्जा हमेशा, मान लीजिए वस्तु ऑब्जेक्ट आपके पास रखा हुआ है, तो इसके पास क्या है कि एक ऊर्जा है, एनर्जी है, जिसको हम लोग स्थितिज ऊर्जा बोलते हैं। लेकिन यही अगर मोशन में आएगा तो ये गतिज ऊर्जा काइनेटिक एनर्जी में आ जाएगा। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा। तो ये क्या गिरती है, यानी कि मोशन में आ जाता है तो स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा में परिवर्तित होने लगती है। उसके बाद देखिए ट्वेंटी फोर, बताए ना जब थ्योरी क्लास पढ़ाएंगे ना नाचने लगिएगा। डीआरडीओ का एग्जाम देके आ जाइएगा, एसएससी एमटीएस के लिए सोचे हैं कि क्लास वन फिजिक्स से स्टार्ट करके बायोलॉजी तक जाए। ओके, जनरल साइंस पूरा, जनरल साइंस, एप्टीट्यूड और रीजनिंग, ये तीनों क्लास मैं करवाऊंगा। और क्या है कि General Awareness का भी क्लास चलेगा झमाझम तरीका से, जैसे करंट अफेयर्स का क्लास आ रहा है देख ही रहे हैं, तो वो कोई और सर करवाएंगे और ये मैं करवाऊंगा। ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद क्या है क्वेश्चन नंबर 24, 24 क्या है, निम्नलिखित द्रव्यमान की दो गेंदों की गतिज ऊर्जाएं समान है। जब गेंद को संवेग, गेंद का संवेग अधिक होगा तब गेंद का संवेग अधिक होगा, कब होगा? देखिए क्या क्वेश्चन समझिए, किसी द्रव्यमान की दो गेंदों की गतिज ऊर्जा काइनेटिक एनर्जी समान है, तब किस गेंद का संवेग अधिक होगा? तो इसका 24 का आंसर क्या हो जाएगा, बी, भारी गेंद का। भारी गेंद का संवेग अधिक होगा क्योंकि गतिज ऊर्जा तो समान है दोनों का, लेकिन क्या है कि संवेग में परिवर्तन, संवेग सीधा उसके F equal to M A होता है ना, तो ए मास यानी कि मास आ गया ना, तो इसलिए भारी गेंद का है वो संवेग अधिक होगा। ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव क्या है, देखिए ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव में आपको यदि किसी कण का वेग घटाकर आधा कर दिया जाए तो इसकी गतिज ऊर्जा, कण का वेग भी है जो आधा कर दिया जाए तो देखिए ये तो न्यूमेरिकल क्वेश्चन है लेकिन इजी है। कैसे? K is equal to kinetic energy गतिज ऊर्जा होता है half M V square, M V mass हो गया, वी मतलब वेलोसिटी हो गया, तो we square है और इसका आधा वन बाई हाफ कर देंगे तो स्क्वायर स्क्वायर यानी कि वन बाई फोर, एक चौथाई हो जाएगा, वन बाई फोर हो गया ना स्क्वायर, क्योंकि we square है ना तो हाफ का स्क्वायर वन बाई टू का स्क्वायर यानी कि एक चौथाई, यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा, पच्चीस का आंसर क्या हो जाएगा, डी, एक चौथाई हो जाएगा। अगर वेलोसिटी उसका हाफ करते हैं तो वेग उसका हाफ करते हैं। ट्वेंटी, ट्वेंटी सिक्स देखते हैं क्या है ट्वेंटी सिक्स। एक व्यक्ति दीवार पर बल लगाता है परंतु उसे विस्थापित नहीं कर पाता है, तब किया गया कार्य क्या होगा? जब विस्थापित नहीं कर पाया यानी कि उसमें डिस्प्लेसमेंट जीरो है तो क्या होगा, जैसे W is equal to force into displacement, तो डिस्प्लेसमेंट अगर मान लीजिए जीरो हो गया, कितना भी आप फोर्स लगा लीजिए, फोर्स मान लीजिए कुछ भी लगा लीजिए, आप कोई अगर इंटू जीरो कर दीजिएगा तो वो वर्क is equal to क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा ना। इसलिए ना बोलते हैं आपको हार्ड वर्क करना है, कंपटीशन का तैयारी करते हैं तो क्या होता है कि आप भले कितना पढ़ लीजिए, जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाएगा वो टोटली क्या होगा, वो जीरो माना जाएगा समाज के नगर नज़र में, लेकिन अपने नज़र में नहीं। आपके पास तजुर्बा होगा, भले इस फील्ड में नहीं कहीं और जाके आप क्या कीजिएगा, बेहतर कर पाइएगा। तो इसलिए ये क्या करना है आपको F W is equal to F into T, यानी कि डिस्प्लेसमेंट अगर जीरो है तो क्या करना है, एफ अगर कितना भी लगा लेते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये वर्क है वो जीरो ही रहेगा। तो इसलिए आपको डिस्प्लेसमेंट पे भी वर्क करना है और फोर्स पे भी, दोनों पे वर्क करना है। तो या, यानी यहाँ पे शून्य होगा आंसर सी। सी क्यों होगा, क्योंकि W work is equal to force into displacement, displacement zero, अगर कोई भी चीज से अगर फोर्स कितना भी लगा लीजिए, एक्स अमाउंट भी लगा ले, एक्स में अगर जीरो से कोई भी चीज में जीरो से अगर गुना करते हुए जीरो ही हो जाता है, तो इसलिए इसका छब्बीस का आंसर सी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन। पृथ्वी, देखिए ये न्यूमेरिकल है तो न्यूमेरिकल इतना हार्ड हार्ड नहीं पूछे जाएंगे, तो हम लोग आगे बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, देखिए अट्ठाईस भी न्यूमेरिकल है लेकिन इजी न्यूमेरिकल। एक घोड़ा और एक कुत्ता समान वेग से दौड़ रहे हैं, इनकी गतिज ऊर्जाओं का अनुपात, अनुपात, इनकी गतिज ऊर्जा का अनुपात यानी कि K kinetic energy half, half M V square होता है, इसका अनुपात यदि घोड़े, घोड़े का द्रव्यमान कुत्ते के द्रव्यमान से बीस गुना होगा। द्रव्यमान यानी कि देखिए हा, मान लीजिए कि हाफ एम we square और डिवाइडेड बाई ये घोड़ा सॉरी कुत्ता वाला हो गया, और जैसे देखिए घोड़े का द्रव्यमान ये घोड़ा वाला हो गया और नीचे कुत्ता वाला हो गया हाफ एम we square. तो यहाँ भी और भी दोनों का वेग यहाँ पे दौड़ समान वेग से दौड़ रहा है, यानी कि भी और भी और हाफ हाफ कट गया, यानी कि M one divided by M two. तो एम वन हम लोग किसको, घोड़ा यानी कि दस होगा, और क्या हो जाएगा एम टू क्या हो जाएगा वन होगा, तो दस रेशियो वन के अनुपात में होगा, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। क्या अट्ठाईस का आंसर ए हो जाएगा। ओके, तो यहाँ मास है दस गुना है, तो घोड़ा का अगर दस एक्स मान लेते हैं, इसका है घोड़ा का है द्रव्यमान, और वही कुत्ता का एक्स हो जाएगा, तो इस एक्स एक्स गया, एक आ गया, यानी कि दस रेशियो वन। और ये कहाँ से आया, half M V, half M V square और डिवाइड ये घोड़ा वाला और हाफ एम we square कुत्ता वाला, तो we square we square गया, one by two one by two गया, तो एम एम घोड़ा और एम एम ये कुत्ता, तो यहाँ से आ गया। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देखते हैं। स्थिर वस्तु में होती है, क्या होती है ट्वेंटी नाइन में, इसका आंसर सी, स्थिर वस्तु में स्थितिज ऊर्जा, जो हम शुरू से शुरू में ही बताए थे कि कोई भी वस्तु अगर मान लीजिए आपके सामने कोई ऑब्जेक्ट रखा है तो वहां पे उस ऑब्जेक्ट में पोटेंशियल एनर्जी होगा, जैसे ही वो मोशन में आएगा फिर उसमें क्या हो जाएगा, उसमें क्या स्टार्ट हो जाए, उसमें काइनेटिक एनर्जी ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो इसका आंसर सी, स्थिति, स्थिर स्थिर वस्तु में होती है स्थितिज ऊर्जा। ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर, ये सब न्यूमेरिकल है, अब ट्वेंटी फाइव देखते हैं। ट्वेंटी फाइव क्या है, ट्वेंटी फाइव देखिए, ये भी न्यूमेरिकल है, तो ये ये अब हम लोग यहाँ देखते हैं थर्टी सिक्स, ये न्यूमेरिकल है लेकिन इजी है। दो वस्तुओं दो वस्तुओं पृथ्वी से क्रमशः एच और थ्री एच ऊंचाई पर है, तो स्थितिज ऊर्जा, तो स्थितिज ऊर्जा का क्या होता है, एम जी एच फार्मूला होता है। दो वस्तु है, एक का ऊंचाई एच है और और यहाँ अनुपात पूछा है, तो वस्तु वन का अनुपात और वस्तु टू का अनुपात equal to M G H, इसका एच है, उसके बाद दूसरे का क्या है एम जी थ्री एच, दूसरे का है एम जी से एम जी गायब, एच से एच गायब, यानी कि one ratio three, one ratio three यानी कि छत्तीस का आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, क्योंकि वन रेशियो थ्री यहाँ पे है, तो इसका आंसर सी। एकदम फार्मूला बेस है, ऐसा ऐसा न्यूमेरिकल पूछे जाएंगे क्योंकि ये सब इजी है। ओके, और ये जो भारी भारी है जो ये सब नहीं पूछे जाएंगे क्योंकि टाइम नहीं रहेगा आपके पास। उसके बाद देखिए फिर क्या है, Question number thirty seven, thirty seven क्या है, दो वस्तुएं क्रमशः टू बी टू we और थ्री we वेगों का ए, ए, चाल से चल रही है, तो इनकी गतिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा क्या होता है, के इजकल टू क्या होता है, half M V square, M V square. तो दो वस्तु, वस्तु वन और डिवाइड अनुपात पूछा है वस्तु टू, तो इसमें क्या होगा, half M V M V square, V one का स्क्वायर जो वस्तु वन का हाफ एम we to का स्क्वायर, तो मास दोनों का सेम है तो ये गया दोनों, एम से एम गया, वन बाई टू से वन बाई टू गया, we one का square divided by V two का स्क्वायर, तो we one कितना दे दिया है टू we और थ्री we, तो टू we को हम लोग स्क्वायर करेंगे तो फोर, यहाँ पे क्या आ जाएगा फोर, देखिए फोर we square, और यहाँ पे क्या आ जाएगा थ्री, तीन तिया नौ, थ्री नाइन we square, तो we square से we square गया, यानी कि यहाँ पे four ratio nine, option number A इसका सही आंसर हो जाएगा। फार्मूला बेस है, फार्मूला पे डालिएगा और आंसर आ जाएगा, थर्टी सेवन का ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन जो कि नहीं पूछा जाएगा, ओके ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन मतलब ऐसे नहीं पूछे जाएंगे, लेकिन यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन। थर्टी नाइन में क्या है, तो थर्टी नाइन का आंसर सुम, मतलब सुमेलित कीजिए, मिलान कीजिए, तो इसका आंसर थर्टी नाइन का हो जाएगा, थर्टी नाइन का सी हो जाएगा। सी बोले तो, सी बोले तो ये ए के, ए के कार्य, कार्य is equal to क्या हो जाएगा, F is equal, W is equal to F S, W is equal to F S, जहां एफ फोर्स है एस क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट, इसको डी भी बोल सकते हैं। ओके, तो ये हो जाएगा, इसका तीन हो जाएगा डिस्प्लेसमेंट। तो वही ना अभी जो क्वेश्चन किए थे थोड़ा देर पहले वो इसी पे था ना। उसके बाद बल, बल क्या हो जाएगा, बी का क्या हो जाएगा, A, F is equal to M A, है ना, बी का हो जाएगा, देखिए सी हो जाएगा तो सी में बी, बी का ए वन हो जाएगा, एफ is equal to जड़त्व आघूर्ण, जड़त्व आघूर्ण सी का दो, यानी कि दो कहाँ पे है, I is equal to M R, जहाँ एम मास और आर रेडियस हो जाएगा। ओके, उसके बाद ऊर्जा, ऊर्जा क्या हो जाएगा, डी के फोर, फोर क्या है ऊर्जा, यानी कि यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी भी हो सकता था, प्रेशर एनर्जी, देखिए तीन तरह के एनर्जी होते हैं, pressure energy, potential energy and kinetic energy, यानी कि दाब ऊर्जा, गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा, तो ऊर्जा यानी कि चार का डी ही होगा, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चालीस। जब एक गेंद को फर्श पर गिरती है तो उछलित रहती है, वह मतलब आप गेंद को फेंकते हैं तो वो उछलते हुए रहता है, तो उछलित क्यों, उछलित क्यों रहती है, तो चालीस का आंसर का एबीसीडी में बताइए, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। संघटन के दौरान फर्श गेंद पर बल डालता है, मतलब एक्शन का रिएक्शन ये भी बोल सकते हैं कि एक मान लीजिए बॉडी फर्श है और एक क्या है ये है बल है, तो दोनों में क्या होगा, एक फर्श पर क्या है बल दबाव, मतलब एक्शन का रिएक्शन भी होता है, इसका आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन देखते हैं, फोर्टी वन क्या है, एक यात्री चलती हुई रेलगाड़ी में पांच रुपए की सिक्का उछालता है, यदि सिक्का उसके पीछे गिरता है तो रेलगाड़ी, रेलगाड़ी क्या है, तो फोर्टी वन का हो जाएगा ए, यानी कि एक समान त्वरण से चल रही है और इसमें वायु को निग्लेक्ट नहीं करना है। अगर निग्लेक्ट कर देते तो क्या होता कि अगर ए, सिक्का उछालते तो आपके हाथ में ही आ जाता, लेकिन यहाँ पे वायु को भी हमको लेके चलना है, तो वायु के कारण क्या है कि हम लोग थोड़ा आगे बढ़ गए हैं और वो क्या है वायु के कारण उस पर क्या आया है, इफेक्ट आया है, तो वो क्या है कि वो सिक्का पीछे की ओर गिरता है। ओके, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, यानी कि एक समान त्वरण से चल रही है। उसके बाद फोर्टी टू देखते हैं, फोर्टी टू क्या है, फोर्टी टू कहाँ गया, फोर्टी टू देखिए यहाँ, उस फोर्टी टू में क्या है, उस ऊंचे स्प्रिंग बोर्ड का गोता मारने वाला एक खिलाड़ी नीचे एक ऊंचे स्प्रिंग बोर्ड से गोता मारने वाला एक खिलाड़ी नीचे पानी में घुसने से पहले विभिन्न प्रकार के अभ्यास को संपन्न करता है। निम्नलिखित में से कौन सा प्र, प्र, प्राचल गिरने के दौरान स्थिर रहता है, तो कौन सा रहता है एबीसीडी में बताइए। तो इसका आंसर फोर्टी टू का हो जाएगा क्या, डी, यानी कि खिलाड़ी का कोणीय वेग है जो कि स्थिर रहता है, कांस्टेंट, स्थिर बोले तो जो कांस्टेंट रहता है कोणीय संवेग। ओके, उस एंगुलर वेलोसिटी है, एंगुलर जो है वो कांस्टेंट, जो संवेग है कोणीय संवेग है वो कांस्टेंट रहता है। उसके बाद फोर्टी फोर्टी थ्री देखते हैं, फोर्टी थ्री क्या है, फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री में क्या है, यदि ये देखिए न्यूमेरिकल है तो ये हम लोग क्या करेंगे, यहाँ नहीं देखेंगे क्योंकि ये न्यूमेरिकल आपसे नहीं पूछा जाएगा। ओके, तो न्यूमेरिकल वहाँ से आपको केवल ऐसे ए बी सी डी वाले थ्योरी ही पूछा जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये भी न्यूमेरिकल है। अब क्या है क्वेश्चन नंबर 45, 45 क्या है, क्रीम सेपरेटर में दूध में से वसा को अलग किए जा सकने का क्या कारण है? तो क्या कारण है, जो शुरू में ही पढ़े थे, 45 का आंसर सी हो जाएगा। अपकेंद्री बल, अपकेंद्री बल के कारण ही ना, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण ही ना आप वो जो वसा दूध में है, क्रीम मक्खन कैसे निकालते हैं, उसको नचाते देखते हैं कि वो अपकेंद्र यानी कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स उस पर लगते रहता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर, ये क्वेश्चन भर भर के आया है और ऐसा क्वेश्चन आया है, आएगा और आता रहेगा। क्वेश्चन नंबर 46, 46 क्या है, रॉकेट डैश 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 के संरक्षण नियम के आधार पर कार्य करता है। तो किस नियम पर, इसका एबीसीडी में बताइए, इसका आंसर सी हो जाएगा। रैखिक संवेग के संरक्षण नियम के आधार पर काम करता है। ओके, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 47, निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो कौन सा सही है, ये भी इसका जो मतलब निकालने का तरीका है ना वो लंबा है, तो ये आपसे नहीं पूछा जाएगा, तो ये हम लोग इसको छोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। क्या है देखते हैं 40, उसके बाद फोर्टी, फोर्टी एट भी है, कथन वाला है, तो ऐसा क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा जाएगा, तो यहाँ भी हम लोग आगे बढ़ते हैं। फिर 49, ये भी क्या है, न्यूमेरिकल है, ऐसा न्यूमेरिकल नहीं पूछा जाएगा। 50 देखते हैं, 50 पूछा जाएगा, तो 50 क्या है, चुंबकीय स्थिर वैद्युत और गुरुत्वीय बल किस सम, संवर्ग में आते हैं? तो जो चुंबकीय हो गया, स्थिर वैद्युत और गुरुत्वीय बल किस संवर्ग में आते हैं, तो किस संवर्ग में आते हैं, तो 50 का आंसर ए, स्पर्श बल, जो स्पर्श बल है, जो कॉन्ट्रैक्ट यानी कि सरफेस कॉन्ट्रैक्ट बल हो गया, ये सब इस बल जो अस्पर्श, स्पर्श नहीं, कॉन्टैक्ट नहीं, अन, मतलब कॉन्टैक्ट फोर्स में ये लोग नहीं आते, अस्पर्श बल में आते हैं। ओके, कौन कौन, चुंबकीय और स्थिर वैद्युत और गुरुत्वीय बल। जैसे क्या गुरुत्वीय बल बोले तो पृथ्वी किसी वस्तु अगर गेंद ऊपर फेंकते हैं तो फिर, फिर भी वो नीचे खींच लेता है। क्यों खींचता है? वो पृथ्वी से और उसमें तो कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, कॉन्टैक्ट नहीं है, कॉन्टैक्ट नहीं है यानी कि ना ही जो पृथ्वी का सरफेस है और बल का सरफेस दोनों आपस में टच नहीं किए हैं, फिर भी वो नीचे की ओर खींच लेता है, तो उसको हम लोग अस्पर्श बल बोलते हैं, जो कि एक दूसरे की ओर, जैसे चुंबक है, चुंबक को दो अलग रखेंगे तो क्या होगा कि फिर क्या होगा, एक साथ आके, मान लीजिए यहाँ ये चुंबक है, तो ये दोनों आपस में आके चिपक जाएंगे, कॉन्ट्रैक्ट में नहीं है लेकिन कॉन्ट्रैक्ट आने की कोशिश करते हैं। ओके, तो ये सब कौन सा बल है, अस्पर्श बल है। उसके बाद 51 भी न्यूमेरिकल है, तो ये भी नहीं पूछा जाएगा। उसके बाद क्या है, 52, 52 देखते हैं, 52 क्या है, देखिए एक क्रिकेट मैच में तिरुगामी गेंद को लपकते समय मैदान में स्थित स्थित एक क्षेत्र रक्षक यानी कि फील्डिंग जो फील्डर रहता है अपने हाथे को तिरुगामी गेंद को साथ धीरे धीरे पीछे की तरफ खींचता है ताकि वेग शून्य तक शून्य तक घटाया जा सके, यह क्रिया निरूपित करता है। तो यह क्रिया किसका निरूपित करती है? न्यूटन के द्वितीय गति के नियम। जो फोर्स आ जाए ना, तो ये न्यूटन के जैसे ही फोर्स आए तो समझ लीजिएगा कि न्यूटन के द्वितीय गति के नियम। तो इसका 52 का आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। कैसे क्वेश्चन समझिए, कोई फील्डर है, फील्डर जब कैच पकड़ता है तो वो देखते हैं कि जो वो थोड़ा पीछे की ओर हाथ, आप भी अगर कैच पकड़े होंगे तो हाथ वहीं पे नहीं ना रखते हैं, पीछे की ओर खींचते हैं ताकि एक वेग जो है वो जीरो पे ला सके और वो कैच आपके हाथों में आ सके। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। उसके बाद देखिए 53, 53 क्या है? ये ग्राफ है, किसी वस्तु को दूरी, दूरी समय, दूरी और समय ग्राफ ऊपर दर्शाया, दर्शाया गया है, तो उस वस्तु को निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? तो ए बी सी डी में कौन सा सत्य है? ये देखिए यहाँ पे क्या है, डिस्टेंस कांस्टेंट है, यानी कि यहाँ पे वस्तु है तो यहीं पे है, लेकिन समय क्या, मान लीजिए वस्तु यहाँ पे रखा है तो वस्तु रखा है, रखा है, रखा ही है, लेकिन टाइम नहीं ना रुका है, टाइम तो चलते जा रहा है, एक सेकेंड हुआ, दो सेकेंड हुआ, तीन सेकेंड हुआ, टाइम तो बढ़ते जा रहा है। और क्या है, इस जो दूरी है डिस्प्ले जो यहाँ से यहीं पे रखा हुआ है, यहाँ से यहाँ उठ के नहीं गया है, तो क्या होगा? तो इसका आंसर 53 का क्या होगा बताइए? इसका आंसर वस्तु विरामावस्था में है, यानी कि दूरी अगर यहाँ पे वस्तु कहीं पे रखा हुआ है टाइम बहुत टाइम से, एक घंटे से, तो एक घंटे से वो यानी कि वस्तु विराम अवस्था में है, वहीं पे वो एक जगह पे ही है, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? 53 का आंसर बी हो जाएगा, विराम अवस्था। ये सब प्रैक्टिकल चीज है, सोचिए ऐसा ऐसा क्वेश्चन आया है, आएगा और लोग ग्राफ देख के डर जाते हैं, ग्राफ देख के नहीं डरना है, एकदम सिंपल है, आपके प्रैक्टिकल लाइफ से जुड़ा हुआ है। 54 देखते हैं, देखिए ये भी न्यूमेरिकल है, ये भी नहीं देखेंगे। उसके बाद सारे अभी इधर न्यूमेरिकल ही, आगे क्वेश्चन हम लोग 56 देखते हैं। क्या है 56? 56 देखते हैं, कुछ नहीं में से कुछ सृजन किए गए नियम का विरुद्ध है। इस ये इस थ्योरी पढ़ाएंगे तब जानिएगा। तो इसका आंसर 56 का आंसर बी हो जाएगा, द्रव्यमान संरक्षण के नियम, यानी कि कुछ नहीं में से कुछ का सृजन किस नियम से के विरुद्ध है, यानी कि ये किसके है द्रव्य, क्योंकि द्रव्यमान ऐसा चीज है जो कि द्रव्यमान को आप ना ही नष्ट कर सकते हैं और ना ही उसको क्रिएट कर सकते हैं, यानी कि ना ही उत्पन्न कर सकते हैं और ना ही नष्ट कर सकते हैं। तो क्या है, द्रव्यमान को बस एक, एक, एक रूप से दूसरे रूप में ए, ला सकते हैं। सेम ऊर्जा का भी नियम है, ऊर्जा संरक्षण के नियम, ऊर्जा को, एनर्जी को भी, भी आप एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरण कर सकते हैं, उसको जो ना ही नष्ट कर सकते हैं और ना ही उसको क्या कर सकते हैं आप ए, उसको क्रिएट यानी कि ना ही उत्पन्न कर सकते हैं। इसलिए ना जो जैसे कुछ भी होता है एक्टिविटी तो एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरण हो जाता है। ये मत सोचिएगा कि वो ऊर्जा आदमी के द्वारा ही जो एनर्जी दिया जाता है, कोई काम किया जाता है, तो एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरण हो जाता है, न कि वहाँ पे कुछ होता है। मतलब ये मत सोचिएगा कि वो एनर्जी वेस्ट चला जाता है, वेस्ट नहीं जाता है, ना ही उसको हम, हम अपन लोग नष्ट करते हैं और ना ही उसको उत्पन्न करते हैं। ओके, तो ध्यान रखिएगा। फिर 57 कथन वाला है तो ये नहीं आएगा तो नहीं देखते हैं। उसके बाद 58, 58 क्या है?
देखिए न्यूटन के गति के नियम उन वस्तुओं के लिए सत्य है, किनके लिए? तो 58 का आंसर क्या होगा एबीसीडी में? डी। पर का सत्य नहीं है, याद रखिएगा। तो विश्राम में तो न्यूटन फर्स्ट लॉ, यानी कि अगर कोई वस्तु स्थिर है तो स्थिर ही रहना चाहेगी, गतिशील है तो गतिशील है, तो यहाँ मंद गति के रूप में गति आ गया, यहाँ भी है। उच्च वेग के, यानी कि यहाँ उच्च वेग गति कर रहे हैं, यानी कि यहाँ भी ग-, ग-, वेग और गति आ गया, तो यहाँ भी क्या संवेग परिवर्तन सेकेंड नियम जानते हैं ना। उसके बाद ये प्रकाश, प्रकाश जैसे ही आ जाए ना, प्रकाश के वेग तुल्य वेग के गति के कर रहे हैं, तो ये हो जाएगा, ये असत्य है, न्यूटन के गति के नियम का ये विरोध है, ये अलग ही यूनिट है प्रकाश का, वो हम बताएंगे। ओके, तो आंसर इसका सी हो जाएगा। तो उसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर 59। 59 का आंसर क्या हो जाएगा? 59 देखते हैं पहले, कोई वस्तु केवल गुरुत्व क्रिया के अधीन निर्वात में मुक्त रूप से गिर रही हो, निम्नलिखित में से कौन सा निर्वात, निर्वात बोले वहां पे एटमॉस्फेयर, वो वायुमंडल नहीं है, यानी कि हवा नहीं है, निम्नलिखित में से कौन सा गिरने के दौरान स्थिर बना रहता है? तो यहाँ पे निर्वात में बोला है तो कौन सा रहता है? तो इसका आंसर डी होगा। कुल यांत्रिक ऊर्जा, यांत्रिक ऊर्जा मैकेनिकल एनर्जी जिसको बोलते हैं, वो कांस्टेंट बना रहता है, वह स्थितिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा, कुल रेखीय संवेग, ये सब मतलब चेंज होता है, लेकिन ये जो मैकेनिकल एनर्जी है वो कांस्टेंट रहता है। और कहाँ हमेशा ध्यान रखिएगा निर्वात में, निर्वात बोला है यहाँ पे। उसके बाद देखिए, अब देखिए मैकेनिकल एनर्जी यांत्रिक ऊर्जा का ऐसा ऊर्जा यानी कि जूल, तो साठ का आंसर ए हो जाएगा। कोई भी ऊर्जा हो जूल हो जाएगा, जूल ऊर्जा का ऐसा मतलब क्या होता है, जूल होता है, तो यांत्रिक ऊर्जा यानी कि जूल ही होगा उसका भी। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 61, 61 क्या है, नि-, ए, किस पिंड के संवेग परिवर्तन दर किसके बराबर होता है? किसी पिंड के संवेग, किसी भी पिंड के संवेग परिवर्तन के दर किसके बराबर होता है? तो इसका हो जाएगा 61 का क्या हो जाएगा, इसका सी हो जाएगा। ओके, परिणामी बल के संवेग में परिवर्तन दर के बराबर होता है किसी पिंड के। ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद यूनिट वन अपना समाप्त हुआ। ओके, तो यूनिट वन में क्या था, तो इसमें हम लोग ये देख रहे थे, देखिए यूनिट वन था जो कि मापन गति, कार्य, ऊर्जा और सामर्थ्य से था। अब हम लोग यूनिट टू देखते हैं, तो यूनिट टू क्या है, तो यूनिट टू देखते हैं क्या है। देखिए यूनिट टू है जो कि घूर्णन गति एवं गुरुत्वाकर्षण से, क्या है, घूर्णन गति एवं गुरुत्वाकर्षण से। तो देखते हैं सिक्सटी टू, सिक्सटी टू में क्या है, दो वस्तुओं के बीच लगने वाले गुरुत्वीय बल निर्भर करता है। तो किस पे निर्भर करता है, एबीसीडी में बताइए, तो इसका आंसर सी हो जाए। द्रव्यमान के योग पर क्या होगा, द्रव्यमान के जो देखिए जो इसमें है गुरुत्वीय गुरुत्वाकर्षण बल है, इसमें जो मास है वो इम्पोर्टेंट है। क्यों इम्पोर्टेंट है बताएंगे जब लास्ट तक ये क्वेश्चन देख लेंगे ना, तो खुद आप समझ जाइएगा कि एम इम्पोर्टेंट, मास इम्पोर्टेंट क्यों है। उसके बाद सिक्सटी थ्री देखते हैं, गुरुत्वीय त्वरण एबीसीडी में से क्या होगा इसका आंसर, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, यानी कि ऊंचाई बढ़ने पर परिवर्तन होता है। क्या होता है, गुरुत्वीय त्वरण, जब जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ेगा तो इसमें परिवर्तन हो जाएगा गुरुत्वीय त्वरण में। सिक्सटी फोर देखते हैं, ये जब एक वस्तु को ऊपर की ओर फेंका जाता है तो वह इस पर गुरुत्वीय बल, यानी कि जब वस्तु को हम गेंद ही है, गेंद को हम लोग ऊपर की ओर फेंकते हैं तो उस पर गुरुत्वीय बल, तो 64 का ए बी सी डी में बताइए क्या होगा, तो इसका आंसर ए, गति के विपरीत दिशा में कार्य करता है। मान लीजिए गति ऊपर जाता है ना, गेंद ऊपर जाता है तो उसके जो गुरुत्वाकर्षण, पृथ्वी का जो गुरुत्वाकर्षण बल है वो अपोज करता है, नीचे खींचता है, तो वही गति के विपरीत दिशा में, तब ना जाके वो एक लिमिट जाने के बाद वो ऊपर, जैसे यहाँ से एक चोमू शुरू में ही बताए थे, यहाँ फेंका, धीरे धीरे गया, वो एकदम स्लो होते गया, ऊपर जाने के बाद यहाँ पे जाने के बाद वो एकदम जीरो उसका स्पीड हो गया, फिर गुरुत्वाकर्षण बल के कारण वही स्पीड से नीचे आ जाता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा, तो इसका 64 का हो जाएगा, क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा ए, क्या हो जाएगा ए, ए फॉर आगरा, यानी कि ए इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद 65 देखते हैं, पृथ्वी के सतह पर किसी वस्तु का पलायन वेग, यानी कि पलायन वेग बोले तो इतना स्पीड से आप फेंकिए कि वो पृथ्वी पर वापस ना आ जाए, तो वो क्या कितना है 65 का क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर पर सेकेंड, यानी कि एक सेकेंड में आप ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर पर सेकेंड के स्पीड से फेंकते हैं तो वो पृथ्वी पे कभी वापस नहीं आएगा। और इसी, इसी स्पीड पे रॉकेट वगैरह लॉन्च किया जाता है, तब ना रॉकेट क्या होता है, वायुमंडल छोड़ के वो निर्वात में चला जाता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा, रॉकेट का जो भेजने का जो बेसिक है यहीं से है, इसलिए ना बोलते हैं कि कोई भी चीज़ जीवन, साइंस है जो जीवन से जुड़ा हुआ है, और साइंस अगर साइंस पे कमान हो, कमांड आपका सही से हो गया ना, तो समझिए आप जीवन जीना सही से सीख लीजिएगा। ओके, तो ध्यान रखिएगा। 65, 66 देखते हैं, 66, 66 क्या है, पृथ्वी सूर्य के परितः दीर्घवृत्ताकार कक्षा में घूमती है, इसका वेग क्या होगा, ए बी सी डी में बताइए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। अधिकतम होगा, इसका वेग अधिकतम होगा जब यह सूर्य के निकटतम दूरी पर होगा, यानी कि देखिए पृथ्वी है जो सूर्य के परितः दीर्घवृत्ताकार, मान लीजिए सूर्य है तो इसके परितः दीर्घवृत्ताकार पे वो घूमते रहता है, तो इसका, इसका वेग क्या होगा, अधिकतम होगा यदि सूर्य के निकटतम दूरी पे आए। मान लीजिए ये पृथ्वी है, यहाँ पे निकटतम दूरी ये हो जाएगा ना, यहाँ पे आ जाएगा तो इसका वेग क्या होगा, इसलिए ज्योग्राफी का भी क्लास लाएंगे, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, एकदम खून में घुसा देंगे। ओके, तो बस आपको यहाँ पे जब आएगा तो अ-, ए, क्या होगा कि अधिक इसका वेग है जो अधिकतम हो जाएगा जब ए, सूर्य और पृथ्वी की दूरी ए, निकटतम दूरी पे होगा, यहाँ पे होगा या यहाँ पे होगा तो ओके, अगर यहीं यहाँ पे होगा तो ये वेग निम्नतम हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन 67 क्या है, एक अंतरिक्ष यात्री जो कि भू उपग्रह में है, कहाँ है, भू उपग्रह में है, तो समय ज्ञात कर, ए, करने के लिए प्रयोग लानी चाहिए। तो मान लीजिए कोई अंतरिक्ष यात्री है वो भू उपग्रह में है, तो समय ज्ञात करने के प्रयोग लानी चाहिए किसकी, तो 67 का आंसर हो जाएगा बी, घड़ी, जो कि स्प्रिंग से चलती है, बैटरी वाला घड़ी वहाँ पे नहीं चलेगा, स्प्रिंग वाली घड़ी से वहाँ पे समय देखा जाएगा। ओके, तो ध्यान रखिएगा, ये सब इंपॉर्टेंट है, पूछ लिया जाता है। क्वेश्चन नंबर 60 है, चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं है क्योंकि, एबीसीडी में बताइए इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर डी हो जाएगा। वायुमंडल के कणों का वेग पलायन वेग से अधिक है, वायुमंडल का जो कण का वेग है वो पलायन वेग से अधिक होता है।
उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 69, यदि दो वस्तुओं के बीच का दूरी दुगनी कर दी जाए तो उसके बीच का आकर्षण बल, यदि दो वस्तु के बीच की दूरी, मान लीजिए एक वस्तु यहाँ है यहाँ है, इसके बीच के दूरी यहाँ से यहाँ दुगनी कर दिया जाए तो आकर्षण बल क्या होगा, तो 69 का हो जाएगा क्या ए, यानी कि एक चौथाई हो जाएगा। ओके, तो 69 का ए हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, दुगनी करेंगे तो एक चौथाई हो जाएगा। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 70, 70 क्या है देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 70, उपग्रह, उपग्रह में बैठे यात्री को भारहीनता का अनुभव, जो उपग्रह में कोई यात्री है जो कि बैठा हुआ है तो उसमें भारहीनता, भारहीनता का अनुभव होता है, क्यों होता है? तो क्वेश्चन नंबर 70 का हो जाएगा, क्या हो जाएगा डी, गुरुत्वीय त्वरण शून्य के कारण। क्या भार, भारहीनता यानी कि उसको भार पता ही नहीं चलता है उपग्रह में बैठे, जो उपग्रह में बैठे यात्री उनको इसलिए नहीं चलता है क्योंकि गुरुत्वीय त्वरण वहाँ पे शून्य हो जाता है। ओके, गुरुत्वाकर्षण चंद्रमा पर भी आपको भार पता नहीं चलेगा क्योंकि वहाँ पे गुरुत्वीय त्वरण है वो शून्य रहता है। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 71, एक दूरसंचार उपग्रह विश्व के दूसरे भागों को भी लगातार प्रोग्राम प्रसारित करता रहता है क्योंकि 71 का आंसर क्या हो जाएगा एबीसीडी में बताइए। इसका आंसर ये हो जाएगा ए हो जाएगा। ए बोले तो इस, इसका परिक्रमण काल पृथ्वी के अपनी कक्ष अक्ष के परित, परितः परिक्रमण काल से अधिक होता है। जो इसका परिक्रमण काल होता है ना, पृथ्वी के जो अपनी कक्ष है, पृथ्वी जो परिक्रमा करेगा वो परिक्रमण काल से अधिक रहता है। वो कारण है कि जो दूरसंचार उपग्रह है विश्व के एक भाग से दूसरे भाग में वो प्रसारित हो जाता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा ये जो परिक्रमण, जो घूमने का जो परिक्रमा, पर, पर, परिक्रमण काल है ना, वो क्या है कि पृथ्वी के जो परिक्रमण काल से अधिक होता है वो उपग्रह का। ओके, तो ध्यान रखिएगा इसलिए, और उस टाइप का बनाया ही जाता है। अगर पृथ्वी एक राउंड मार दे तो वो एक राउंड से ज़्यादा मारना चाहिए, तब जाके वो क्या है कि दूरसंचार उप मतलब प्रसारित हो पाएगा। उसके बाद देखिए ये भी, ये क्वेश्चन नहीं आएगा, ये कथन जो नंबर ऑफ ज़्यादा कथन दिया रहता है ये वाला आप, आपसे नहीं पूछा जाएगा, ये यूपीएससी वगैरह में पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री भी वैसा ही है। अब हम लोग 74 पे आते हैं, ये भी न्यूमेरिकल है, तो न्यूमेरिकल नहीं है, इजी न्यूमेरिकल है। कैसे प्रैक्टिकल फील करने वाला है, ये गलत करके आते हैं और ये क्वेश्चन बार बार ऐसा क्वेश्चन आया है, आएगा और आता रहेगा। देखते हैं, एक पिंड का, पिंड को पृथ्वी का द्रव्यमान, द्रव्यमान यानी कि एम मास दे दिया है कितना, 6 केजी है। अगर इसके द्रव्यमान को चंद्रमा पर मापा जाए तो कितना होगा। अब कितना लोग है जो कंफ्यूज हो जाते हैं, मतलब कहेंगे सर ए, सिक्सटी हो जाए, चंद्रमा पर डिवाइडेड बाई टेन कर देते हैं क्योंकि वहाँ जी है नहीं, गलत, एकदम बलंडर है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर डी ही होगा, यानी कि छः किलोग्राम ही, क्योंकि देखिए एम दे दिया है, मास दे दिया है, वेट नहीं, W, W equal, W equal to क्या होता है एम जी, जहाँ एम मास होता है जी होता है, जो कि जैसे पृथ्वी जी का वैल्यू कितना है, यहाँ पे स्मॉल जी का वैल्यू कितना है 9.81 है।
Nine point eight one, nine point something है। तो क्या है कि जी का वैल्यू चेंज होते रहता है, एम है जो कांस्टेंट रहता है। मान लीजिए कि मास अगर जैसे हम लोग अगर एक के जी चीनी लाते हैं तो वेट लाते हैं, एक के जी वेट लाते हैं, एक न्यूटन लाते हैं, ना कि वो के जी है। के जी वहाँ पे मतलब के जी बोले तो मास को हम लोग यूनिट में, लेकिन यहाँ पे बोला जाता है तो चलो आप वहाँ पे जाके आप बोलिएगा एक के जी चीनी ये नहीं होगा जिसमें से दस न्यूटन जो जी का वैल्यू है वो हटा के दो, तो दुकानदार आपको पागल घोषित कर देगा। ओके, लेकिन आप पागल नहीं है क्योंकि हम लोग W is equal to M G ये वेट लाते हैं, वेट एम जी, और जो हम लोग क्वेश्चन बनाते हैं वो एम दिया रहता है जो कि छः के किलोग्राम होता है जो कि वेट में दिया रहता है। लेकिन यहाँ लोग बोलते आ रहे हैं, अब जाके वहाँ पे दुकानदार को बोलिएगा सुनो जी एक वेट का हमें चीनी दो, तो वो नहीं समझेगा। वही बोलिएगा एक के जी का चीनी दो तो वो समझ जाएगा, वो आपको दे देगा। लेकिन एक वेट मतलब कि एम जी देता है आपको, एम जी यानी कि जी यहाँ पे जो गुरुत्वीय गुरुत्वाकर्षण फोर्स जो लगता है जी का वैल्यू जो कांस्टेंट है नाइन पॉइंट एट वन वो है। तो क्या है जी में परिवर्तन होता है, अपना गोला या दूसरे का गोला हो, बस जी में परिवर्तन होता है। ओके, तो पृथ्वी जो चंद्रमा पर है वो जी यानी कि गुरुत्वाकर्षण बल है ही नहीं, तो वहाँ एम तो सेम ही रहेगा ना, तो इसलिए क्या है मास हमेशा सेम रहता है। वही वेट दे दिया रहता तो अगर मान लीजिए दस न्यूटन वेट दिया रहता तब चेंज हो जाता, लेकिन यहाँ छः किलोग्राम यहाँ भी है द्रव्यमान और चंद्रमा पे भी रहेगा, जी में परिवर्तन होता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद 75 देखते हैं, ऊंचाई से गिरने पर किसी मानव या अन्य पशु की अपेक्षा बिल्ली का बिल्ली के बचने की अधिक संभावना होती है, इसके कारण क्या है? तो 75 का आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर एबीसीडी में बताइए, ए होगा। बिल्ली का तत्क, बिल्ली तत्काल अपने आप को समायोजित कर अपने चारों पैर पर पैर पर भूमि पर आती है और पैरों को पैरों को मोड़ सकती है ताकि गिरने के संघात अवशोषित कर ले, यानी कि वो लची लचीलापन टाइप के होते हैं। लचीलापन बोले तो, तो लचील लचीलापन यानी कि वो जो फोर्स आता है, जो गिरते हैं उसके ऊपर बॉडी और दोनों के बीच में फोर्स आता है, वो फोर्स को ग्रहण करने की क्षमता रहता है। क्या रहता है? ग्रहण करने का क्षमता रहता है। तो ये ध्यान रखिएगा। तो ये कारण है कि बिल्ली अगर मान लीजिए कि ऊंचाई पर से भी गिर जाता है तो वो मतलब अपने आप को बचा लेता है, लेकिन अगर वही आदमी अगर कोई जानवर और जानवर गिरता है तो गोड़ हाथ पैर भी टूट जाता है, हाथ भी टूट जाता है, तो ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव के बाद सेवेंटी सिक्स देखते हैं। सेवेंटी सिक्स क्या है? सेवेंटी सिक्स गुरुत्वीय गुरुत्वीय बल, वैद्युत और चुंबकीय बल भिन्नता के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन था, कौन सा कथन सत्य है? तो इसका सेवेंटी सिक्स का हो जाएगा क्या आंसर इसका बी, यानी कि गुरुत्वीय बल केवल आकर्षी होते हैं। आकर्षी मतलब एक, एक वस्तु और दूसरे वस्तु, ये पृथ्वी है, किसी वस्तु को और आकर्षित करता है, वही कारण एक बॉन्डिंग बना है। नहीं तो आप उड़ते रहते कहाँ, अंतरिक्ष में, एक बार पैर मारते तो अंतरिक्ष में चले जाते, फिर वापस आते। तो ये मतलब ये एक सिस्टमेटिक बना हुआ है। ओके, तो ध्यान, जबकि वैद्युत और चुंबकीय बल आकर्षी और प्रतिकर्षी होते हैं, यानी कि हमेशा गुरुत्वाकर्षण बल है जो एक दूसरे को आकर्षित करता है, लेकिन जो वैद्युत और चुंबकीय बल है जो कभी आकर्षित भी करता है और कभी प्रतिकर्षित भी करता है, इसलिए इसका आंसर जो कथन सत्य है बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 77 क्या है, निम्न कथन में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका 77 का क्या हो जाएगा बताइए, तो 77 का डी हो जाएगा। पृथ्वी के सतह और समुद्र के सतह पर किसी भी पिंड का भार का द्रव्यमान समान होता है, ये दोनों अलग अलग बात बाद बाकी ए बी सी डी पढ़िएगा तो ये अच्छे सही बात है, और ये डी है ये असत्य है। उस, उसके बाद देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर 78, 78 क्या है, 78 आपको है जो कि पृथ्वी से 2 किलोमीटर ऊपर उड़ते हुए किसी वायुमंडल में ईंट ऊर्ध्वाधर फेंकी जाती है तो क्या होगी, ए बी सी डी में बताइए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी, स्थिर त्वरण, त्वरण से गिरेगी, जो त्वरण है वो कांस्टेंट के साथ, वो कांस्टेंट त्वरण पे जो गिरेगी। ओके, तो ध्यान रखिएगा ये। उसके बाद देखिए 79, अब देखिए ये यूनिट, यूनिट समाप्त हो गया, यानी कि गुरुत्वाकर्षण बल वाला समाप्त हो गया। अब हम लोग पदार्थ के गुण यानी कि नेक्स्ट यूनिट पे आ गए, तो देखते हैं, और ये सब फिजिक्स का चल रहा है, तो देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर 79, एक मनुष्य द्वारा भूमि पर लगाया गया दबाव सबसे अधिक कब होगा? मान लीजिए दबाव कब अधिक होता है, जब एरिया ज़्यादा कवर कीजिएगा तब दबाव अधिक नहीं होगा। पर यूनिट एरिया यानी कि pressure is equal to force upon में एरिया, यानी कि फोर्स अपन में एरिया है तो फोर्स क्या पर यूनिट एरिया, यानी कि इतना कम में लगाइएगा, जितना कम में इसमें वेट ज़्यादा फोर्स लगाइएगा इस पे तो ज़्यादा दबाव आएगा। लेकिन यही अगर समान फोर्स को इतना सारे पे डाल दीजिएगा तो क्या होगा कि आपको दबाव कम देखने को मिलेगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। जब वह पैर के पदांगुली यानी कि उंगली के बल पे जब खड़ा रहता है ना, तब जाके वहां पे एक ही कॉन्ट्रैक्ट जो फोर्स रहता है वो बहुत जितना कम रहेगा और फोर्स जितना ज़्यादा रहेगा उतना उस पर क्या होगा, दबाव आएगा। तो इसका आंसर बी हो जाएगा। चलिए ये क्वेश्चन नंबर 80, ये, ये कथन वाला है, ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर 81, एक बर्फ, बर्फ के घनाकार टुकड़े के भीतर एक लोहे का गोला है। यदि ब, एक बर्तन में भरे पानी तैर रहा है, बर्फ है जो कि बर्तन भरे पानी में तैर रहा है, और वो बर्फ के अंदर मान लीजिए बर्फ है, और बर्फ में बीच में एक क्या है, लोहे के गोला है, लोहे के गोला है, और यदि संपूर्ण बर्फ पिघल जाते हैं तो क्या होगा, तो क्या होगा ये पूछा है। ये मान लीजिए ये कोई पानी का बाल्टी है, इसमें क्या है, ये सतह है, इस पे क्या है कि एक बर्फ है और इसके अंदर एक छोटा सा इसी में क्या है गोला, जो लोहे का टुकड़ा है, ये तैर रहा है। तो ये पिघलने के बाद क्या होगा, पिघलने के बाद तो ये हमें पता है कि ये बर्फ का जो गोला है, लोहा का गोला है, वो नीचे आ जाएगा, नीचे आ गया। लेकिन ये जल स्तर के बारे में पूछ रहा है, ये कमेगा कि बढ़ेगा कि क्या होगा, तो इसका आंसर 81 का क्या हो जाएगा, 81 का सी हो जाएगा। सी में क्या है, पानी का जो तल है समान रहेगा। अब ये ऐसा क्यों बोल रहे हैं सर, ये पानी का तल समान रहेगा, क्योंकि पहले से भी वेट तो समान है ना। यहाँ पे हम लोग क्या किए थे कि ये बर्फ बर्फ वाला में गोला था, तो बर्फ यहाँ पे ये थोड़ा मतलब ऊंचा हुआ तैर रहा है, तो ये कमेगा तो आयतन क्या हो, गलने के बाद बर्फ गलता है तो उसका आयतन है वो कमता है, लेकिन उसका मेंटेन कौन करेगा, ये जो ये जो गोला है, जो लोहे का गोला है वो कर लेगा। यही कारण है कि ये जो कॉन्स्ट, जो पानी का जो ये सतह है वो समान रहेगा, क्योंकि वो बर्फ पिघलने के बाद उसका वॉल्यूम है, जो आयतन है वो कमता है, तो और वो जो कमेगा उसका मेंटेन कौन कर लेगा, गोला कर लेगा। ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए 82, यदि एक जहाज अलवण जल से समुद्री जल में जाए तो अलवण जल से, यानी कि एक नदी है जिसमें लवण नहीं है, अगर उसको हम लोग समुद्री जल में भेजते हैं तो क्या हो जाएगा, तो इसका 82 का क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। थोड़ा ऊंचा ऊंचा हो जाता है, थोड़ा ऊंचा हो जाता है। क्यों? क्योंकि लवण, देखिए कोई जहाज अगर नदी में जल चला रहे हैं तो वो लवण पे लवण नहीं रहता है, तो वो थोड़ा ये इस पानी में क्या है, डेंसिटी उसमें कम रहता है। लेकिन लवण वाला में क्या है, नमक रहता है, तो वो कारण डेंसिटी ऐसे जहाज थोड़ा डूबा हुआ चलेगा। लेकिन लव जो ये समुद्र है तो समुद्र में क्या है कि डेंसिटी ज़्यादा है, तो ये ज़्यादा लीवा नहीं रहेगा, ऐसे ही रहेगा, वो कारण है इसका ऊंचाई थोड़ा बढ़ जाता है, तो ध्यान रखिएगा। तो इसलिए इसका आंसर सी। ये सब प्रैक्टिकल फील करने का चीज़ है, प्रैक्टिकल फील कीजिए। ओके, उसके बाद देखिए 83 देखते हैं। 83 क्या है, 83 जल का घनत्व का ताप के साथ साथ परिवर्तित होता है। जल घनत्व ताप के साथ साथ टेम्परेचर जैसे जैसे होता है वो उसका घनत्व है वो मास, घनत्व क्या होता है, मास अपन वॉल्यूम, तो उसका चेंज होते रहता है, जिसमें जलीय प्राणियों को ठंडे जल में रखने रहने में मदद मिलती है। जलीय प्राणी है ताकि ठंडे जल में, यानी कि नीचे जितना जाइएगा ठंडा रहेगा, ऊपर वाला सरफेस थोड़ा गर्म रहता है अगर धूप के टाइम में जाते हैं। जल का घनत्व किस ताप पर महत्तम होता है, तो जल का घनत्व है जो इसका आंसर कौन सा ताप है, तो वो 4 डिग्री है। 4 डिग्री है जिसपे जो डेंसिटी है वो महत्तम रहता है। ओके, तो ये इसका 43 का आंसर हो जाएगा, 43 का क्या हो जाएगा, सॉरी 83 का क्या हो जाएगा, डी फॉर यानी कि डी हो जाएगा 4 डिग्री सेल्सियस। ओके, चलिए अगला, ये कथन और कारण का है, तो कथन और निष्कर्ष का है, तो ये नहीं पूछा जाएगा, हम लोग आगे बढ़ते हैं। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 85, 85 क्या है? एक कमानीदार तुला का प्रयोग करते हुए एक इस्पात के गोलक विभिन्न द्रव्य में डुबाकर उसको आभासी भा, भार मापा जाता है। तो किस द्रव्य के लिए पथन पथन सबसे अधिक प्राप्त होता है? तो किस द्रव्य के लिए? तो इसका आंसर 85 का क्या हो जाएगा? बी, जिसका सबसे सबसे अधिक घनत्व वाला, जो सबसे अधिक घनत्व वाला रहेगा ना, उसका जो पथन है वो सबसे अधिक प्राप्त हो, पथन सबसे अधिक प्राप्त हो जाता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए, जारों में मशीनों में मशीनों के पुर्जे जाम हो जाते हैं, क्योंकि जार के ठंडा के टाइम में जो मशीन का पुर्जा है वो जाम हो जाता है। क्यों हो जाता है? एबीसीडी पढ़िए और बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो 86 का आंसर बी हो जाएगा। मशीनों में प्रयुक्त स्नेहों का श्यानता, जो श्यानता ताप है वो टेम्परेचर घट जाती है। टेम्परेचर या ठंडा में क्या होता है, एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर ही कम जाता है, तो उसमें जो गाड़ी के अंदर जो स्नेहा को जो रहता है, स्नेहक बोले तो मोबिल वगैरह रहता है, उसकी श्यानता, श्यानता यानी कि विस्कोसिटी, विस्कोसिटी, विस्कोसिटी बोले तो विस्कोसिटी जो एक दूसरे को जो बॉन्ड विस्कस यानी कि उसको घिसने नहीं देता है, ये मतलब बनाए रखता है, मेंटेन किए रहता है विस्कोसिटी, तो वो विस्कोसिटी क्या है, ताप घटने से वो विस्कोसिटी भी कम हो जाती है। वो कारण है कि पात पुर्जे जाम होने लगता है। अगर मान लीजिए कि कोई भी चीज़ अगर ठंडा में छोड़ देते हैं तो वो उसको स्टार्ट करने में बहुत काफ़ी टाइम लग जाता है। क्यों? यही कि टेम्परेचर कम हो जाता है, उसका जो विस्कोसिटी है वो कम हो जाता है, उसमें घर्षण, विस्कोसिटी कम होगा तो आपस में घर्षण होने लगेगा। और मोबिल क्यों दिया जाता है? घर्षण कम करने के लिए। कोई भी गाड़ी पार्ट पुर्जा इंजन में मोबिल इसलिए दिया जाता है कि ताकि घर्षण कम हो सके। और विस्को घर्षण कम क्यों किया जाता है? विस्कोसिटी के कारण। अगर विस्कोसिटी का ही पावर कम हो जाएगा, विस्कोसिटी ही अपना काम नहीं करेगा, विस्कोसिटी कम जाएगा मोबिल का, तो क्या होगा, वो अपने आप घर्षण होने लगेगा, वो कारण वो जाम हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये भी जो वन और टू है तो इसका का इसका भी नहीं होगा। तो अगला हम लोग देखते हैं कथन वाला, ये इस तरह के क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे। एट्टी एट देखते हैं। यदि एक लघु वर्षा बूंद वायु से होती हुई गिरती है, एक लघु वर्षा यानी कि वर्षा के बूंद है जो वायु से होते हुए गिरती है, तो क्या होगा? ए बी सी डी में इसका आंसर बताइए। तो इसका हो जाएगा सी, यानी कि उसका वेग कुछ समय के लिए बढ़ता है और फिर एक समान हो जाता है। यानी कि जब क्वेश्चन ऐसा डायरेक्ट पूछ लिया जाता है, इसलिए ना सारा जो क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट है, ऐसा क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा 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 ही। ओके, तो देखिए उसका वेग कुछ समय के लिए बढ़ता रहता है, कुछ समय के लिए क्या है उसका वेग है जो वेलोसिटी है बढ़ता है और उसके बाद एक कांस्टेंट के साथ नीचे आता है। बारिश का बूंद है जो देखते एकदम कैसे कांस्टेंट के साथ मतलब नीचे आता है, लेकिन ऊपर से आता है तो वायुमंडल में प्रवेश करता है तो वो एक समय के लिए वेग वेलोसिटी बढ़ता है फिर कांस्टेंट हो जाता है, ध्यान रखिएगा। फिर ये यहाँ पे जो मल्टीपल कथन वाला आ गया तो ये नहीं क्वेश्चन पूछे जाएंगे। हम लोग आगे बढ़ते हैं।
बर्नौली, बर्नौली ये मल्टीपल है लेकिन ये समझना जरूरी है। बर्नौली प्रमेय आधारित अनुप्रयोग है। देखिए बर्नौली इक्वेशन है ना, बहुत इंपॉर्टेंट इक्वेशन है, उसी के अनुसार अभी धरती पर बहुत सारा मतलब देखिए पहले से होते आ रहा था, लेकिन उन्होंने बताया जे ये ऐसे कारण होता है। जैसे आप देखते होंगे कि क्रिकेट खेलते हैं तो एक साइड से वो बॉल बार बार घसते रहते हैं, घसते रहते हैं, घसते रहते हैं। बर्नौली इक्वेशन ऐसा इक्वेशन है जिसमें तीनों एनर्जी का रिलेशन बैठाया जाता है। कौन कौन सा? प्रेशर एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी, यानी कि दाब ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा, तीन तरह के एनर्जी है और तीनों एनर्जी को एक तरह मतलब एक रिलेस रिलेट करना बर्नौली साहब ही किए थे। तो इसलिए बर्नौली साहब को एक बार प्रणाम कर लीजिए और फिर आगे हम लोग बढ़ते हैं, क्योंकि वहीं के कारण ट्रेन देखते हैं कि जे एकदम गति से प्लेटफॉर्म से निकलता है तो अगर उसके नज़दीक रहता है तो वो आदमी को खींच लेता है। क्यों खींचता है? बर्नौली इक्वेशन के कारण। सब बताएंगे जब थ्योरी क्लास पढ़ाएंगे ना। ए, जैसे बॉल, बॉल को एक साइड ही घिसते रहते हैं खिलाड़ी, क्यों घिसते रहते हैं? ताकि उसमें भी इसे बर्नौली इक्वेशन लगता है। उन्हें भी ये पता नहीं रहता है कि यहाँ पे बर्नौली इक्वेशन लग रहा है, लेकिन बर्नौली इक्वेशन लगता है। तो 92 का आंसर क्या हो जाएगा? 92 का डी हो जाएगा। ये सब यानी कि हवाई जहाज पंखे की आकृति, आंधी में तीन का उड़ना, आंधी में तीन क्यों उड़ जाता है, क्यों उड़ता है बताइए? क्योंकि देखिए बाहर का जो स्पीड वेलोसिटी रहता है वो हाई रहता है, हवा का जो हवा तेज रहता है, और यहाँ पे मान लीजिए यहाँ पे टीन लगा हुआ है और यहाँ जो ये इसके अंदर घर के अंदर जो वेलोसिटी है वो नॉर्मल है जो अभी चल रहा है, और बाहर का एकदम ऐसे स्पीड से आता है तो ये उड़ा के नहीं ले जाएगा, प्रेशर भी हाई रहता है तो ये पूरा एकदम वैक्यूम क्रिएट यहाँ पे कर देता है और ये उड़ा देता है। ओके, जैसे चक्रवात आता है तो उसमें सारा क्या होता है, जैसे ये घर है, ये घर में ये अभी एटमॉस्फेरिक प्रेशर, टेम्परेचर, वेलोसिटी सब है। अब एकाएक चक्रवात हवा आया, बाहर का प्रेशर भी हाई हो गया, वेलोसिटी भी हाई हो गया, हवा एकदम हाई, तो यहाँ पे वैक्यूम क्रिएट हो जाएगा। वैक्यूम क्रिएट होगा तो सक्शन होगा ना, तो ये इसको छत को ही उड़ा देगा। ओके, तो ये सब बर्नौली इक्वेशन पे है, तो ध्यान रखिएगा। तो ये सब बर्नौली इक्वेशन इंपॉर्टेंट है, उस पर एक सेपरेट वीडियो ले आएंगे, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बर्नौली इक्वेशन आपके खून में घुसा देंगे। ओके, चलिए 93 देखते हैं। 93 क्या है? 93 किसी किस, यदि किसी द्रव्य का ताप बढ़ा दिया जाए तो इसका पृष्ठ तनाव क्या होगा? द्रव्य का सरफेस टेंशन, फोर्स अपन में लेंथ, यानी कि उसका लेंथ के अनुसार, यानी कि सरफेस टेंशन। जैसे देखिए ये है को आ, ए, मच्छर सुसाइड, मच्छर को सुसाइड करते हुए देखे हैं, जैसे आप पानी भर के कोई ड्रम में या कहीं रखते हैं, उसके बाद एक मच्छर आया, एकदम मस्त, आप, आप एकदम खुश हो जाइएगा जे मच्छर का सुसाइड देखेंगे। क्यों? क्योंकि मच्छर आएगा और इस पे बैठेगा और वो नीचे डूब जाएगा। लेकिन उल्टा हो जाता है, मच्छर मस्त एकदम लैंड करता है सरफेस, यानी कि इसके ऊपर ड्रम के ऊपर पानी है तो इसके सरफेस के ऊपर आके एकदम लैंड करके बैठ जाता है और फिर उड़ जाता है। आपका सपना अधूरा हो जाता है। आपका सपना अधूरा बोले तो यानी कि आप जो सुसाइड देखने वाले थे मच्छर का या मक्खी का, वो नहीं देख पाते। वो आराम से आया यहाँ, जैसे आप धरती पे, पृथ्वी पे, अर्थ पे आके, धरती पे आके बैठते ना, उस तरह वो इस पे आके बैठ के और फिर आनंद लिया और चला गया, ठंडा ठंडा आनंद लिया और निकल गया, उड़ गया। ओके, तो ये किसके कारण होता है? सरफेस टेंशन के कारण। सरफेस टेंशन बोले तो जैसे देखिए, ये अभी बताना उचित नहीं है क्योंकि और 300 क्वेश्चन पूरा करना है ना। ये सरफेस के ऊपर जो तनाव बना रहता है, ये इस तरह के, इस तरह के, इस तरह के, इसको हम लोग सरफेस टेंशन के कारण ही वो मक्खी आया, मर्ज किया और निकल गया। तो लेकिन इसमें अगर हम लोग नीचे से टेम्परेचर यानी कि इसको गर्म करेंगे पानी को, तो ऊपर वाला जो सरफेस टेंशन है वो कम हो जाएगा, यानी कि क्या हो जाएगा, 93 का आंसर क्या हो जाएगा, ए, यानी कि घटेगा। जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा सरफेस टेंशन जो है वो घटेगा। ओके, तो ध्यान रखिएगा। तो इसलिए ना जब ऊपर मतलब सरफेस टेंशन के इसके अंदर पानी है तो मॉलिक्यूल आपस में त्राहिमान मॉलिक्यूल में बचेगा, तो ऊपर त्राहिमान बचेगा, इस सरफेस टेंशन बना रहेगा तो वो अपने आप घटते चला जाएगा। ओके, तो ऐसा प्रैक्टिकल व्यू में देखिए। उसके बाद 94 देखते हैं, द्रव्य की छोट द्रव्य की छोटी बूंदें गोलाकार किसी ए, किस कारण से होती है? तो किस कारण 94 का क्या हो जाएगा, पृष्ठ तनाव के, यानी कि जो छोटी छोटी ये गोला गोलाकार गोलाकार जो निकलता है फुहारा, जैसे साबुन में साबुन लगाते हैं तो बबल, छोटा छोटा बूंद बबल निकलता है, वो किसके कारण होता है? सरफेस टेंशन के कारण होता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा। जैसे बहुत सारा जो सर्फ है वो ज़्यादा फेन, फेना फेना मतलब कि उसमें झाग ज़्यादा निकलता है, तो वो सर्फ ज़्यादा अच्छा नहीं होता है। जिसमें झाग कम निकलता है ना, एक लिमिट मात्रा में निकलता है, वो सर्फ अच्छा रहता है और वो जो ए, कपड़ा है उसको खराब नहीं करता और अच्छा से साफ करता है। जो सर्फ में अगर ज़्यादा झाग निकलेगा समझ जाइएगा कि वो सर्फ दो नंबर है। ओके, तो ये सब सरफेस टेंशन, और जो सरफेस टेंशन के कारण ही है जो अपना जो कपड़ा है वो साफ हो पाता है। ओके, तो सारा अपना जो है ये जीवन से जुड़ा हुआ है। 95 देखते हैं सब, देखिए कमेंट में जरूर लिखिएगा क्लास कैसा चल रहा है, कमेंट कीजिएगा ना तब ना इसी तरह क्लास आगे भी लाते रहेंगे। ओके, समान अणुओं के मध्य लगने वाले बल को, यानी कि पानी है, पानी में बहुत सारे मॉलिक्यूल है, तो मॉलिक्यूल एक मॉलिक्यूल पानी का दूसरे मॉलिक्यूल अगर समान जो अणु है वो अगर फोर्स लगाता है तो उसको ससंजक कोहेज कोहेसन फोर्स बोलते हैं, कोहेसिव फोर्स। और वही मान लीजिए कि पानी है, यहाँ पे पानी का सरफेस है, ऊपर एयर है, तो ई एयर और इसके बीच में जो फोर्स लगेगा ना, उसको असंजक बोल बोलते हैं। असंजक मतलब एडेसिव बोलते हैं। तो ससंजक और असंजक समझ गए, यानी कि पानी के पानी अणु अगर दोनों फोर्स लगाएगा पानी के पानी तो वो ससंजक कहलाएगा। लेकिन अगर दोनों अणु एयर का हो गया या कुछ भी हो गया, प्लास्टिक हो गया, ये ग्लास हो गया और ग्लास के ये पानी है, तो दोनों का बीच जो बल लगता है उसको हम हम लोग असंजक यानी कि एडेसिव एडेसिव फोर्स बोलते हैं। ओके, तो ये समान अणु वाला है तो इसका आंसर बी हो जाएगा। इसलिए ना बोलते हैं कि भर भर के क्वेश्चन आया है, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। उसके बाद 96 देखते हैं। 96 पानी के सतह पर क्षैतिज अवस्था में रखी स्टील ए, की सुई तैरती हुई रहती है, तो इसका 96 का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर डी हो जाएगा, पृष्ठ तनाव के कारण। जो पानी के क्षैतिज अवस्था में रखी हुई जो स्टील है वो तैरती हुई रहती है, क्यों? पृष्ठ तनाव के कारण। और वही जो हम बताए, जो मक्खी आया, आप सोचे कि जो मैं सुसाइड ही रखूंगा मक्खी का, लेकिन वो आनंद लेके उस पर लैंड किया और फिर उड़ गया, तो इसको ये पृष्ठ तनाव के कारण होता है। उसके बाद 97 देखते हैं। 97 क्या है? जब किसी शेविंग ब्रश को पानी से निकाला जाता है तो उस पे उस पे बाल आपस में किस कारण से चिपक जाते हैं? तो किस कारण से चिपकते हैं? तो इसका आंसर 97 का क्या हो जाएगा बताइए? 97 का भी बी, पृष्ठ तनाव के कारण ही चिपक जाते हैं। उसके बाद 98 देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा पृष्ठ तनाव का परिणाम नहीं है? एबीसीडी में बताइए कौन सा परिणाम नहीं है, तो इसका आंसर ए हो जाएगा, द्रव्य की सतह के ऊपर वाष्प बनना, क्योंकि बी भी, सी भी और डी भी ये तीनों है जो पृष्ठ तनाव के कारण है, लेकिन जो वाष्प बनता है ना तो उसको जितना गर्म कीजिएगा वो क्या होगा, यहाँ से वाष्प बन के उड़ते जाता है, उड़ते जाता है, तो ये पृष्ठ तनाव के कारण नहीं होता है, तो इसलिए इसका आंसर ए हो जाएगा। बाद बाकी ए, ए बी सी डी है, ये ध्यान से पढ़िए, सेम होगा। उसके बाद देखिए सुमेलित कीजिए, तो सुमेलित करना ये इंपॉर्टेंट, एक नज़र हम लोग देख लेते हैं। 99 का ए हो जाएगा, यानी कि स्याही तथा कागज के बीच के बल, स्याही अलग है, कागज है, इस पे स्याही लिखते हैं तो स्याही है, तो इसके बीच के बल को हम लोग क्या बोलेंगे, असंजक, यानी कि दो हो जाएगा असंजक बल। ससंजक जो स्याही स्याही के बीच रहता है तो कागज कागज के बीच ससंजक हो जाएगा। द्रव्य के बूंद के बीच का बल, तो इसका बी का वन हो जाएगा। इसका द्रव्य यानी कि पानी है, पानी में दो मतलब दो अणु है, तो इसमें दोनों के बीच का अगर मान लीजिए यहाँ पानी भरा हुआ है तो दो अणु में आपस में बल लगाए हैं तो उसको हम लोग ससंजक बल करेंगे, यानी कि बी का वन हो जाएगा। शीशे के छड़ों पर गोल गोल होना, तो पृष्ठ तनाव के कारण जो अभी पढ़े हैं, तो इसका आंसर सी का फोर हो जाएगा। दो पिंडों के बीच बल, यानी कि दो पिंड यानी कि पृथ्वी है उसके ऊपर अगर हम लोग कोई गेंद फेंकते हैं तो दोनों पिंड हो गया, तो पिंड के बीच का यानी कि गुरुत्वाकर्षण बल हो गया, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सौ, ये नहीं, ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ एक देखते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा, कौन सा कथन सही है? तो कौन सा कथन सही है? तो ए बी सी डी में बताइए, इसका ए बी सी डी में कौन सा कथन सही है? तो इसका आंसर ए हो जाएगा। ग्लास और बी सी डी गलत है। ग्लास और जल के स्पर्श कोण न्यून कोण है, जबकि ग्लास के पा, ग्लास से पारे का स्पर्श कोण अधिक कोण, अधिक कोण यानी कि वही न्यून कोण बोले तो यानी कि अगर मान लीजिए ग्लास है, ग्लास में अगर कोई यहाँ पे जल रखते हैं तो ये क्या होगा कि यहाँ पे क्या होगा, ऊपर चला जाएगा, या ये, ये अगर कोई कैपिलरी ट्यूब लगाते हैं तो ये ऊपर चला जाएगा। लेकिन यहीं पे हम लोग क्या करेंगे, पारा मरकरी डालते हैं तो वो नीचे ही रहता है। नीचे क्यों? वो सब उसके कारण, मतलब उसका डेंसिटी पे भी डिपेंड करता है, तो ध्यान रखिएगा ये सब। उसके बाद देखिए 102, 102 क्या है, पतली नली में द्रव अधिक ऊंचाई तक चढ़ता है। क्यों? क्योंकि पतली नली है, वही जो ये पतली नली अगर ये पानी से भरा है, यहाँ पे एक नली छोटा सा नली है, एकदम छोटा स्मॉल रेडियस का एक नली है, तो इसमें क्या है जो द्रव्य है जो ऊपर तक चढ़ता है। क्यों चढ़ता है? तो 102 का क्या हो जाएगा इसका डी, डी क्यों? त्रिज्या कम होती है। मान लीजिए ये जो नली है तो इसमें क्या होगा, त्रिज्या यहाँ पे कम है ना, तो ये कारण ऊपर तक चढ़ता है। उसके बाद देखिए 103 कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भर भर के क्वेश्चन आया है। लालटेन में तेल बत्ती से ऊपर चढ़ता है, इसका कारण है, तो इसका कारण क्या हो जाएगा, सी। सी यानी कि केशिकत्व, केशिकत्व के कारण है। जो आप जैसे नीचे तेल, तेल डाल देते हैं, डिबरी, डिबरी, डि, जैसे दिया जलता है, दिया दीप जलता है तो दीप में क्या है, तेल अपने आप ऊपर चढ़ते जाता है, तो वो किसके कारण, केशिकत्व के कारण होता है। ओके, तो कैपिलरी ट्यूब जिसको हम लोग बोलते हैं कैपिलरी, उसके कारण होता है। उसके बाद देखिए 103 हो गया, 104 देखते हैं क्या है। 104 ऐसा नहीं पूछा जाएगा, 105 देख लेना जरूरी है। 105 का आंसर क्या होगा, 105 का ए हो जाएगा। ए यानी कि पास्कल नियम, पास्कल नियम ए का 2 यानी कि हाइड्रोलिक लिफ्ट हो गया, सही है। उसके बाद देखिए 105 का क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। उसके बाद बी का 1, बी का आर्किमिडीज सिद्धांत यानी तैरता हुआ, तैरता हुआ जहाज पे ही नहीं इन्होंने किया था। उसके बाद सी, सी बोले तो 4 यानी कि बुनसन बर्नर, इनके द्वारा ये मतलब बुनसन बर्नर बर्नौली साहब के द्वारा किया। कैसे कतों का नियम जो नींव है वो नींव के द्वारा दिया गया था, तो ये ऑप्शन जो ए हो जाएगा इसका सही उत्तर। ओके, ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन क्या है ये देखते हैं। 106, 106 क्या है, देखिए ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, तो ये आपसे ये थोड़ा हार्ड लेवल के क्वेश्चन है, यूपीएससी वगैरह में पूछा जाता है, तो ये सब नहीं पूछा जाएगा। हम लोग सिंपल जो यहाँ पे है ये देखते हैं। ये जब बर्फ पिघलती है तो क्या होता है, इसका आयतन कमता है। 108, 108 में 108 का आंसर क्या हो जाएगा, ए। 108 का क्या हो जाएगा, ए, इसका आयतन घटता है। जब पर बर्फ पिघलेगा ना तो उसका वॉल्यूम क्या होगा, कम होगा। मान लीजिए इतना आकार में अगर बर्फ रखा है तो ये जो पिघलने के बाद द्रव्य बचेगा ये कुछ इतना ही आकार में बचेगा। ओके, तो ध्यान रखिएगा उसका आयतन कमता है। उसके बाद देखिए 108 हो गया, 109 हम लोग देखते हैं। 109 क्या है, हाँ भोथले, यानी कि भोथ, भोथले बोले तो भोथले चाकू से चीज़ों का काटना मुश्किल है, क्योंकि यानी कि जो तेज धार वाला चक्कू नहीं रहता है, अगर तेज धार वाला चक्कू से काटते तो इजीली कोई भी चीज़ वस्तु कट जाता है, लेकिन वही जो कम तेज वाले से यानी कि जिसको हम भोथले बोलते हैं तो उससे काटते हैं तो उस मुश्किल होता है। क्यों? तो 109 का आंसर क्या हो जाएगा? सी, यानी कि दी ए, किसी ए, किसी दिए गए बल के लिए दबाव को भोथरा चाकू कम कर देता है। मान लीजिए आप एक यहाँ पे क्या करते हैं, इस पे चाकू मारते हैं तो इसका क्या है, दबाव को है जो वो कम कर देता है। यहाँ पे जो दबाव लगना चाहिए वो प्रॉपर दबाव नहीं लग पाता है, वो कारण क्या है कि वो जो ए, नहीं सही से कट पाता है। ओके, तो ध्यान इसका आंसर सी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर क्या है, जब गहरे समुद्र की मछलियां समुद्र की सतह पर लाई जाती है तो उनके शरीर फट जाते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उनके शरीर का खून क्या होता है, उनका खून का जो होता है उसका आंसर, इसका आंसर एबीसीडी में क्या हो जाएगा, बी। बहुत तेज दबाव से बहता है, यानी कि उसके अंदर जो नीचे सबसे नीचे मछली कई प्रकार के होते हैं समुद्र में, एक जो ऊपर रहता है, जो नीचे सबसे गहराई में रहते हैं, तो उनको अगर बाहर लाइएगा ना, अगर क्या होगा, समुद्र तल पर लाई जाती है, यानी कि अगर ऊपर लाएंगे तो उस, उसका शरीर फट जाता है। क्यों? क्योंकि उसका जो खून, शरीर में खून है बहुत तेजी, जो प्रेशर है, ब्लड प्रेशर है वो अधिक रहता है। ऊपर आता है तो उसका ब्लड प्रेशर अधिक होने के कारण यहाँ का प्रेशर मतलब नीचे जैसे जैसे जाइएगा तो आपके प्रेशर बढ़ते जाएगा पानी में जाने पर, तो पानी में जाने पर प्रेशर बढ़ते जाएगा तो क्या होगा, जे अगर ऊपर आएंगे तो प्रेशर कम आएगा, जो प्रेशर रहता है पानी के, जैसे rho G H, G H, H G नीचे जैसे जैसे नीचे जाइएगा हाइट बढ़ेगा, यानी कि P is equal to pressure क्या होगा, वो उसका क्या बढ़ते चला जाएगा, बढ़ते चला जाएगा। तो अगर उसको ऊपर ले आएंगे तो प्रेशर कमेगा, तो प्रेशर अगर उसका ज़्यादा रहता है तो उसका शरीर अपने आप ऑटोमेटिक फटने लगता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए ये सब मतलब आपसे पूछा जाएगा। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 112 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 112 क्या है, चिकनाई और तेल के दागयुक्त मैले वस्त्र पानी में अपमार्जक मिलाकर साफ किए जाते हैं। दाग धब्बे का अपनयन होता है क्योंकि अपमार्जक क्या होता है, 112 का आंसर एबीसीडी में बताइए क्या होगा, तो आप इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। यानी कि पानी और तेल के मध्य पृष्ठ तनाव प्रबल से कम करता है, जो हम शुरू में ही बताए थे कि जो आपका कपड़ा साफ होता है ना वो पृष्ठ तनाव के कारण ही होता है। और पृष्ठ तनाव जैसे सर्फ मिलाया जाता है, पृष्ठ तनाव को क्या करने के लिए, जैसे पृष्ठ तनाव को एक दूसरे से मतलब पृष्ठ तनाव प्रबलता कम करने के लिए किया जाता है, ताकि उसमें से धूल कण जो बैठे रहते हैं ना वो अलग हो जाए, कपड़ा और धूल, कपड़ा से धूल कण अलग हो जाए। ओके, तो ये सब पढ़ाएंगे जब पृष्ठ सरफेस टेंशन पढ़ाएंगे ना तो एकदम बताए ना खून में घुसा देंगे, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। साइंस तो हम बताए ना टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। चलिए तो ये, ये यूनिट भी अपना समाप्त हुआ। अब नेक्स्ट यूनिट है जो कि थर्मोडायनेमिक है।
उष्मा एवं तथा उष्मा गतिकी। ओके, तो ये हम लोग देखते हैं, लेकिन उससे पहले एक मिनट का ब्रेक, आप लोग भी पानी पी लीजिए और अपन लोग भी पानी पी लेते हैं। ओके, क्योंकि अभी क्लास लंबा 300 प्लस क्वेश्चन चलने वाला है। कितना? 300 प्लस क्वेश्चन चलने वाला है। तो एक मिनट का ब्रेक लेने के बाद फिर से हम लोग स्टार्ट करते हैं। ओके, चलिए चलिए अब फिर से स्टार्ट करते हैं। तो उष्मा एवं उष्मागतिकी जो कि अपना न्यू यूनिट है, तो 113 से देखते हैं। परम शून्य ताप वह ताप है जिस पर क्या होता है, परम जो क्वेश्चन नंबर 113 है इसमें क्या है, परम शून्य ताप वह ताप है जिस पर कि 113, इसका आंसर क्या हो जाएगा एबीसीडी में बताइए, इसका आंसर डी हो जाए। गैस का आणविक गति रुक रुक जाता है, जैसे परम शून्य जीरो केल्विन जिसको बोलते हैं, परम शून्य ताप। यहाँ पे क्या होता है कि गैस के बीच में जो मान लीजिए गैस है, गैस के बीच में जो गति है, अणु के दो अणु के बीच में गति है, वो एकदम जीरो हो जाता है। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 114 क्या है, पी व क्यू दो वस्तुएं हैं, पी देखिए पी और क्यू, सॉरी पी और क्यू दो वस्तुएं हैं, पी वस्तुओं का ताप क्यू से अधिक है, इसका अभिप्राय अभिप्राय है, तो इसका अभिप्राय एबीसीडी में बताइए क्या होगा, तो इसका 114 का आंसर डी हो जाएगा। पी के अणुओं का गतिज ऊर्जा क्यू के अणुओं का गतिज ऊर्जा अधिक होगा, यानी कि यो बोले जिसका गतिज ऊर्जा जितना अधिक होगा उतना टेम्परेचर उसका मतलब अधिक मतलब ग्रहण करने का क्षमता रहेगा। ओके, तो पी वस्तुओं का ताप क्यू से अधिक है क्योंकि उसका पी का जो गतिज ऊर्जा है वो अधिक होगा। ओके, तो काइनेटिक एनर्जी यहाँ भी काम कर जाता है। ओके, उसके बाद माइनस तीस डिग्री सेल्सियस पर फॉरेन फॉरेन फॉरेनहाइट पैमाने का माप होगा, तो कितना होगा 115 का, तो इसका आंसर डी माइनस बाईस डिग्री। इसका फॉर्मूला है, लेकिन फार्मूला बताना उचित नहीं है क्योंकि क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे, वो यूपीएससी वगैरह में पूछे जाते हैं। यहाँ पे 75 क्वेश्चन है 60 मिनट, तो वो ज़रा मतलब हाँ, देखिए क्या है कि एक बॉडी है, बॉडी का टेम्परेचर सेम है, केवल क्या है चार तीन वैज्ञानिक आए, एक आए केल्विन और एक आए, एक पहला वैज्ञानिक आए केल्विन, दूसरा वैज्ञानिक आए सेल्सियस और तीसरा है जो कि आए फॉरेनहाइट, और एक ऑब्जेक्ट है, इसका टेम्परेचर तो सेम है, केवल जो देखने का नजरिया है, जो यूनिट एक अंक दिए हैं वो तीनों अपना अपना एक मान के दिए हैं। केल्विन है जो प्रेशर के अनुसार मान के दिए हैं, सेल्सियस है जो अलग अपना स्टैंडर्ड अलग दिए हैं, उसके बाद फ़ारेनहाइट जो कि अलग दिए हैं। लेकिन टेम्परेचर तो बॉडी का एक ही है ना, केवल उसको क्या है जो नंबरिंग दिए हैं वो तीनों अलग अलग दिए हैं, तो इसलिए तीनों का रिलेशन है। तीनों का रिलेशन हम जब पढ़ाएंगे ना टेम्परेचर तो उसमें बताएंगे। आप आ जाइएगा क्लास में, आपके खून में घुसा देंगे। बार बार हम बता रहे हैं ना जी, साइंस आपके खून में घुसा देंगे। तो चलिए देखते हैं, तो ये तो हो गया क्वेश्चन नंबर, अगला देखते हैं। देखिए अणुओं अणुओं का गतिज ऊर्जा प्रकट होती है, तो कब होती है? 116 का आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर सी हो जाएगा, ताप के रूप में। अणुओं का जो गतिज ऊर्जा होगा वो टेम्परेचर के रूप में प्रकट होती है। उसके बाद देखिए वह ताप, वह ताप जिसका मान फ़ारेनहाइट और सेल्सियस पैमाने का समान हो, वह टेम्परेचर जिसमें फ़ारेनहाइट और सेल्सियस जो समान, जिस, जिसका नंबरिंग है वो समान है, तो 117 का आंसर क्या है? भर भर के क्वेश्चन आया है, ए हो जाएगा। माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस है जिस पर फ़ारेनहाइट और सेल्सियस दोनों क्या होगा? समान हो जाएगा। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, 118। वह ताप पर फ़ारेनहाइट पैमाने पाठ्यक्रम सेल्सियस पैमाने का आधा हो जाता है। तो कौन सा जो फ़ारेनहाइट पैमाने का है जो पाठ्य सेल्सियस से आधा हो जाता है कौन सा है? तो 118 का क्या हो जाएगा? 118 का हो जाएगा ए, यानी कि 160 डिग्री सेल्सियस पर क्या है जो फ़ारेनहाइट का पैमाना है वो हा, इससे हाफ हो जाता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए, ये देखिए ये क्वेश्चन मतलब ये सॉल्यूशन लायक है, ये आपसे नहीं पूछा जाएगा, इसलिए इसको हम लोग आगे बढ़ते हैं। सुमेलित कीजिए, सुमेलित कीजिए, यानी कि पारे का हिमनांक, हिमनांक मतलब वो बर्फ बनना स्टार्ट, यानी कि बर्फ ठोस फॉर्मेट में स्टार्ट हो जाता है। तो इसका टेम्परेचर सेल्सियस में बताना है, तो 120 का आंसर हो जाएगा क्या? सी। तो सी का है ये है, तो इसका ए का थ्री, ए का थ्री यानी कि एक सौ पन, माइनस एक सौ पंद्रह डिग्री सेल्सियस है पारे का हिमनांक। एल्कोहल का हिमनांक, एल्कोहल कब वो ठोस फॉर्मेट में शुरू हो जाएगा, तो ये कब हो जाएगा? तो एक सौ जो बी का हो जाएगा यहाँ पे फोर, यानी कि माइनस उनचालीस डिग्री सेल्सियस। जल का, जल तो जानते हैं जीरो डिग्री सेल्सियस के बाद वो क्या बर्फ बनना स्टार्ट हो जाता है, तो ये क्या हो जाएगा? जल का हिमनांक क्या है? सी। हिमनांक पॉइंट क्या हो इसका हो जाएगा सी, यानी कि इसका आंसर ये है ना सी का वन। ओके, उसके बाद एक बचे हीलियम का जो कि माइनस सत्ताईस डिग्री सेल्सियस है, तो ये माइनस सत्ताईस डिग्री हो जाएगा। ओके, तो ध्यान रखिएगा इसका आंसर सी हो जाएगा। Question number twenty one, twenty one देखते हैं, ये भी कथन से है तो ये भी नहीं पूछेगा। उसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन देखते हैं, समान त्रिज्या व समान पदार्थ के एक ठोस व एक खोखले गोले की समान ताप पर ताप तक गर्म करके ठंडा किया जाता है, यानी कि समान त्रिज्या व समान पदार्थ के एक ठोस व एक खोखले गोले को समान ताप पर गर्म करके ठंडा किया जाता है। तो क्या होगा, खोखला वाला होगा ना वो तेजी से गर्म, ये क्या बोलिए, देखिए एक गेंद है, ये पूरा एकदम भरा हुआ है, पूरा एकदम ऐसा, एक है जो खोखला है, बीच में हवा है, हवा है यहाँ पे, तो दोनों को समान ताप पर सेम टेम्परेचर मान लीजिए सौ डिग्री पे क्या है गर्म किया जाता है। तो इसमें से ठंडा पहले कौन होगा, ये खोखला वाला होगा, क्यों होगा, क्यों, क्यों? क्योंकि यहाँ भी एयर है, यहाँ भी एयर है, और ये जो सरफेस है, ये जो एरिया है ये कम है, और ये तो पूरा अंदर तक टेम्परेचर ये चला जाएगा, तो ये कारण ये लेट से ये गर्म होगा। ये तो प्रैक्टिकल फील करने वाला चीज़ है, इसलिए ना बोलते हैं प्रैक्टिकल फील कीजिए। जिस दिन प्रैक्टिकल अपने आप को फील करने लगेगा ना, ईजिली ये सब काम कर दीजिएगा। और खोखला वाला है वो जल्दी ठंड हो जाएगा और ये थोड़ा लेट से। तो इसका आंसर 22 का क्या हो जाएगा, ए। ए, ए में क्या है कि खोखला गोला तेजी से ठंडा होगा। ओके, तो आंसर ए हो जाएगा। 23 देखते हैं, 23 गर्म पानी का उस, उस, उष्ण जो गीजर है, गीजर में क्या होता है, जो उष्मा का जो उत्सर्जन है वो अंदर का जो स्तर है, ताम्र का क्यों, ताम्र का क्यों बनाया जाता है, तो क्यों बनाया जाता है 123 का बताइए। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, ताम्र उष्मा का, उष्मा और विद्युत दोनों का सुचालक होता है। जो ताम जैसे बोला जाता है तांबा का वायर लगाइए, ये क्यों लगाया जाता है, ताकि जो उष्मा का वो है, इसलिए लगाया जाता है जो उष्मा का वो बेहतर, विद्युत का और उष्मा का दोनों का बेहतर सुचालक होता है। तो क्या है कि गीजर का क्या काम है, जो गीजर का काम है कि क्या करना, ए, पानी को गर्म करना। तो पानी गर्म कब होगा, जब विद्युत का और उष्मा का दोनों का सुचालक एक निश्चित मात्रा में हो। ये ना होगी वहाँ पे हम कुछ प्लास्टिक लगा देते हैं, विद्युत जितना देते जा रहे हैं देते जा रहे हैं वो गर्म ही नहीं होगा, तो इसलिए वहाँ पे ताम्र का, तांबा का प्रयोग किया जाता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए ये भी आपसे न्यूमेरिकल नहीं पूछा जाएगा। अब हम लोग ट्वेंटी फाइव, वन ट्वेंटी फाइव देखते हैं। गर्म पानी के बोतलों में अन्य द्रवों के स्थान पर पानी का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि क्यों किया जाता है, क्यों? तो इसका 125 का आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। पानी के विशिष्ट उष्मा अधिक होती है, जो विशिष्ट उष्मा होती है वो अधिक होती है, इसलिए यहाँ पे पानी का प्रयोग किया जाता है अन्य द्रव्य, यानी ये आपको, आपको जल्दी गर्म, गर्म हो जाता है। ओके, पानी का जो विशिष्ट उष्मा है वो अधिक होती है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं 126, 126 क्या है, खाना बनाने में प्रयुक्त होने वाले बर्तन की धातु होनी चाहिए, तो क्या होनी चाहिए, 126 का आंसर बताइए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। निम्न विशिष्ट उष्मा और उच्च उष्मा चालकता, देखिए इसका जो विशिष्ट उ-, उष्मा है जो निम्न होना चाहिए और उ-, उच्च उष्मा चालकता, यानी कि ये देखिए मान लीजिए बर्तन है, यहाँ से हम लोग आग लगा के इसमें हीट दे रहे हैं, गैस पे चढ़ाए हैं, हीट दे रहे हैं, तो इसमें हीट है जो यहाँ से यहाँ जल्दी जाना चाहिए, तो यानी कि इसका चालकता क्या है, ज़्यादा उच्च होना चाहिए। ओके, तो इसलिए यहाँ पे उच्च चालकता और विशिष्ट उ-, उष्मा है वो जो निम्न होना चाहिए, तब ना इसके अंदर का जो भोजन है वो जल्दी पकेगा। कुकर में खाना क्यों जल्दी बन जाता है, क्योंकि कुकर इसी, इसी आधार पे बनाया जाता है जिसमें क्या कि विशिष्ट निम्न, विशिष्ट उस, उष्मा है जो निम्न होना चाहिए और जो उष्मा चालकता है वो उच्च होना चाहिए, तो वो कारण उसमें जल्दी बन जाए। 127 कथन का है तो ये नहीं पूछा जाएगा, हम लोग आगे बढ़ते हैं। उसके बाद ये 2089 भी क्या है, कथन का है, तो ये भी नहीं पूछा जाएगा, तो ये भी हम लोग आगे बढ़ते हैं। उसके बाद ट्वेंटी वन ट्वेंटी नाइन ये पूछा जाएगा, तो ये हम लोग देखते हैं। निम्नलिखित कथन में से कौन सा सही है? जल का क्वथनांक एबीसीडी में क्या है बताइए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा 129 का बी, वायुमंडलीय दाब पे निर्भर करता है। जल का जो क्वथनांक है ना वो वायुमंडलीय दाब पे निर्भर करता है। ओके, जैसे जैसे वायुमंडलीय दाब बढ़ेगा तो क्या होगा, और जल का क्वथनांक भी बढ़ेगा और इसका घटेगा तो जल का क्वथनांक भी कमेगा। ओके, तो ध्यान रखिएगा ये सब चीज। उसके बाद देखिए ये भी नहीं पूछा जाएगा क्योंकि कथन वाला है। उसके बाद देखिए 125 पे आ जाते हैं। 125 ये आपको इम्पोर्टेंट है, देखने को क्वेश्चन मिलेगा। गीले कपड़े गर्म दिनों में अधिक तेजी से सूखते हैं, क्यों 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 एबीसीडी में बताइए। तो इसका आंसर डी हो जाएगा, उपर्युक्त सभी, यानी कि हवा में नमी कम होती है वो कारण जल्दी सूख जाते हैं। वायु नमी से को तेजी से सूखते हैं, वायु है जो नमी को तेजी से सूखती है। उसके बाद देखिए सी, वायु से अधिक ताप के से वाष्पन तीव्र हो जाता है, यानी कि वहाँ का टेम्परेचर भी गर्मी में क्या होता है, टेम्परेचर भी हाई रहता है, वो कारण क्या है कि वाष्पित हो जाता है, वहाँ जो पानी वगैरह जल्दी वाष्पित हो जाता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा इसका आंसर डी हो जाएगा। 136 देखते हैं, 136 क्या है, समान द्रव्यमान वाले वस्तुओं ए व बी को समान ऊष्मा दी जाती है, यदि ए ए का ताप बी के अपेक्षा अधिक गिरता है तो क्या समझेंगे एबीसीडी में बताइए, तो इसका आंसर डी होगा। ए व बी दोनों का ऊष्माधारिता समान होगी परंतु बी का ऊष्मा चालकता अधिक होगी। जैसे ए का ताप बी की बी बी की अपेक्षा अधिक गिरता है, यानी कि इसका जो बी का चालकता है वो अधिक है, वो कारण है कि इसमें क्या है कि वो जो उष्मा है वो रख पाता है, लेकिन बी का ए का है वो कम है, वो कारण उसका ए का ताप है जो बी की अपेक्षा अधिक मतलब जल्दी गिर जाती है। ओके, तो ध्यान रखिएगा इसका आंसर डी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, जैसे देखिए इसमें भी ऊष्मागतिकी में तीन नियम है, जैसे शून्य जीरो जीरो थर्मोडाइनेमिक्स का ती, तीन लॉ है, सॉरी चार लॉ है, first law, second law, third law और जीरो लॉ। जीरो लॉ क्यों जीरो दिया गया? क्योंकि थर्ड लॉ के बाद ये लाया गया है, सेकेंड लॉ के बाद ये लाया गया था जीरो लॉ, और ये बेसिक था। बेसिक था कि जीरो जीरो लॉ में क्या था, एक वस्तु यहाँ ए है और ये बी है और ये सी है। मान लीजिए ए और बी का टेम्परेचर टी है, टेम्परेचर टी है, तो सी भी एक टाइम आएगा जो कि इक्विलिब्रियम में आ जाएगा, तीनों का टेम्परेचर समान हो जाएगा। ओके, फिर से फर्स्ट लॉ है और जिसमें हीट और वर्क के बारे में बताया गया है, उसके बाद ऊर्जा संरक्षण के नियम सेकेंड लॉ में बताया गया है, और इंथैल्पी है, इंथैल्पी है जो कि कहाँ, इंथैल्पी आपको थर्ड लॉ में बताया गया है, जिसमें टेम्परेचर मतलब टेम्परेचर के बारे में जो थर्ड लॉ है, जो टेम्परेचर कहाँ पे परम शून्य हो जाता है उसके बारे में बताया गया है। ओके, तो ध्यान रखिएगा ये सब चीज़। तो उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर ये देखिए, ये सब क्वेश्चन है जो कि आपको कहाँ पूछे जाएंगे, और ये question number one one thirty seven, एक सौ सैंतीस देखते हैं। एक वास्तुविद ने श्री एक्स को, ए, श्री एक्स को यानी कि कोई वास्तुविद है जो श्री एक्स को क्या कहते हैं, उनके घर की बाहरी दीवार खोखली ईंटों से बनवाने की सलाह देती है। इसका कारण यह, ए, इसका सही कारण यह है कि ऐसी दीवार क्या होगी, खोखली ईंट से क्यों घर बनाया जाता है। ईंट देखते होंगे कहीं कहीं ईंट देखते हैं खोखली रहती है, और इसको, इसको खोखली जैसे ईंट भी देखते हैं तो उसमें थोड़ा खोखला कर दिया जाता है। ऐसा क्यों किया जाता है? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा बी, भीतरी भाग को ग्रीष्म काल में ठंडा और शीतकाल में गर्म रखता है। यानी कि जो ग्रीष्म काल ये गर्मी के दिन में क्या करता है, ठंडा रखने का काम करता है, और शीतकाल में ये यही घर को क्या करेगा, ये गर्म रखने का काम करता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा, इसलिए इसका आंसर बी हो जाएगा। तो इसलिए वहाँ पे खोखली, और लोग आ, आ, जैसे वो घर में रहते हैं तो घर क्यों बनाते हैं, आरामदायक के लिए। तो गर्मी में आपको ठंडा महसूस होगा और ठंडा के दिन में गर्मी महसूस होगा, आरामदायक होगा। तो आप बोलिएगा नहीं, जो हम जो वास्तु वास्तुविद से जो सलाह लिए थे वो सही सलाह दिए थे। तो यहाँ भी साइंस है। ओके, तो ध्यान रखिएगा ये सब चीज़। चलिए अगला क्वेश्चन, ये सब क्वेश्चन नहीं आया है, ऐसे ऐसे क्वेश्चन नहीं आएंगे तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर जो है एक सौ चालीस, एक सौ चालीस क्या है, बंद कमरे में रखे, रखे किसी चालू रेफ्रिजरेटर को दरवाजा यदि खुला रख दिया जाता है तो कमरे पर इसका नेट प्रभाव क्या होगा। यानी कि ये मान लीजिए कमरा है, कमरा में फ्रिज है, फ्रिज में क्या दरवाजा लगा हुआ है, एक चोमू आया, बोला आज पूरा घर को ठंडा कर देंगे, और क्या किया, ठंडा करने के चक्कर में इसका दरवाजा ओपन करके छोड़ दिया। जैसे फ्रिज के अंदर ठंडा रहता है उतना वैसे ही पूरा ये जो एरिया है घर का वो क्या हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा। बाद में एक घंटा जब रेफ्रिजरेटर फ्रिज चला, बाद में पता चला ये जो रूम है ठंडा होने के बजाय क्या हो गया, गर्मी, गर्म हो गया पूरा। अब ऐसा क्यों, ये जादू है क्या? जादू ही है, क्योंकि देखिए जो ये ठंडा करता था ये पार्टिकुलर एरिया इतना एरिया के लिए करता था। अब एक ये मशीन है, ये मशीन को आप पूरा ये एरिया, एरिया बढ़ा देते हैं, इतना एरिया कर देते हैं, तो ये मशीन पे लोड आएगा, लोड कहाँ से, ये यही एरिया से लेगा, तो ये उल्टा क्या करेगा, ये, ये एटमॉस्फेरिक है, इसमें से क्या करेगा, एटमॉस्फेरिक में से एयर लेगा, तो एयर लेगा तो ये उल्टा काम करेगा कि ये जो ठंडा करने के बजाय एरिया जब बढ़ाएंगे, इतना छोटा एरिया है, इसको बढ़ा के इतना बड़ा एरिया कर देंगे, मशीन ये इतना ही है, मशीन का काम सेम है, तो एरिया बढ़ाएंगे और सेम एरिया है, इसमें से आपको सारा ये गर्म कर देगा ना, क्योंकि ये मशीन पर लोड आएगा, लोड आएगा तो वो ज़्यादा चलेगा, ज़्यादा चलेगा और जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है इसी से लेगा ना, तो ये कारण यहाँ पे गर्मी बढ़ जाएगा। तो ये एरिया के ऊपर डिपेंड करता है। ये पार्टी जो फ्रिज तैयार किया जाता है और ये हरकत कीजिएगा भी नहीं, अगर ये हरकत कर लीजिएगा ना तो फिर दिक्कत हो जाएगा, फ्रिज भी खराब हो जाएगा और घर से क्या पड़ेगा आप तो पता ही है, घर छोड़ना पड़ जाएगा आपको। तो आपको क्या करना है, ऐसा हरकत नहीं करना है, क्योंकि ये फ्रिज है जो पार्टिकुलर छोटा एरिया के लिए क्या किया गया है, छोटा एरिया के लिए मतलब ठंडा करने के लिए रखा गया है। आप इससे पूरा घर को ठंडा नहीं कर सकते हैं, उल्टा गर्म हो जाता है। तो इसका 140 का आंसर क्या हो जाएगा, 140 का आंसर हो जाएगा बी, यानी कि यह कमरे को गर्म कर देगा। कौन गर्म क्यों कर, मेन फैक्टर है जो एरिया बढ़ जाता है तो एरिया बढ़ेगा, लोड ज़्यादा आएगा, तो वही पार्टिकुलर रूम में ना ये फ्रिज चलेगा। तो फ्रिज में ये मशीन है, मशीन चलेगा तो यहीं से ये ए, क्या करेगा, हवा लेगा ना, तो हवा ज़्यादा लेगा फिर छोड़ेगा, हवा ज़्यादा लेगा छोड़ेगा, हवा ज़्यादा लेगा, मतलब यहाँ से हवा आया यहाँ छोड़ा, तो ये बार बार चलता रहेगा, तो यहाँ पे गर्मी बढ़ेगा ना कि ठंडा आएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 141 देखते हैं। मैदान, मैदान, मैदान की अपेक्षा रेगिस्तान, रेगिस्तानों में ए, रातें अधिक ठंडी होती है, क्यों? क्योंकि इसका आंसर 141 का दीजिए, इसका आंसर ए हो जाएगा। जो रेत है जो पृथ्वी की अपेक्षा तेज, तेजी से ऊर्जा को विकल, विकिरित करती है, यानी कि ऊर्जा को वो जल्द ही ग्रहण भी करती है और जितना जल्दी वो ग्रहण करती है उतना जल्दी वो छोड़ भी देती है। ओके, तो वो कारण रात में वहाँ ठंड देखने को भी मिल जाता है। तो उसके बाद दिन में गर्मी। उसके बाद देखिए क्या है, हाँ देखिए 142, एक आयताकार, आयताकार बर्फ के टुकड़े को आधा हिस्सा सफेद कप, कपड़े से और दूसरे, दूसरे टुकड़े को लपेटा जाता है, दूसरा मतलब एक आधा हिस्सा है जो कि सफेद कपड़े से लपेटा जाता है और दूसरा आधा हिस्सा काले कपड़े से लपेटा जाता है। तो इस संदर्भ में निम्नलिखित में से कथन में से कौन सा सही होगा? तो 142 का आंसर बता, बताइए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर ए हो जाएगा। काले कपड़े, कपड़े से लपेटे गए हिस्से में बर्फ अधिक आसानी से पिघल, पिघलती है और व्हाइट वाले कम। क्यों? क्योंकि का जो अवशोषण, जो ऊर्जा, उष्मा का अवशोषण है ना, वो काला कपड़ा में जल्दी होता है। गर्मी के दिनों में आप एक काम कीजिएगा, एक दिन काला कपड़ा पहन के निकल जाइएगा और एक दिन व्हाइट व्हाइट शर्ट पहन के निकल जाइएगा, शर्ट। तो क्या है कि जब दोनों अगर मान लीजिए का, काला कपड़ा पहन के निकलते हैं उस दिन आपको गर्मी ज़्यादा लगेगा, लेकिन जिस दिन व्हाइट कपड़ा पहन के निकल जाइएगा, उजला कपड़ा पहन के निकल जाइएगा, उस दिन अपने आप को कंफर्ट जोन में फील कीजिएगा। क्यों? क्योंकि वो ऊर्जा का जो उष्मा का जो अवशोषण है वो व्हाइट वाला कम करता है। ओके, और ये ब्लैक वाला ज़्यादा, वो कारण है ब्लैक में जो बर्फ रखा गया है वो जल्दी पिघल गया। ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री क्या है, फोर्टी थ्री में देखते हैं एक पूर्ण, एक, एक, एक जो पूर्ण द्वितीय जो कृष्-, कृष्णिका है, जो अद्वितीय अभिलाक्षणिक विशेषता किस रूप में है, तो किस रूप में है इसका, तो फोर्टी थ्री का हो जाएगा सी, एक उच्चतम अवशोषक व एक उच्चतम विकिरण के कारण। ओके, तो ध्यान रखिएगा। फोर्टी फोर ऐसा क्वेश्चन नहीं आया है तो हम लोग नहीं देख लें, देखते हैं। उसके बाद देखिए फोर्टी क्या है? फोर्टी फाइव है। खिड़की के साम, सामग्री के लिए बाहर के ताप से बचने के लिए सर्वोत्तम सर्वोत्तम विकल्प क्या है? जो खिड़की का सामग्री के लिए, यानी कि मान लीजिए खिड़की का जो वस्तु है तो बाहर के तो जो टेम्परेचर है वो अंदर ना आए, तो इसके लिए विकल्प ए बी सी डी में से क्या है? तो 145 का आंसर क्या हो जाएगा? 145 का आंसर हो जाएगा डी। डी यानी कि दोहरा फलक कांच जिसके बीच वायु, यानी कि एक कांच यहाँ और एक कांच यहाँ, और ये बीच में वायु होना चाहिए ताकि बाहर का जो टेम्परेचर यहाँ से, अगर मान लीजिए ये घर है और यहाँ पे खिड़की दरवाजा खिड़की लगा हुआ है, तो यहाँ से जो टेम्परेचर आएगा वो यहाँ तक नहीं पहुँच पाएगा, क्योंकि लेयर बन गया, एक कांच ये हो गया, बीच में वायु है और फिर कांच है, तो ये कारण यहाँ यहाँ से यहाँ नहीं पहुँच पाता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा, ऐसे मतलब ऐसे जुगाड़ किया जाता है, ये सब जुगाड़ है और जुगाड़ हमेशा शशि का ही काम आएगा। ओके, तो ध्यान रखिएगा, जुगाड़ शशि का नहीं, जुगाड़ साइंस का ही काम आएगा। ओके, तो साइंस है इस सब के पीछे। उसके बाद देखिए फोर्टी सिक्स, कार्बन डाइऑक्साइड को जलने के कारण वातावरण वातावरण के तापमान में होने वाली वृद्धि को कहते हैं। तो क्या कहते हैं? 146 का क्या हो जाएगा? 146 का हो जाएगा ए, यानी कि ग्रीन हाउस प्रभाव। क्या बोलते हैं? ग्रीन हाउस प्रभाव बोलते हैं। चलिए 146 हो गया, 147 देखते हैं। धूप के समय कौन सा रंग का जो धूप छतरी के लिए कौन सा रंग सर्वोत्तम है? तो इसका एबीसीडी में बताइए कौन सा, देखिए और कौन सा बताइए सही है। तो इसका 147 का आंसर क्या हो जाएगा? 147 का आंसर आपका हो जाएगा डी, यानी कि ऊपर सफेद और अंदर काला। ऐसा छतरी लेके जाइएगा ना, धूप आपको मतलब गर्मी ज़्यादा नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि ऊपर सफ़ेद वो ऊर्जा को अवशोषित होने नहीं देगा, और नीचे काला, यानी कि नीचे काला इसलिए ताकि वो ऊर्जा को अधिक अवशोषित करता है, तो नीचे नीचे वाले जो एटमॉस्फेयर को जो टेम्परेचर है उसको मेंटेन करके रहे रखेगा। ओके, तो ध्यान रखिएगा। ओके, तो ऐसे ऐसे रहेगा। उसके बाद देखिए 148, 148 क्या है? रेफ्रिजरेटर में प्रयोग की जाने वाली गैस। तो 148 का आंसर क्या हो जाएगा? 148 का आंसर डी हो जाएगा। डी की प्रसारित करने के करने पर शीतलित होती है। क्या? प्रसारित कर, करने पर शीतलित होती है। उसके बाद सेल्सियस तापमान है, तो सेल्सियस तापमान क्या है? 149 का बताइए क्या होगा? इसका आंसर ए हो जाएगा। क्या होगा? एक सापेक्ष तापमान। सेल्सियस क्या है? एक सापेक्ष तापमान है। तो ये ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन डायरेक्ट पूछ लिए जाएंगे। उसके बाद देखिए 150, समान मोटाई के कपड़े को दो परतें उसके दोगुना मोटाई के ए, कपड़े की, की एक परत से अधिक उस उष्ण आवरण प्रदान, उष्ण आवरण प्रदान करती है, इसका क्या कारण है? क्वेश्चन समझिए। एक मान लीजिए इतना मोटा कोई कपड़ा है और इसी में से कोई दो कपड़ा इतना मोटा मोटा हम लोग डाल देते हैं, तो उसमें से क्या है कि जो गर्मी हमें इसमें ज़्यादा मिलती है इसके अपेक्षा, तो ये क्यों, तो यही इसका क्या कारण है ये पूछा है। तो ए बी सी डी में से कारण बताइए। तो 150 का आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। दोनों परत के बीच में संपुटित वायु का कारण है, यानी कि यहाँ पे तो कोई ये मोटा वाला है, यहाँ पे तो कोई वायु का लेयर नहीं बनेगा, लेकिन यहाँ पे दो सेम मोटाई वाले में क्या होगा कि यहाँ पे थोड़ा बहुत न थोड़ा बहुत वायु का लेयर बन जाएगा। वो कारण है कि यहाँ पे जो उष्ण का आवरण प्रदान अधिक हो जाता है। ओके, जैसे गर्मी ठंडा के दिन में आप दो मान लीजिए रजाई है, कंबल है, तो कंबल में आप क्या करते हैं, एक ही कंबल ओढ़े रहते हैं और मोटा कंबल रहता है तो उतना आपको मतलब ठंड थोड़ा बहुत लगते रहता है। लेकिन सेम मोटाई वाले में आप क्या करते हैं कि इतना मोटा वाला में आप क्या करते हैं, दो लेयर में कर लेते हैं तो आपको ठंड कम लगता है। ओके, तो ये यही कारण है कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, 150 का ये हो जाएगा। दोनों के परत के बीच में जो दो जब आ जाता है तो उसमें उसके बीच में क्या वायु आ जाता है, वो कारण। ओके, तो ध्यान रखिएगा, तो ये हो जाता है। उसके बाद 50 देखते हैं, 151 निम्नलिखित भौतिक राशि में से देखिए ये सब जो प्रीवियस ईयर है तो ये हम लोग यहीं तक रहने देते हैं। अब क्या करते हैं अगला देखते हैं जो कि दोलन एवं तरंगे से है। तो यहाँ से हम लोग जैसे हर एक हर एक टॉपिक को कवर करेंगे, ये नहीं है कि जो इसको छोड़ देना है उसको छोड़ देना है, ऐसा नहीं, एकदम आराम से पढ़ना है, सिलेक्शन लेना है तो सिलेक्शन पेशेंस आपको रखना पड़ेगा, क्योंकि patience is the key of success. Okay, तो विदाउट पेशेंस रखे आपको सक्सेस नहीं मिल सकता है। भले आप कोई भी एग्जाम, ये लेक्चर देखने के बाद कोई भी एग्जाम में जाइए, कोई भी एग्जाम देने जाइए, आप इजीली पूरा सही सही करके आइएगा। ओके, उसके बाद देखिए अब हम लोग नेक्स्ट यूनिट पे आते हैं, दोलन और तरंगे। तो यहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं, तो देखते हैं 153 सरल लोलक की आवर्तकाल निर्भर करती है, तो किस पे निर्भर 153 का क्या हो जाएगा, बी, लंबाई पे। अब कैसे, तो अगला क्वेश्चन में दिया है सरल लोलक की आवर्तकाल का सूत्र क्या है, एबीसीडी में बताइए क्या है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा 154 का सी, यानी कि टी इजकल टू आवर्तकाल का आवर्तकाल यानी कि T is equal to two pi into under root L divided by G. तो यहाँ देखिए ये टी है जो डायरेक्ट एल से ही लंबाई से ही है ना, जी तो कांस्टेंट, टू पाई भी कांस्टेंट है, एल यानी कि सीधा किस पे निर्भर है, लंबाई पे निर्भर है। तो क्वेश्चन नंबर जो 53 है 153 वो डायरेक्ट 154 से संबंधित है। ओके, तो इसलिए ना बोलते हैं कि हर एक टॉपिक कवर करेंगे, एकदम झमाझम तरीके से देखेंगे। चलिए देखते हैं 155, 155 क्या है, यदि सरल लोलक की आयाम एक चौथाई कर दिया जाए तो इसका आवर्तकाल कितना रह जाएगा, तो 155 का क्या हो जाएगा, डी, यानी कि अपरिवर्तित रहेगा। जो सरल लोलक का आयाम एक चौथाई कर दिया जाए, कितना भी कुछ भी कर दो तो इसका आवर्तकाल क्या रहेगा, अपरिवर्तित रहेगा, 155 का डी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग 156।
156 में क्या बोला है, यदि इस स्प्रिंग यदि स्प्रिंग से लटका हुआ एक पिंड ऊपर नीचे गति करे तो उसका त्वरण शून्य, त्वरण शून्य होगा। कब होगा? तो बताइए 156 का आंसर क्या हो जाएगा? बी, यानी कि मध्य बिंदु पर। यानी कि ये यहाँ पे अगर मान लीजिए ये ऐसे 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 करता है तो इसका जो तो, त्वरण है वो शून्य कब मध्य बिंदु पर ही होगा ना, यहीं पे होगा, तो यहाँ पे होगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर 156 का बी हो जाएगा। 57 देखते हैं, यदि सरल लोलक लोलक की लंबाई प्रारंभिक लो, लोलक की लंबाई प्रारंभिक लंबाई की चार गुनी हो जाए तो नया अपवर्तनांक प्रारंभिक अपवर्तनांक से क्या हो जाएगा? तो 157 का क्या होगा? बी होगा, दोगुना हो जाएगा। अगर ये चार गुना होता है तो उससे वो आधा होगा, यानी कि दोगुना हो जाएगा। ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए, एक जब एक द्रव्यमान सरल आवर्त गति करता है, एक द्रव्यमान है जो कि सरल आवर्त गति करता है, तो दो राशियों का अनुपात नियत रहता है। जो राशि का अनुपात है इनमें से एक विस्थापन है तो दूसरा क्या होगा, यानी कि दो द्रव्यमान सरल आवर्त पर गति करता है। क्या? सरल आवर्त पर गति करता है तो दो राशियों का अनुपात नियत रहता है, जिसमें से एक विस्थापन है तो दूसरा क्या होगा। जो थ्योरी क्लास में अगर थ्योरी क्लास पढ़े होंगे इसमें तो पता ही होगा आपको। 158 का क्या हो जाएगा आंसर बताइए, तो इसका आंसर बी हो जाएगा, त्वरण। त्वरण और विस्थापन है जो कि नियत रहता है, त्वरण और विस्थापन। ओके, उसके बाद देखिए 159 देखते हैं, यदि एक सरल लोलक एक ऐसे स्थान पर ले जाए जहां जी का मान 2% कम हो जाता है तब आप आवर्त काल क्या होगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर 1% अधिक, यानी कि देख 2% ये कम होगा तो इससे 1% अधिक हो जाएगा अगर जी के मान में 2%। ओके, तो ध्यान रखिएगा ये कैसे होगा क्या होगा, ये क्वेश्चन आपसे नहीं पूछेगा क्योंकि इसको निकालने में थोड़ा कैलकुलेशन वाला पार्ट है, ज़्यादा टाइम लग जाता है, तो ऐसा क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा जाएगा। सेम ये 160 वाला भी क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, लेकिन 161 है, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन देखने को बनेगा। तो 161 का क्या हो जाएगा आंसर, बी हो जाएगा। बी आप देखते हैं, जैसे देखिए ए का दो यानी कि तोप से छोड़ा गया गोला, तोप से छोड़ा गया ए का दो यानी कि प्रक्षेप गति होता है, जो पद ए, तोप से जो छोड़ा गया गोला रहता है वो प्रक्षेप गति रहता है। सीधी चलती हुई कार यानी कि त्रिज्यू रेखीय गति, यानी कि इसको लीनियर, लीनियर स्पीड भी बोल सकते हैं। ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद मौत के कुएं का गति, सी का क्या हो जाएगा फोर, वृत्तीय गति। मौत का कुआं में क्या है कि गाड़ी चक्कर गो, गो, गोल गोल लगाता है, तो इसलिए ये वृत्तीय गति हो गया। घड़ी के घंटे की सुई की गति, घड़ी के घंटे, घड़ी ये मान लीजिए ये है, तो इस घंटे जो नीचे लगा रहता है डोलन वाला, तो ये ऐसे ऐसे दोलन ही करता है ना, इसको हम लोग डोलनी गति बोलते हैं। तो इसका आंसर ये सी हो जाएगा, देख लीजिएगा एक चरण में। ओके, तो उसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर 62, 62 क्या है? सरल आवर्त गति कर रहे कण पर कार्यशील बल, तो ए बी सी डी में बताइए क्या होगा, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। विस्थापन के अनुक्रमानुपाती होता है और माध्य स्थिति में निर्देशित होता है। क्या होता है? जो सरल आवर्त गति कर रहे कण पर कार्यशील बल है जो कि विस्थापन के अनुक्रमानुपाती होता है और मध्य स्थिति की ओर निर्देशित होता है। ओके, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखते हैं ये भी क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा जाएगा क्योंकि ये यहाँ ये क्वेश्चन यूपीएससी लेवल में पूछे जाते हैं। जो एग्जाम ग्रेजुएशन पे पूछा जाता है, जो हार्ड लेवल का, हाई लेवल का एग्जाम में होता है ग्रुप बी और ग्रुप ए में। ओके, तो वहाँ पे पूछे जाते हैं। उसके बाद गैस में, गैस में उत्पन्न तरंगे होती है, तो ये पूछा जाएगा, इंपॉर्टेंट है, तो कौन सा होता है? तो इसका आंसर ये होगा अनुदैर्ध्य तरंग। कौन सा? अनुदैर्ध्य तरंग होता है। उसके बाद देखिए 165 सितार में उत्पन्न तरंगे होती है, तो 165 का क्या हो जाएगा? सी, यानी कि ए और बी दोनों, अनुदैर्ध्य भी अनुप्रस्थ भी। ओके, उसके बाद 166 देखते हैं, पत्थरों में ध्वनि किस रूप से गति करती है? तो किस रूप से गति करती है एबीसीडी में बताइए, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। अनुदैर्ध्य और अनुप्रस्थ प्रत्यास्थ तरंगे दोनों तरह की गति करती है। ओके, तो ध्यान रखिएगा इसका आंसर सी होगा। ये सब क्वेश्चन डायरेक्ट, ये जो तीनों क्वेश्चन है ना पूछे ही जाएंगे, लिख लीजिए। ओके, तो ध्यान से देख, देख लीजिएगा। ये सब जो हमारे ई बुक ले चुके हैं ना उनमें पहले से ही है, तो आप भी ई बुक ले लीजिए और क्या क्या करना है ये सब रिवीजन करते हुए निकलना है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं 176, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से किस एक के द्वारा बहुत पुराने लिखित पदार्थ को जो सरलता से पठनीय न हो पढ़ा जा सकता है? तो ए बी सी डी में बताइए, I R infrared, infrared ray है उसको I R किरण बोलते हैं। ओके, इसको जो है वो सरलता से पठनीय न और न ही पढ़ा, पढ़ा जा सकता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा इसका आई, I R, बाद बाकी तीनों है उसको पढ़ा जा सकता है। उसके बाद देखिए वन, वन सिक्सटी एट, निम्नलिखित में से किस एक की अधिकता आवृत्ति है? तो किसकी है? तो बताइए इस 168 का क्या हो जाएगा? ए, कास्मिक किरण का, कास्मिक किरण का है जो कि अधिकतम आवृत्ति के होते हैं। ओके, उसके बाद 169, निम्नलिखित विद्युत चुंबकीय तरंग में से सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य किसकी होती है? तो किसकी होती है? तो 169 का आंसर क्या हो जाएगा? 169 का हो जाएगा ए, यानी कि अवरक्त किरण की। क्या? अवरक्त किरण की, अवरक्त किरण यानी कि I R किरण जो बताए थे ना, यहाँ पे I R किरण की जो है वो ए, सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य होती है। उसके बाद ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। ये भी देखिए ये एक चरण देख लीजिए, एक, एक बार ये देख लेना जरूरी है क्योंकि यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। सुमेलित कीजिए वाले 171, 171 बोले तो देखिए गामा किरणें, गामा किरणें यानी कि इधर, इधर जो वैज्ञानिक की सर्च किए थे, रिसर्च किए थे, उनका नाम है। तो गामा किरणें एक, इसका आंसर हो जाएगा 171 का ए हो जाएगा, तो ए का 2 यानी कि वैकुलर। उसके बाद दृश्य विकिरण, दृश्य के बी का 1 यानी कि दृश्य न्यूटन ही है। उसके बाद रेडियो तरंग, तो रेडियो तरंग सी का 4 यानी कि कौन होगा, मार्कोनी। उसके बाद परावैंगनी, परावैंगनी रिटर। ओके, तो ध्यान रखिएगा ये आ-, आता है। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर कौन सा है, 172। माइक्रोफोन एक यंत्र है जिसमें क्या होगा, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। ध्वनि तरंग को वैद्युत ऊर्जा में बदला जाता है। क्या, ध्वनि तरंग को वैद्युत, वैद्युत ऊर्जा में माइक्रोफोन क्या किया जाता है, ध्वनि तरंग को वैद्युत ऊर्जा में बदला जाता है। उसका वन, 173 नहीं आएगा क्योंकि ऐसा क्वेश्चन नहीं आता है। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है, तो कौन सा, कौन सा कथन सत्य है, 174 बताइए। तो 174 का आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। ध्वनि निर्वात में वायु के सापेक्ष तेजी से गति, ध्वनि निर्वात में वायु के साप-, अपेक्षा तेजी से, ध्वनि है ना जो निर्वात में वायु के अपेक्षा तेजी से गति करता है, जो सब, सब जानते हैं, बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं, जो ध्वनि का जो है वो निर्वात में वायु की अपेक्षा तेजी से गति करती है। उसके बाद देखिए पराश्रव्य, परास, पराश्रव्य तरंग वे तरंगे होती है, तो एबीसीडी में बताइए क्या है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी, जिन्हें मनुष्य सुन नहीं सकता। क्या, जिन्हें मनुष्य सुन नहीं सकता है। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर पराश्रव्य तरंग, जैसे पराश्रव्य तरंग वैसा तरंग है जिन्हें मनुष्य सुन नहीं सकता, तो इसका आंसर 175 का बी हो जाएगा। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 76 जो कि पूछा नहीं जाएगा, तो हम लोग अब कहाँ आते हैं 77, वो भी नहीं पूछा जाएगा, लेकिन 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 178 ये देख लीजिए, यहाँ से क्वेश्चन मतलब अच्छा है। निम्नलिखित कथन पे विचार कीजिए। 20 एच जेड जिसको हर्ज, हर्ज बोलते हैं, हर्ज बोलते हैं, ओके, 20 हर्ज से लेके 20,000 हर्ज के बीच में आवृत्ति वाली तरंग अपश्रव्य तरंग कहते हैं। उसके बाद क्या है, उसके बाद क्या है, ए, अपश्रव्य तरंगे ये तरंगे इमारतों को क्षतिग्रस्त कर देती है, तो इसका आंसर डी होगा। ये भी आपसे नहीं पूछा जाएगा तो इसको भी हम लोग छोड़ के ही चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। उसके बाद देखिए सुमेलित कीजिए, तो सुमेलित करना ये जो है ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पूछा जाएगा। तो इसका आंसर 179 का आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। ए यानी कि ए का, ए का थ्री, ए का थ्री, ए का थ्री बोले तो क्या है, ए का श्रव्य तरंग, श्रव्य तरंग ए का थ्री यानी कि 20 एच जे से 20,000 एच जे तक ये श्रव्य तरंग है जो कि अपन लोग सुन सकते हैं। उसके बाद अश्रव्य तरंग, अश्रव्य बी का क्या है, बी का क्या है, देखिए बी का है जो कि बी का फोर है, बी का फोर है यानी कि बी का फोर बोले तो देखिए अश्रव्य तरंग ten to the power twenty H Z से ten to the power four H Z, ये भी हम लोग नहीं सुन सकते हैं। पराश्रव्य तरंग, परास थ्री का कितना है, थ्री का कितना है, थ्री का वन है, तो सी का वन है, सी का वन बोले तो, सी का वन बोले तो बीस एच जेड से अधिक, बीस एच से ये पराश्रव्य को भी हम लोग नहीं सुन, कुछ को सुन सकते हैं लेकिन बहुत को नहीं सुन सकते, क्योंकि बीस एच जेड से अधिक हम लोग नहीं ना सुन सकते, केवल बीस एच, बीस एच जेड से बीस हजार तक ही हम लोग सुन सकते हैं। उसके बाद विद्युत चुंबकीय तरंग, तो ये विद्युत चुंबकीय तरंग इसका बी हो जाएगा कि बीस एच जेड से कम होता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए फिर अगला क्वेश्चन आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, ये देखिए न्यूमेरिकल है, ये नहीं पूछा जाएगा। अब हम लोग एट्टी वन में आ, वन एट्टी वन में आते हैं, तो वन एट्टी वन देखते हैं। देखिए ध्वनि तरंगे का वेग अधिकतम होता है, तो अधिकतम होता है, इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर सी होगा, स्टील में होता है। फिर वन एट्टी टू जो कि नहीं पूछा जाएगा। उसके और वन एट्टी थ्री देखते हैं। ध्वनि वेग सामान्यतः गैस के तुलना में ठोस अधिक होता है, क्योंकि गैसों के तुलना में ए बी सी डी में बताइए क्या होगा, तो इसका हो जाएगा क्या होगा, बी, यानी कि ठोसों का घनत्व अधिक तथा प्रत्यास्था प्रत्यास्थता तथा और भी अधिक होता है, यानी कि इसमें घनत्व होता है ना, डेंसिटी, डेंसिटी बोले तो मास अपॉन में वॉल्यूम, ये अधिक होता है। ओके, ये कारण है कि जो ठोस का जो ये ध्वनि का वेग सामान्यतः ठोस में अधिक होती है गैस की तुलना में, और गैस में क्या है कि वहाँ पे डेंसिटी कम होता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा ये सब चीज़। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, 84, औरतें, औरतों की आवाज़ व्यक्तियों की अपेक्षा पतली होती है, यानी कि महिला की आवाज़ पुरुषों की आवाज़ से पतली होती है। क्यों? तो वन एटी फोर का क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए, ऊंची आवृत्ति के कारण। ऊंची आवृत्ति के कारण क्या होता है, औरतों की आवाज़ जो पुरुष की आवाज़ से पतली होती है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसी ऑर्केस्ट्रा, ऑर्केस्ट्रा बोले जहाँ पे नाचा बजाया, नाचा गाना गाया जाता है, बजाया जाता है, में विभिन्न वाद्य यंत्रों से आने वाली ध्वनि को किस गुण के आधार पर विभेदित कर सकते हैं, तो 185 का क्या हो जाएगा, इसका आंसर सी हो जाएगा, गुणता के आधार पर। ओके, गुणता के आधार पर 185 का क्या हो जाएगा, 185 का सी हो जाएगा। डेसिबल इकाई है, तो डेसिबल इकाई है एबीसीडी बताइए, 186 का क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। ध्वनि प्रबलता की इकाई डेसिबल है। उसके बाद देखिए और क्या है, दिन के समय शांति क्षेत्र में ध्वनि, दिन के समय शांति क्षेत्र में ध्वनि का अनु अनु में स्तर निम्नलिखित में से कौन सा है, तो 187 का क्या हो जाएगा, 187 का बी हो जाएगा, 60 डेसिबल। उसके बाद देखिए ये भी, ये भी क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा क्योंकि ये यूपीएससी लेवल के पूछे जाते हैं। उसके बाद देखिए अब हम लोग 189 पे आते हैं।
रिएक्टर पैमाना प्रयुक्त होता है, तो 189 का आंसर क्या हो जाएगा? 189 का हो जाएगा आपका रिएक्टर पैमाना प्रयुक्त होता है, इसका आंसर हो जाएगा ए, भूकंप की तीव्रता नापने के लिए रिएक्टर पैमाना पे जब भूकंप आता है ना तो बोला जाता है इस रिएक्टर पैमाना पे इतना इतना पॉइंट इतना मेजर किया गया है, तो ये भूकंप मेजर करने के लिए किया जाता है। ओके, उसके बाद देखिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 190, भूकंप की आवृत्ति की तीव्रता नापी जाती है, तो किस में नापी जाती है? तो बताइए किस में नापी जाती है? तो 190 का आंसर क्या हो जाएगा? 190 इसका आंसर बी हो जाएगा, सिस्मोग्राफ द्वारा। किसके द्वारा? सिस्मोग्राफ द्वारा। तो ये ध्यान रखिएगा, सिस्मोग्राफ द्वारा इसकी तीव्रता नापी जाती है। उसके बाद भूकंप प्रघात जिसको बोलते हैं, तरंग कैसी होती है? तो ये कैसी तरंग होती है? 191 का सी, यानी कि सिस्मिक, जो सिस, सिस्मिक होती है। ओके, सिस्मिक तरंग होती है, तो ध्यान रखिएगा कैसी तरंग, सिस्मिक तरंग होती है। उसके बाद देखिए निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? तो कौन सा एबीसीडी पढ़िए और उसमें बताइए कौन सा सही नहीं है। तो 192 का बी हो जाए, सही नहीं है, ध्यान रखिएगा, हम बार बार बता दे रहे हैं कि वहां पे जाने के बाद ये इंपॉर्टेंट है, रखिएगा, सही है और सही नहीं है, क्योंकि ये कारण बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं ये करेक्ट और इनकरेक्ट में, और वहाँ पे गलती ठीक करके आ जाते हैं। तो वन ट्वेंटी, वन नाइन्टी टू का हो जाएगा बी। बीस एच जेड से कम आवृत्ति की ध्वनि तरंगे पराश्रव्य तरंग कहलाते हैं, ये गलत है क्योंकि इससे बीस एच से ज़्यादा ही पराश्रव्य कहलाती है और यहाँ कम, तो ये गलत है, बाद बाकी तीनों सही है। उसके बाद देखिए, देखिए और ये जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ये आपके ऊपर छोड़ते हैं, ये आपको करना है। फिर थोड़ा बहुत ही है, चार पाँच छः क्वेश्चन है तो, और ये सब हम लोग देखते हर एक टॉपिक कवर करते जा रहे हैं। बस आपको क्या करना है, जो छूटा हुआ है वो आपको देख के जाना है। अगर नहीं टाइम है तो कोई दिक्कत नहीं है, जितना बता रहे हैं वही खुशी खुशी देख के और एग्जाम खुशी खुशी देना है ताकि सही सही हो जाए। अब हम लोग क्या देखते हैं, प्रकाश। प्रकाश से पहले क्या, एक मिनट का फिर से छोटी सी ब्रेक, और उसके बाद हम लोग देखिए 200 तक पहुंच गए। अब 300 पुराना है ना, 100 क्वेश्चन और बचा है, तो 100 क्वेश्चन और बचा है तो एकदम खुशी खुशी देखना है। तो एक मिनट का हम लोग ब्रेक लेते हैं और फिर क्या करते हैं, एकदम नए सिरा से स्टार्ट करते हैं। तो चलिए ब्रेक स्टार्ट ना हो।
तो न्यू यूनिट हम लोग प्रकाश से स्टार्ट करते हैं। तो प्रकाश में 201 से क्वेश्चन नंबर है, तो यहाँ से हम लोग देखते हैं। तो चलिए जो स्टार्ट है, ए, 201 क्वेश्चन है वो क्या है देखते हैं। गाड़ियों के पीछे देखने के लिए प्रयुक्त दर्पण है। गाड़ी के जो पीछे का हिस्सा रहता है वो देखने के लिए बचपन से ही पढ़ते आए हैं, नाइन्थ क्लास में भी पढ़े हैं, टेंथ क्लास में भी, टेंथ क्लास में पढ़ना था वहाँ भी पढ़े हैं, सेवेंथ क्लास में भी पढ़े हैं। तो वही यहाँ पे पूछा है कि क्वेश्चन नंबर कितना 201 है। तो 201 में ये पूछा है कि बताइए कि ये गाड़ी के पीछे कौन सा दर्पण देखने के लिए, तो इसका आंसर ए हो जाएगा, उत्तल दर्पण। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर दो सौ दो देखते हैं। पीछे की ओर स्थित वाहनों को स्थिति जानने के लिए स्वचालित वाहनों का इस्तेमाल होने वाली दर्पण किस किसके बने होते हैं। सेम क्वेश्चन है, बस उसका लैंग्वेज घुमा दी दिया है, दे दिया है, घुमा दिया गया है। क्या? तो देखिए पीछे की ओर स्थिति यानी कि पीछे के हिस्सा को देखने के लिए जो दर्पण का इस्तेमाल करते हैं उसके वो कौन सा ए, किस दर्पण का बना होता है, तो किस दर्पण का, उत्तल, उत्तल दर्पण का। इसका आंसर सी हो जाएगा दो सौ दो सौ दो का, तो इसका भी आंसर सी हो जाएगा। तो दोनों क्वेश्चन सेम है, बस पूछने का जो नजरिया है वो अलग अलग है। उसके बाद देखिए फिर ये क्या है, तो ये न्यूमेरिकल है, नहीं आएगा, तो देखते हैं आगे बढ़ते हैं। फिर ये क्या है, ये भी कथन वाला है, ये भी नहीं आएगा, लेकिन लेकिन सुमेलित कीजिए, यहाँ से क्वेश्चन ऐसा तो नहीं आएगा लेकिन क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना रहती है, बनते हैं इस पे कई सारे क्वेश्चन बनते हैं। तो देखिए ए, ए दो सौ पाँच का आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। सुमेलित करके देखते हैं, जैसे ए, ए प्रकाश की तीव्रता, तो प्रकाश के तीव्रता कि, किससे संबंधित है, प्रकाश के आयाम से, यानी कि तीन से। उसके प्रकाश के रंग, तो प्रकाश के रंग किससे संबंधित है, प्रकाश के तीव्रता से। उसके बाद प्रकाश का वेग, वेग किससे संबंधित है, तो ये माध्यम के अपवर्तनांक पर, तो इसका आंसर दो हो जाएगा सी का। डी प्रकाश का संचरण, यानी कि ये प्रकाश का संचरण माध्यम के गुणों पर है, माध्यम के गुणों पर, यानी कि डी का ए हो जाएगा। ओके, तो ध्यान रखिएगा ये सब क्वेश्चन डायरेक्ट पूछ लिए जाते हैं, तो ये एक बार रिकॉल फिर से कर लीजिए। उसके बाद देखिए दो से छः, दो से छः के क्या है, यदि कांच की छड़ को समान अवर्तनांक के द्रव में डुबो दिया जाता है तो क्या होता है, दो सौ छः का बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा। तो इसका दो सौ छः का आंसर क्या हो जाएगा? बी, अदृश्य हो जाती है। जो कांच का जो छड़ है अगर समान अपवर्तनांक के द्रव्य में डुबा दिया, दिया जाता है तो अदृश्य हो जाती है। तो दो सौ छः का क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन न्यूमेरिकल है, ये नहीं पूछा जाएगा, लेकिन ये दो सौ आठ पूछा जाएगा। क्या है? जलाशय में डूबा हुआ किसी सिक्का ऊपर ऊपर से देखने पर उठा हुआ प्रतीत होता है, ऐसा किस कारण से होता है? तो किस कारण से होता है? साइंस का क्लास भी कराए थे तो उसमें बताए थे। तो दो सौ आठ का आंसर क्या हो जाएगा? डी, प्रकाश के अपव-, अपवर्तन के कारण। किसके कारण? प्रकाश के अपवर्तन के कारण। फिर ये कर, ये, ये, ये ऐसा क्वेश्चन नहीं आएगा तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर दो सौ दस, ये भी नहीं आएगा। देखिए हाँ, लेकिन दो सौ ग्यारह तो आएगा। क्या है दो सौ ग्यारह? तो देखते हैं। देखिए जो मृग मृचिका है होती है, तो क्या एबीसीडी में बताइए क्या होगी? तो इसका आंसर बी हो जाएगा, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। किसके कारण? पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। उसके बाद दो सौ बारह देखते हैं क्या है। इंद्रधनुष बनने का कारण है, तो इंद्रधनुष बनने का क्या कारण है दो सौ बारह बताइए। तो इसका आंसर डी हो जाएगा, प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन व विक्षेपण के कारण होता है जो इंद्रधनुष बनता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है, क्वेश्चन नंबर दो सौ तेरह, प्रकाशिक तंतु का द, द, दक्षतापूर्वक कार्य करना निम्नलिखित में से ए, किस एक पर आधारित है? तो किस एक पर आधारित है? तो दो सौ तेरह का बताइए आंसर क्या हो जाएगा? आंसर डी हो जाएगा, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण आधारित है। ओके, तो ध्यान रखिएगा, प्रकाशीय तंतु का दक्षतापूर्वक कार्य करना किसके कारण? पूर्ण, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। उसके बाद देखिए दो सौ तेरह हो गया। उसके बाद दो सौ चौदह जो कि नहीं पूछा जाएगा, लेकिन दो सौ चौदह भी नहीं, दो सौ पंद्रह भी नहीं, ऐसा क्वेश्चन नहीं देखेगा, लेकिन दो सौ सोलह इस तरह के क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा। तो देखते हैं, प्रकाशीय तंतु मुख्यतः किस लिए प्रयोग लाए जाते हैं? तो किस तरह, किस लिए प्रयोग लाए जाते हैं? तो इसका आंसर ए हो जाएगा, संचार के लिए। जो प्रकाशीय तंतु है वो संचार, जैसे संचार एक माध्यम से दूसरे एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाना है तो वहाँ पे प्रकाशीय तंतु का प्रयोग किया जाता है। ओके, इस पे एक स्पेशल वीडियो लाएंगे, इस, इसके बारे में डिटेल में आधा घंटा में आपको समझा दिया जाएगा, कभी नहीं भूल पाइएगा। ओके, तो और जो जो क्वेश्चन बनेगा, लेकिन अभी ये समझ लीजिए संचार के लिए किसके प्रकाशीय तंतु का मुख्यतः प्रयोग किया जाता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा ये सब। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर दो सौ सत्रह, दो सौ सत्रह क्या है? तो दो सौ सत्रह है कि निम्न में से कौन सी, निम्न में से कौन सी घटना प्रकाश के परावर्तन की घटना पर आधारित नहीं है? जो प्रकाश के परावर्तन के एबीसीडी में बताइए, तारों का टिमटिमाना, मृग, मृग मृत्तिका, इंद्रधनुष और लाल रंग का व्यस्थापन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दो सौ सत्रह का बताइए, डी। ये तीनों तो प्रकाश के परावर्तन के कारण ही होता है, लेकिन लाल रंग का व्यस्थापन ये इसके कारण नहीं होता है, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। ये अलग है तो इसलिए इसका आंसर डी हो जाएगा। चलिए दो सौ अठारह ये भी नहीं, क्योंकि ये इस तरह के क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं, लेकिन लेकिन दो सौ उन्नीस एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछे पूछे जाते हैं। तो देखते हैं आंखों के भीतर प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा नियंत्रित होती है, तो कैसे होती है? दो सौ उन्नीस का बताइए आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर बी हो जाएगा, लेंस द्वारा। क्या क्या द्वारा? लेंस द्वारा। किसके? आंखों के भीतर प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा नियंत्रित होती है लेंस द्वारा। ओके, तो ध्यान रखिएगा ये सब चीज। उसके बाद देखिए ये न्यूमेरिकल है तो ये भी नहीं पूछा जाएगा, हम लोग आगे बढ़ते हैं। ये इंपॉर्टेंट है, आंखों के भीतर प्रवेश करने वाले प्रकाश को नियंत्रित कौन करता है? तो याद रखिएगा ये इसको साधारण में नहीं लेना है, बी लेंस द्वारा किया जाता है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, दो सौ इक्कीस एकदम इंपॉर्टेंट है, पूछा जाएगा। देखिए एक उत्तल लेंस के सामने एक वस्तु कहाँ रखी जाए ताकि इसका वास्तविक उल्टा तथा समान आकार प्रतिबिंब बने? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर दो सौ इक्कीस का क्या हो जाएगा बताइए? तो दो सौ इक्कीस का आंसर हो जाएगा सी, यानी कि लेंस के दूसरे फोकस, फोकस पर, यानी कि लेंस के अगर दूसरे फोकस पे रखते हैं ना, तो जो उत्तल लेंस के सामने अगर वस्तु के दूसरे फोकस पे रखते हैं तो उसका जो प्रतिबिंब बनेगा वो वास्तविक उल्टा और समान आकार के बनेगा। ओके, तो ध्यान रखिएगा ये क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं डायरेक्ट। उसके बाद ये न्यूमेरिकल है, ये तो नहीं, अब ये पूछा जाएगा। ट्वेंटी थ्री क्या है? किसी उत्तल लेंस का फोकस अंतर, फो, लेंस का फोकस अंतर क्या है? उत्तल लेंस का फोकस अंतर क्या है, ये पूछ, ये आपसे जानना चाह रहा है। तो ट्वेंटी थ्री का क्या आंसर हो जाएगा? ट्वेंटी थ्री का बी हो जाएगा, यानी कि लाल रंग की अपेक्षा नीले रंग के लिए कम होना, यानी कि उत्तल लेंस का फोकस अंतर लाल रंग की अपेक्षा नीले रंग के लिए कम होता है, लाल रंग की अपेक्षा नीले रंग के कम होता है। जो लेंस के फोकस अंतर है वो लाल रंग की अपेक्षा नीले रंग के नीले, नीले रंग के लिए कम होता है। उसके बाद देखिए ट्वेंटी फोर देखते हैं, कुछ परिवहन वाहनों में उपस्थित अतिरिक्त पीली बत्तियां होती है, ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि, क्योंकि ए बी सी डी में बताइए क्यों किया जाता है। कुछ जो परिवहन कुछ रहता है उसमें पीली बत्तियां होती है, अतिरिक्त, अतिरिक्त पीली बत्तियां लगाई जाती है, और ये कहाँ पे लगाई जाती है ये भी बताइए, कैसा एरिया में लगाया जाता है। तो वन ट्वेंटी फोर का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर सी हो जाएगा। पीला प्रकाश कोहरे को बेधता है जिसके से सड़क साफ साफ दिखाई देती है, यानी कि ये जो लाइट है ये आपको ठंड के दिन में जब कुहासा लगाया जाता है, जहाँ जिस जिस एरिया में कुहासा लगाया जाता है वहाँ पे ये लाइट लगवाना ही पड़ता है, ताकि ये जो पीला लाइट है ये जो कोहरे को बेध के सड़क को साफ साफ दिखने में मदद करता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा इसका आंसर सी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाँ देखिए, देखिए दो सौ पच्चीस, आकाश का रंग नीला है क्योंकि, एबीसीडी में बताइए इसका आंसर क्या होगा। आकाश का रंग नीला है क्योंकि इसका आंसर बी, यानी कि धूल के कणों के कारण प्रकाश का प्रकीर्णन होता है। धूल के कणों के कारण प्रकाश का प्रकीर्णन होता है, वो कारण है जो आकाश का रंग नीला दिखाई देता है। एक और आपसे कोई पूछ दे आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है, तो धूल के कणों के कारण प्रकाश का प्रकीर्णन है, वो आकाश का रंग नीला दिखाई देता है। ओके, ध्यान रखिएगा। चंद्रमा के तल पर स्थित प्रेक्षक को आकाश का रंग प्रतीत होता है, देखिए चंद्रमा का तल पर स्थित प्रेक्षक को आकाश का रंग प्रतीत होता है। कैसा, जो चंद्रमा के तल पर स्थित जो प्रेक्षक है उसका आकाश का रंग कैसा, वहां से आकाश का रंग कैसा दिखाई देता है? तो इसका 26 का आंसर क्या हो जाएगा? डी, यानी कि काला दिखाई, वहां से क्या काला काला दिखाई देता है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं 27, 27 क्या है? निकलते हुए और छिपते हुए सूर्य का रंग लाल क्यों होता है? हमेशा ध्यान रखते हैं कि जब सूर्योदय होता है और सूर्यास्त होता है तो जो सूर्य का रंग है वो लाल दिखाई देता है, तो वो क्यों लाल दिखाई देता है, तो ये हम लोग जानते हैं। तो 27 का आंसर, 227 का आंसर डी हो जाएगा। कम तरंग दैर्ध्य के प्रकाश का प्रकीर्णन अधिक तरंग दैर्ध्य के प्रकाश के अपेक्षा अधिक होता है, वो कारण है कि इसका जो रंग है वो लाल दिखाई देता है। जो कम तरंग दैर्ध्य का प्रकाश का प्रकीर्णन है ना, वो जो क्योंकि सूर्य जब छिपता है तो उसमें क्या होता है, कम तरंग प्रकाश आता है, तो इसका तरंग दैर्ध्य क्या होता है, कम होता है, तो उसका जो तरंग दैर्ध्य है प्रकाश के, जो कम तरंग दैर्ध्य का प्रकाश का प्रकीर्णन है अधिक तरंग दैर्घ्य के प्रकाश की अपेक्षा अधिक होता है, वो कारण वो लाल दिखाई देता है। ओके, ऐसे पूरा मतलब सूर्य है जो पीला आग, मतलब आग के, आग के रंग में दिखाई देता है, लेकिन उस टाइम रेड हो जाता है, यही कारण होता है। ओके, उसके बाद देखिए दृश्य प्रकाश में सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य होती है। दृश्य प्रकाश, दृश्य प्रकाश जो बनता है उसमें सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य किसकी होती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा बी, यानी कि लाल रंग की। लाल रंग की है जो सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य आपको देखने को मिलेगा। ओके, दे, देखते हैं कि दृश्य प्रकाश में सबसे रेड कलर अलग से ही दिखाई देता है रेड। ओके, तो उसका तरंग दैर्ध्य अधिक होती है। उसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर, दृश्य प्रकाश में सबसे कम तरंग दैर्ध्य किसकी है? तो टू ट्वेंटी नाइन का आंसर क्या हो जाएगा? डी, बैंगनी रंग की। बैंगनी रंग की है जो कि सबसे तरंग दैर्ध्य कम दिखाई देता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा ये सब। निम्नलिखित में से थर्टी का, निम्नलिखित में से कौन से रंग रंगीन टीवी के रंगों में प्रयुक्त किए जाते हैं? रंगीन टीवी के रंगों में रंगीन टीवी रहता है, उसके रंगों में कौन सा रंग प्रयुक्त किए जाते हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी, लाल, हला, हरा और पीला, यानी कि रेड, ग्रीन और ए, ए, ये नीला, सॉरी पीला नहीं, देखिए लाल, हरा और नीला, ये तीन रंग आपसे वहां पे प्रयोग किए जाते हैं रंगीन टीवी में। ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए दूध सफेद दिखाई देता है क्योंकि थर्टी वन का क्या हो जाएगा? तो थर्टी वन का आंसर हो जाएगा डी, अप आपतित प्रकाश के परावर्तन के कारण। जो आपतित का प्रकाश होता है ना, वो परावर्तन के कारण क्या होता है, दूध है जो कि सफेद दिखाई देता है। ओके, तो रियल में दूध सफेद होता नहीं, लेकिन वो दूध हमें सफेद दिखाई देता है। किसके कारण?
पर आपतित प्रकाश के परावर्तन के कारण। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर thirty two, thirty two क्या है? जब एक तेल को पतली परत स्थित पानी के ऊपर फैला दी जाती है तो रंगों की पत्तियां दिखाई पड़ती है, इस घटना को क्या कहते हैं? तो इस घटना को क्या कहते हैं बताइए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर बी, यानी कि व्यति, व्यतिकरण। जब तेल के पतली परत पानी के ऊपर, यानी कि पानी के ऊपर जब तेल पड़ जाता है, ऊपर आ जाता है, तैरते रहता है ना, तो चमकीला दिखाई देता है, रंग पर पतिया दिखाई, मतलब एक अलग ही, जैसे बारिश के दिन में ये आपको अक्सर देखने को मिल जाता है। गाड़ी चलता है तो कहीं ना कहीं किसी ना किसी गाड़ी का जो टंकी है, जो तेल वाला टंकी, ऑयल वाला टंकी है, वो लीकेज रहता है, गिरता है, तो वो व्यतिकरण के कारण ऊपर तैरता हुआ रंगीन दिखाई देता है। ओके, तो इसका आंसर बी होगा। उसके बाद थर्टी थ्री देखते हैं, श्याम पथ काला दिखाई देता है क्योंकि, क्यों दिखाई देता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर बी हो जाएगा। किसी रंग ए, किसी रंग का परावर्तन नहीं करता है। जो श्याम पथ काला इसलिए दिखाई देता है क्योंकि कोई भी रंग का ये परावर्तन नहीं करता है। ओके, वो कारण ये काला ही प्रतीत होता है, हुआ दिखाई देता है। उसके बाद हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए थर्टी फोर, थर्टी फोर के जैसे जैसे सूर्य का प्रकाश वायुमंडल से गुजरता है, सूर्य के किरणें वायुमंडल में उपस्थित सूक्ष्म धूल के कणों, पराग, कज्जल और दूसरे सूक्ष्म कणिकीय पदार्थ द्वारा परिक्रमण होती है। तदापि, तदापि हमें ऊपर देखने के माध्यम से आकाश नीला दिखाई देता है, इसका क्या कारण है? अभी थोड़ा देर पहले क्वेश्चन देखे थे, तो एबीसीडी में बताइए इसका क्या कारण होगा। तो इसका आंसर ए होगा, नीला प्रकाश सबसे अधिक परिकिरणित होती है, वो कारण है जो आकाश नीला दिखाई जाते हैं। यानी कि जो नीला प्रकाश है ना, उसका टूटने का जो क्षमता रहता है, ये नीला प्रकाश आया, ये जल्द ही विखंडित हो जाता है, वो कारण हमें आकाश क्या है, और ये किसके कारण होता है? धूल के कण, पराग, कज्जल और दूसरे सूक्ष्म कणिकाएं, जो भी छोटा छोटे जो सूक्ष्म कणिकाएं रहता है, वो कारण क्या है, नीला जो प्रकाश आता है तो वो प्रकाश इजीली टूट जाते हैं, तुरंत टूट जाते हैं। तो जो विखंडित होगा वही दिखेगा ना। पानी का, पानी का गुब्बारा लाइएगा, पानी के गुब्बारा में रेड, ग्रीन और ये ए, लाल, नील, नीला और हरा, तीनों का गुब्बारा अगर फेंकिएगा तो फूटने का चांस नीला रहेगा, तो नीला ही कलर दिखाई देगा ना। तो सेम चीज यहाँ पे है। ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। Question number thirty six, thirty six क्या है? कोहरे में देख, कोहरे में देखना कठिन क्यों हो जाता है? तो कोहरे में देखना कठिन क्यों हो जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा थर्टी सिक्स का बताइए, इसका आंसर बी हो जाएगा। कोहरे की बूंदों में से प्रकाश की किरणें प्रकीर्णित हो, हो जाती है, ये कारण है जो इस प्रकाश का किरणें क्या है जो प्रकीर्णित हो जाते हैं, प्रकीर्णित हो जाते हैं, वो कारण हम लोग दिखा देख नहीं पाते हैं। ओके, अरे हम लोग के प्रकाश के कारण ही ना देख पाते हैं। सूर्योदय से अगर सूर्यास्त के बाद रात हो जाता है, अंधेरा में कुछ नहीं ना दिखाई देता है क्योंकि प्रकाश ही नहीं रहता है। और जैसे ही सूर्योदय हो-, होता है प्रकाश आ जाता है, यानी कि सब कुछ दिखने लगता है। तो सारा प्रकाश का खेल है, प्रकाश अगर इधर उधर हुआ तो हम नहीं देख पाएंगे, तो यही सेम चीज़ है। उसके बाद थर्टी सेवन, ये तो क्वेश्चन पूछेगा नहीं, लेकिन थर्टी एट ये तो पूछे जाएंगे। लाल के प्रकाश किरण पुंज का प्रयोग करते हुए एक विभवांतर चित्र प्राप्त किया जाता है। यदि लाल प्रकाश को नीले प्रकाश में प्रतिस्थापित किया जाता है तो परिणाम में कौन सा ए, कौन सा एक परिणाम आएगा? तो क्या आएगा इसमें? क्या है कि बैंड लुप्त हो जाएगा, जो बैंड रहेगा वो लुप्त हो जाएगा, दोनों का मिश्रण होगा, वो कारण बैंड है जो कि लुप्त हो जाएगा, यानी कि 138 हो जाएगा। तो 138 का आंसर ए हो जाएगा। ओके, तो ध्यान रखिएगा ये चीज़। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए थर्टी नाइन, हम दूर स्थित वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख सकते हैं क्योंकि, तो 139 का आंसर क्या हो जाएगा? बी। तो इसका आंसर प्रकाश की किरण अवशोषित होती है और फैल जाती है। ये कारण है कि जब हम प्रकाश जो अवशोषित होती है और फैल जाती है, वो कारण है जो वस्तुओं को स्पष्ट, जो दूर रखी वस्तु रहता है उसको हम लोग स्पष्ट नहीं ना देखते हैं। तो क्यों नहीं देखते हैं? क्योंकि प्रकाश का जो किरण है वो अवशोषित होती है और फैल जाती है। तो कैमरा लाया जाता है, तो कैमरा क्यों देख लेता है, दूरबीन क्यों देख लेता है? दूरबीन में इसी यही काम किया जाता है, जो प्रकाश का किरण अवशोषित अवशोषित नहीं हो और फैले ना, इस पे वर्क किया जाता है, वो कारण हम लोग उससे देख लेते हैं। तो यही टेक्नोलॉजी है। ओके, तो ध्यान रखिएगा, साइंस पे ही मतलब उसको काम किया गया है। उसके बाद आँख का रेटिना पर बना प्रतिबिंब होता है, तो कैसा होता है? तो 140 का आंसर क्या हो जाएगा? बी। वास्तविक वास्तविक व उल्टा होता है। क्या होता है? वास्तविक व उल्टा होता है। ओके, तो ये देख लीजिएगा। उसके बाद 141 देखते हैं क्या है। 141 पेरिस्कोप किस सिद्धांत पर आधारित है? तो पेरिस्कोप किस सिद्धांत पर आधारित है एबीसीडी में बताइए। तो ये परावर्तन व अपवर्तन के आधार पर जो पेरिस्कोप होता है वो परावर्तन व अपवर्तन के आधार पर आधारित है। ओके, तो ये सब ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन भर भर के आया है, ऐसा क्वेश्चन आया है, आएगा और आता रहेगा। चलिए अगला सुमेलित कीजिए, देखना इंपॉर्टेंट है। वन फोर्टी टू है, तो फोर्टी टू में हम लोग देखते हैं, वन फोर्टी टू में सूची वन से सूची टू, सूक्ष्मदर्शी और दूरदर्शी, पेरिस्कोप और ग्रामोफोन है। तो ये सूक्ष्मदर्शी, इसका आंसर 142 का आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। डी कहाँ पे है? यहाँ पे देखिए डी है, डी हो जाएगा। ए का दो, ए का दो बिल्कुल सही। सूक्ष्मदर्शी किस किस लिए इस्तेमाल के? दूर की वस्तु, देखिए सूक्ष्म, इसका आंसर 142 है, 142 का आंसर हो जाएगा डी। तो डी यानी कि जो सूक्ष्मदर्शी क्यों इस्तेमाल करते हैं? दूर की वस्तुओं को देखने के लिए। जैसे दूरदर्शी दूर के वस्तु को इस्तेमाल करते हैं। दूर देखिए यहाँ पे थोड़ा छोटे कण को देखने के लिए सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग कर देते हैं, यानी कि ये इसका सूक्ष्मदर्शी का क्या हो जाएगा? दो हो जाएगा, है ना। ए का ए का दो, यानी कि छोटे कण को देखने के लिए हम छोटे कण सूक्ष्मदर्शी यंत्र का प्रयोग कहाँ करते हैं? जहाँ छोटे छोटे कण लैब में करते हैं। दूरदर्शी दूरबीन का प्रयोग कहाँ करते हैं? दूर की वस्तु, यानी कि बी का थ्री हो जाएगा, तो हो गया ना दूर के वस्तु को देखने के लिए। पेरिस्कोप, पेरिस्कोप बोले तो क्या है? तो पेरिस्कोप मतलब है कि सी का वन हो जाएगा। सी का वन बोले तो गहराई में स्थित व्यक्ति द्वारा व्यक्ति द्वारा सतह की स्थिति वस्तु को देखने के लिए, इसको हम लोग पेरिस्कोप बोलते हैं। और ये किसके कारण होता है? पेरिस्कोप यहाँ भी देखे थे, ये परावर्तन और अप, अपवर्तन पे निर्भर है, वही कारण हम लोग देख सकते हैं। यानी कि पेरिस्कोप ये बोले तो गहराई में स्थित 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 व्यक्तियों द्वारा सतह की स्थिति को वस्तु, जो सतह के पर स्थित वस्तुओं को है उसको देखने के लिए किया जाता है। ग्रामोफोन, ग्रामोफोन क्या है? तो ध्वनि जो इसका आंसर डी का फोर ही हो जाएगा, है ना, डी का क्या है? फोर ही है। ग्रामोफोन ध्वनि अथवा गाने सुनने के लिए, जो ग्रामोफोन है उसको हम लोग क्यों इस्तेमाल करते हैं? ध्वनि अथवा गाने सुनने के लिए। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? Question number forty three. Forty three क्या है? ये देखिए न्यूमेरिकल है, ये नहीं पूछा जाएगा। अब हम लोग ये फोर्टी फोर देखते हैं। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी आवर्धन क्षमता बढ़ाई जा सकती है, तो बढ़ाई जा सकती है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका वन फोर्टी फोर है, तो इसका आंसर हो जाएगा फोर्टी फोर का क्या हो जाएगा? डी। डी बोले तो दोनों लेंस कम फोकस दूरी प्रयुक्त करके, दोनों लेंस कम फोकस दूरी करके संयुक्त सूक्ष्मदर्शी आवर्धन क्षमता है वो बढ़ाई जाती है। कब? जब दोनों लेंस का जो फोकस दूरी, दूरी है वो प्रयुक्त करके, जो दोनों लेंस का जो फोकस दूरी वो कम प्रयुक्त करके हम लोग उसकी जो सूक्ष्म आवर्धन क्षमता है वो बढ़ा सकते हैं। उसके बाद देखिए forty five, two forty five, पार्थिव पार्थिव दूरदर्शी द्वारा बना अंतिम प्रतिबिंब होता है, तो कैसा होता है? तो 145 का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर ए हो जाएगा, यानी कि सीधा होता है। पा, जो पार्थिव दूरदर्शी द्वारा बना गया अंतिम प्रतिबिंब हमेशा सीधा होता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद ये क्वेश्चन है, तो ये सब देख लीजिएगा आप लोग। उसके बाद हम लोग अब नेक्स्ट यूनिट पर, और ये देखिए जो क्वेश्चन लाए हैं ना, हर एक टॉपिक से टच किया, ऐसा नहीं जे कोई भी टॉपिक छूटा हुआ नहीं है, हर एक टॉपिक से टच किया गया है, केवल आपको सही सही देखना है। अब जो अपना इम्पोर्टेंट है विद्युतिकी, इलेक्ट्रिसिटी, ये भी इम्पोर्टेंट यूनिट है, यहाँ से भी क्वेश्चन भर भर के आया है। तो चलिए इस यहाँ भी हम लोग यहाँ दो मिनट का ब्रेक ले लेते हैं। उसके बाद फिर क्या करेंगे, दो सौ सत्तावन से हम लोग तीन सौ सोलह क्वेश्चन तक देखना है ना, तीन सौ प्लस तीन सौ दस क्वेश्चन तक देखना है। ओके, तो अब हम यहाँ दो मिनट का ब्रेक लेते हैं, फिर स्टार्ट करते हैं। ओके, तो चलिए दो मिनट का ब्रेक है, सत्रह, चलिए दो मिनट का ब्रेक है।
चलिए तो अपना न्यू जो यूनिट है वो स्टार्ट करते हैं, जो कि विद्युतिकी है। तो इसको हम लोग क्वेश्चन इसका फर्स्ट देखते हैं और सुमेलित कीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यहाँ से क्वेश्चन बहुत सारे बनते हैं। ओके, तो इसलिए हम लोग इसको इम्पोर्टेंट मानते हैं। जैसे देखिए इसका ट्वेंटी टू फिफ्टी सेवन का आंसर क्या हो जाएगा, टू फिफ्टी सेवन का ए हो जाएगा। तो वो अनुसार हम लोग इसको देखते हैं। जैसे ए का क्या है, दो है, तो ए में पहले प्रश्न क्या है और इसे क्या, दो आवेशों के मध्य की जो दो आवेश है उसके मध्य में लगने वाले बल, तो दो आवेश के मध्य लगने वाले बल क्या, मतलब इधर आपको क्या दे दिया है, यूनिट, एसआई यूनिट दे दिया है। तो यहाँ पे क्या है, ए का हो जाएगा दो, यानी कि न्यूटन। बल जैसे ही बल आ गया तो बल, बल कहीं भी दिखे, फोर्स जहां भी दिखे आपको क्या कर देना है, न्यूटन। उसका एसआई यूनिट क्या हो जाएगा, न्यूटन। यानी कि यहाँ पे कथन दे दिया है सूची वन में और दूसरा में उसका एसआई यूनिट दे दिया है। उसके वैद्युत आवेश, वैद्युत आवेश का एसआई यूनिट क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर, इसका वैद्युत आवेश, आवेश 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 बोले तो कुलाम, तो इसका आंसर बी का फोर हो जाएगा। आवेश हमेशा कुलाम होता है, कुलाम इसका एसआई यूनिट। विद्युत, वैद्युत विभव, विभव यानी कि वोल्ट, तो इसका आंसर ए यानी कि वोल्ट हो जाएगा, ए हो जाएगा। वैद्युत धारिता, धारिता यानी कि फैराडे, तो ये हो गया, तो इसका आंसर ए हो गया वन फिफ्टी सेवन का। उसके बाद हम लोग अब देखते हैं वन फिफ्टी एट, तो वन फिफ्टी एट में देखते हैं क्या है, भारत, भारत में विद्युत प्रदाय लाइन में, प्रदाय लाइन में कौन सा प्रा, प्राचल, प्राचल अचर रखा जाता है, अचर मतलब कांस्टेंट रखा जाता है। तो कौन सा, ए में वोल्टेज, धारा, बी सी में आवृत्ति, डी में शक्ति, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। आज तक कभी सुने हैं इतना आवृत्ति का मतलब कर, ये आ रहा है, इतना आवृत्ति का, जैसे इतना वोल्टेज बढ़ा दिया जाता है, करंट धारा ब-, ब-, ए, जो करंट है वो बढ़ा दिया जाता है, शक्ति बढ़ा दिया जाता है जिसको पावर बोलते हैं, लेकिन कभी भी ये जो सॉरी देखिए कभी भी आवृत्ति सुने हैं जब बढ़ाया घटाया जाता है, नहीं, इसको कांस्टेंट रख के तब जो भारत, भारत इंडिया में अपना विद्युत का प्रचलन किया जाता है एक जगह से दूसरे जगह, वहाँ पे आवृत्ति को अचर यानी कि कांस्टेंट रख के किया जाता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा। 159, 159 क्या है, एसी प्रयुक्त नहीं होती, नहीं की जा सकती है। तो एबीसीडी में बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा डी, गैल्वेनोमीटर में एसी प्रयुक्त नहीं किया की जा सकती है, कहाँ, गैल्वेनोमीटर में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इस तरह के क्वेश्चन आपको 160 है जो कि नहीं पूछे जाएंगे। 161 देखते हैं, तो देखते देखिए क्या है इसमें, तांबा मुख्य रूप से विद्युत चालन के लिए प्रयोग किया जाता है, क्योंकि 161 का बताइए क्या हो जाएगा, आंसर डी हो जाएगा। इसकी विद्युत प्रतिरोधकता निम्न होती है, इसलिए जो विद्युत प्रतिरोधकता होती है, प्रतिरोधकता मतलब रुकावट उसमें कम आती है, सुचालक जो ज़्यादा होता है, कुचालक नहीं है, इसलिए न बोला जाता है कि जो तांबा का वायर यूज कीजिए। क्यों तांबा का वायर यूज करने के लिए बोला जाता है, इसलिए ताकि कि, ए, ताकि इसकी जो विद्युत का है जो चालन है जो सही से हो सके। तो इसका आंसर डी हो जाएगा। फिर देखिए वो 62, यानी कि 62 बोले तो ये न्यूमेरिकल है, नहीं पूछा जाएगा। 63 भी न्यूमेरिकल है, नहीं आएगा, तो हम लोग टाइम वेस्ट नहीं करते। 64 भी न्यूमेरिकल है, नहीं पूछा जाएगा, लेकिन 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 65, 65 तो है अपना थ्योरी, ये पूछा ही जाएगा। और न्यूमेरिकल भी एक दो आएंगे ना तो वो इजी लेवल जैसे बताए थे ना उस लेवल के आएंगे, इतना हार्ड लेवल के नहीं पूछे जाएंगे। तो 65 में देखते हैं, 65 में जब किसी विद्युत यंत्र से संबंध प्लग को बाहर खींच लिया जाता है, यानी कि विद्युत यंत्र से संबंध कोई प्लग है उसको बाहर जैसे फ्यूज वगैरह जो रहता है खींच लिया जाता है, तो प्रायः एक स्फुलिंग प्रेक्षिक होता है। यह यंत्र किस गुणधर्म से संबंधित है, तो किस गुणधर्म से संबंधित है, तो ये है जो 60, इसका आंसर क्या हो जाएगा बताइए, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, प्रतिरोधकता से संबंधित है। प्रतिरोध जो, जो ये जो स्फुलिंग होता है, पर, प्रेक्षित होता है, वो प्रतिरोधकता के कारण होता है। तो ये यंत्र है जो कोई प्रतिरोधकता से संबंधित है। उसके बाद देखिए अब हम लोग अगला क्वेश्चन पे आते हैं। 66 ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, तो अब हम लोग ए, क्या कर, लेकिन देख लीजिए 266 है। चालक की वैद्युत चालकता, चालकों की वैद्युत चालकता ताप बढ़ने से बढ़ती है, प्रतिरोध बढ़ने से घटती है। तो इसका ये बोला है जिनमें से कौन सा सत्य है, तो सिक्सटी, सिक्सटी सिक्स का आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। केवल दो, प्रतिरोध बढ़ने, बढ़ने से घटती है, जो चालक का वैद्युत चालकता है जो प्रतिरोध जैसे जैसे बढ़ेगी वो घटती है। जैसे प्रतिरोध बढ़ेगी तो वो प्रतिरोध बोले तो क्या, बीच में रुकावट, अगर आप कोई काम कर रहे हैं तो बीच में कोई रुकावट आएगा तो आपका जो एफिशिएंसी है वो कमेगा ना, तो सेम चीज यहाँ पे है। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 67 जो कि न्यूमेरिकल है, पूछा ही नहीं जाएगा, लेकिन यहाँ पे ये देखिए 68 ये पूछा जाएगा। ट्यूबलाइट किस सिद्धांत पे कार्य करता है? तो किस सिद्धांत, ट्यूबलाइट, ट्यूबलाइट जानते हैं जो आपके घर में अब तो एलईडी बल्ब आ गया है, लेकिन पहले एलईडी बल्ब से पहले लोग ट्यूबलाइट को ज़्यादा प्रेफर करते थे। क्यों? क्योंकि पढ़ने वगैरह में अच्छा जो उसका प्रकाश है, रोशनी है, वो सही आता था। तो वो किस सिद्धांत पे कार्य करता है ये पूछा है। तो 68 का देखते हैं, तो 68 का आंसर क्या हो जाएगा? 68 का डी हो जाएगा, यानी कि इलेक्ट्रॉन के गैस के विसर्जन पर। क्या? इलेक्ट्रॉन के गैस के विसर्जन पर कार्य करता है। किसके? इलेक्ट्रॉन के गैस के विसर्जन। ट्यूबलाइट का किस कार्य पर किस कार्य पर सिद्धांत पर कार्य करता है? इलेक्ट्रॉन के गैस के विसर्जन पर। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या है ये देखते हैं। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 69, सुरक्षा फ्यूज विद्युत उपकरण व परिपथों के लिए आवश्यक है क्योंकि, तो इसका आंसर बताइए 69 का आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर डी होगा। क्या होगा? डी होगा। यदि परिपथ में धारा का मान निश्चित मान से अधिक हो तो परिपथ में धारा प्रभाव बंद हो जाता है, यानी कि धारा का मान एक निश्चित मान से अधिक होता है ना, तो परिपथ में धारा का जो प्रभाव रहता है वो बंद हो जाता है। तो वही जो सुरक्षा फ्यूज है उपकरण में परिपथ किस आवश्यक है, क्योंकि अगर मान लीजिए फ्यूज नहीं लगाइएगा, कहीं पे शॉर्ट लग जाता है, जैसे आपके घर में फ्यूज क्यों लगाया जाता है, कहीं पे अगर भारी भरकम शॉर्ट यानी फॉल्ट आ रहा है कहीं पे, तो वो क्या है कि एक, एक ऐसा स्थान मान लीजिए यहाँ से यहाँ पे एक ऐसा स्थान दिया जाता है जहाँ कमजोर घर ही रहता है, जो कि वो शॉर्ट को ना संभाल पाए और फ्यूज यहाँ पे वो ये डिफ्यूज हो जाता है। फ्यूज क्या हो जाता है? उड़ जाता है, जिसको फ्यूज उड़ना बोलते हैं। तो फ्यूज उड़ जाता है क्यों? क्योंकि यहाँ पे ब्लास्टिंग हुआ है, यहाँ पर जो कुछ एक्टिविटी ऐसा हुआ है जिससे बड़ी घटना हो सकती है, इसलिए यहाँ पे फ्यूज दिया जाता है। ओके, तो वही है जब परिपथ, इसको क्या है, यह परिपथ में धारा का मान एक निश्चित मान से अधिक होता है जो परिपथ में धारा प्रवाह को बंद करता है। तो यहाँ पे अगर फॉल्ट हो गया तो ये बड़ी जो प्रभाव हो रहा है तो यहीं पे छोटा वाला बंद हो गया तो यहाँ से यहाँ जाएगा ही नहीं, तो वो दुर्घटना होने की संभावना कम हो जाती है। उसके बाद देखिए 170 देखते हैं क्या है, विद्युत विद्युत फिटिंग्स में एक तार को भू समर्पित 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 किया जाता है, इसका कारण है भू समर्पित यानी कि अर्थिंग, अर्थिंग जिसको बोलते हैं, अर्थिंग बोलते हैं ना। अब तो कम आप पहले अर्थिंग बहुत चलता था क्योंकि उतना टेक्नोलॉजी नहीं था, अब है जो टेक्नोलॉजी अर्थिंग जहाँ पे ट्रांसफार्मर दिया जाता है ना वहीं से प्राप्त कर लिया जाता है। ओके, तो वन सेवेंटी, वन सेवन इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर ए हो जाएगा, यानी कि यदि लघु पतन हो तो धारा भूमि से, भूमि में चली जाएगी, इसलिए ओके, तो ये ध्यान रखिएगा। तो इसका आंसर ये लघु पतन होता है तो धारा कहाँ, भूमि में चली जाती है, इसलिए अर्थिंग का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद एक साधारण ट्यूबलाइट में होता है, ट्यूबलाइट में क्या क्या होता है एबीसीडी में देखिए और बताइए क्या क्या होता है। तो इसका आंसर 71 का क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। डी बोले तो दो फिलामेंट होता है, प्रतिदीप्त प्रतिदीप्त पदार्थ तथा पारे की वाष्प, यानी कि ये पारे की वाष्प होता है। जैसे ट्यूबलाइट अगर कोई कारण से क्रॉस हो जाता था, टूट जाता था, तो वो नहीं ना जलता था। क्यों नहीं जलता था? क्योंकि उसमें पारे का वाष्प उसमें भरा जाता था, तो वो कारण वो नहीं जल पाता, जल जाता है। ओके, क्योंकि टूटा तो उसमें के जो वाष्प है वो निकल जाता था, तो फिर वो जलेगा कैसे? तो इसलिए दो फिलामेंट, प्रतिदीप्त पदार्थ और पारे का वाष्प होता है। तीन चीज इसमें जो साधारण ट्यूबलाइट है उसमें पाया जाता है। उसके बाद देखिए सेवेंटी टू, सेवेंटी टू क्या है? घरों में प्रयुक्त बल्बों के तंतु ऐसे तारों से बनाए जाते हैं जिनका क्या होता है एबीसीडी में बताइए। जो घरों में बल्ब का प्रयोग प्रयुक्त होता है तो तंतु ऐसे तारों से बनाए जाते हैं जिनका क्या होता है एबीसीडी में बताइए। इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर बी हो जाएगा। प्रतिरोध उच्च व गलनांक कम, यानी कि प्रतिरोध यानी कि सहने की क्षमता अधिक होनी चाहिए, प्रतिरोध ज़्यादा रहेगा तब ना वो सह पाएगा उस, क्योंकि देखिए जो पॉजिटिव और निगेटिव वायर आके मिलता है तो दोनों में बीच में प्रतिरोध लगा दीजिएगा तब ना ये सह पाएगा। दोनों को अगर मिला दीजिएगा तो क्या होगा, वही जो खून में गर्मी आ जाएगा, तो वही यहाँ ब्लास्ट हो जाएगा। तो इस बीच में प्रतिरोध अधिक होना चाहिए बीच वाले में। जैसे ये बल्ब है, ये बल्ब में ऐसे ऐसे लगा रहता है, जिसमें देखते हैं कि ऐसे ऐसे वायर लगा रहता है, ये उच्च प्रतिरोध की और गलनांक कम वाला रहता है ताकि गले ना और प्रतिरोध यानी कि रुकावट पैदा करे, तब ना एक पॉजिटिव आता है और एक निगेटिव आता है, दोनों मिलने के बाद रोशनी पैदा करता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा इस तरह का जुगाड़ है और ये साइंस का जुगाड़ है। ओके, तो इसका आंसर क्या होगा, टू सेवेंटी टू का क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, बी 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 बी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए विद्युत हीटर तंतु बना होता है, जो विद्युत हीटर का तंतु जो बना होता है किसका बना होता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर सी, सी नाइक्रोम का। हमेशा ये क्वेश्चन आया है, आएगा और आता रहेगा। किसका बना होता है, नाइक्रोम का बना होता है। ओके, 74 भी हो गया। अब हम लोग 75 देखते हैं। ओके, तो 75 में देखते हैं क्या है। देखिए 75 क्या है, तो क्या है, देखिए निम्न में से कौन सा सुमेलित है, तो कौन सा सुमेलित है 75, इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। जे एल बेयर्ड टेलीविजन, जो कि ये जे एल बेयर्ड है जो कि टेलीविजन का आविष्कार किए थे। ओके, बाद बाकी ये सब है जो कि गलत है। ओके, तो सुमेलित है यानी कि इसका आंसर डी हो जाएगा, जो कि जे एल बेयर्ड है जो जिन्होंने आविष्कार किया था टेलीविजन का। ओके, तो ध्यान रखिएगा। अब हम लोग अगला, अगला प्रश्न की ओर चलते हैं। तो अगला प्रश्न की ओर चलने से पहले हम आपको बता दें कि देखिए ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो देख लेते हैं।
टेप रिकॉर्डर देखिए 76 है, टेप रिकॉर्डर के टेप पर किसका लेप चढ़ा रहता है? तो किसका टेप रिकॉर्डर के टेप पर किसका लेप चढ़ा रहता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी, लौह चुंबकीय पाउडर का। किसका? लौह चुंबकीय पाउडर का चढ़ा रहता है। ओके, उसके बाद 77 देखते हैं। 77 क्या है? एक अस्थायी चुंबक प्रतिकर्षित करता है, एक अस्थायी चुंबक है जो प्रतिकर्षित करता है। तो 77 का क्या हो जाएगा बताइए, क्या होगा इसका आंसर? तो इसका आंसर सी हो जाएगा, प्रति प्रतिचुंबकीय पदार्थ को। एक जो अस्थायी चुंबक है जो प्रतिकर्षित करता है किसका? प्रतिचुंबकीय पदार्थ को। ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए अस्थायी चुंबक बनाए जा सकते हैं, तो कि, किससे बनाए जा सकते हैं? तो 78 का क्या हो जाएगा बताइए इसका आंसर? तो इसका आंसर ए हो जाएगा, कोबाल्ट से। किससे? कोबाल्ट से बनाए जा सकते हैं। ओके, उसके बाद देखिए इस तरह के क्वेश्चन आपसे नहीं पूछे जाएंगे। उसके बाद सुमेलित कीजिए, ये तो ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे, लेकिन ये एक क्वेश्चन बहुत सारे क्वेश्चन बना देते हैं। सुमेलित कीजिए, जैसे देखिए ए है चालक है, तो चालक किससे, चालक यानी कि सबसे ज़्यादा इसमें चालकता कहाँ पाया जाए? कुचालक, अर्धचालक, अस्थायी चुंबक है, तो इसमें सबसे ज़्यादा चालक सोना में। अब बोलिएगा सर एक बात बताइए ना, वायर जो आता है वो सोना का इस्तेमाल कीजिए ना, क्योंकि इसमें चालकता अधिक पाया जाएगा, जो इलेक्ट्रिसिटी है वो सही से आएगा। तो एक बात बताइए, सोना इतना महंगा है, इतना महंगा है जो रोज चोरी हो जाएगा, इसलिए क्या है उससे कम चालकता वाले तांबा, पीतल, तांबा का इस्तेमाल किया जाता है। ओके, तांबा अधिक चलता है तो तांबा और एल्युमिनियम ये वायर में लगाया जाता है। एल्युमिनियम भी जो वायर है वो एल्युमिनियम भी इस्तेमाल किया जाता है। ओके, तो एल्युमिनियम और तो सोना चालकता सबसे अधिक होगा, तो ये 180 का आंसर ए हो जाएगा, यानी कि ए का 4 हो गया। बी का क्या होगा? कुचालक। कुचालक कौन सा है? कुचालक इसमें सबसे ज़्यादा कौन सा है? तो ये यूरेका, यूरेका है जो कुचालक है, सॉरी ये बी का बी हो जाएगा, ये देखिए ऐसे, ए का क्या हो जाएगा? 4 हो जाएगा, बी का क्या होगा? यूरेका हो जाएगा। अर्धचालक जर्मेनियम, जो कि बहुत पढ़े हैं, कहाँ ट्वेल्थ में भी, टेन ट्वेल्थ में भी पढ़े हैं, ट्वेल्थ में पढ़ना था ना जर्मेनियम के बारे में, तो ये हो गया। अस्थायी चुंबक नरम लोहा, लोहा जो कि अस्थायी चुंबक, नरम लोहा को ही हम लोग अस्थायी चुंबक बोलते हैं। ओके, तो इसका आंसर 180 का आंसर क्या हो जाएगा? 180 का आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 81 है, इस तरह के क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं तो हम लोग आगे बढ़ जाते हैं। देखिए 82 है, 82 क्या है? ट्रांसफार्मर की क्रोड पतली क्रोड होती है, तो क्योंकि क्यों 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 होती है? 82 का आंसर बताइए। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, भावर ढराई कम होती है, हो जाती है वो कारण। जो ट्रांसफार्मर की कोड होती है पतली क्रोड होती है, क्योंकि पतली क्रोड होती है क्योंकि जो भंवर ढराई है वो कम हो जाती है। ओके, वो कारण। उसके बाद देखिए वह यंत्र जो वैद्युत ऊर्जा को वोल्टेज में परिवर्तित करता है, जो वैद्युत ऊर्जा है, विद्युत ऊर्जा है, वैद्युत ऊर्जा है, उसको वोल्टेज में परिवर्तित करता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? तो इसको 83 का आंसर क्या हो जाएगा? ट्रांसफार्मर। ट्रांसफार्मर क्यों लगा है? विद्युत ऊर्जा को वोल्टेज में परिवर्तन करता है, वही वोल्टेज हम लोग घर में यूज करते हैं ना, तो ट्रांसफार्मर इसलिए लगाया जाता है। जैसे बोला जाता है ना, ट्रांसफार्मर से वायर चल के अपने घर पे आया है, तब जाके अपने मतलब घर में बिजली जला, यानी कि बल्ब जला, तो वो किसके कारण होता है? वैद्युत ऊर्जा आता है, वैद्युत ऊर्जा को वोल्टेज में परिवर्तन करता है, वो कौन काम करता है? ट्रांसफार्मर का काम है। तो वही कारण अपना यूज हो, यूज कर पाते हैं। ओके, तो ध्यान रखिएगा, इसका आंसर बी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए भर भर के क्वेश्चन ऐसा आया है, आएगा और आता रहेगा। ट्रांसफार्मर की क्रोड बनी होती है, तो किससे 84 का क्या आंसर हो जाएगा बताइए? तो 84 का आंसर हो जाएगा ए, नर्म लोहे की। किससे? नर्म लोहे की बनी होती है। तो ध्यान रखिएगा, ट्रा-, ट्रांसफार्मर की जो क्रोड है वो बनी होती है किससे? नर्म लोहे की। उसके बाद 85 देखते हैं। 85, 85 क्या है? अपचायी परिणामित में से एसी निर्गत क्या प्रदान करता है? तो क्या प्रदान करता है? 85 का आंसर ए हो जाएगा, निवेश धारा से अधिक धारा, निवेश धारा से अधिक धारा प्रभाव करता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखते हैं 88, 88 क्या है? क्वेश्चन देखते हैं क्या है। निम्नलिखित में से कौन सा साधारण उपकरण परस्पर प्रेरण के सिद्धांत पर आधार कार्य करता है? तो किसके, कौन सा है इसमें? तो इसका 86 का आंसर क्या हो जाएगा? बी, ट्रांसफार्मर। ट्रांसफार्मर है जो कि साधारण उपकरण पर, परस्पर प्रेरण के सिद्धांत का ट्रांसफार्मर है ना, जो कि सॉरी जो ट्रांसफार्मर है जो प्रेरण के सिद्धांत के आधार पर कार्य करती है। ओके, तो ध्यान रखिएगा, इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इस तरह के क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे तो हम लोग आगे चलते हैं। तो आगे देखते हैं क्या है। देखिए, और ये देखिए प्रीवियस ईयर का आप क्वेश्चन आ गया, तो ये आपको करना है। प्रीवियस ईयर का जितना भी क्वेश्चन है ये आपको करना है, क्योंकि उसी बेस पे क्वेश्चन पूछे गए हैं। जो यहाँ पे करवाए हैं ना, यूनिट कौन सा है? यूनिट अपना है विद्युतिकी। तो इसी बेस पे जो क्वेश्चन करवाए हैं उसी पे प्रीवियस ईयर पूछे गए हैं। अगर टाइम है तो कीजिए। अगर आपका एग्जाम कब है, तेरह को है, तेरह, तेरह मार्च को है, तो ये प्रीवियस ईयर भी करने की ज़रूरत नहीं है। जितना करा रहे हैं उतना बस रिवीजन, रिवीजन क्लास है, रिवीजन करते हुए निकल जाना है। तो चलिए अब हम लोग जो नेक्स्ट अपना जो यूनिट है, और ये आखिरी यूनिट है आधुनिक भौतिकी, जो फिजिक्स का यूनिट है, आज पूरा फिजिक्स समाप्त करने वाले हैं। 300 पे आ गए ना, बताए थे ना 300 प्लस क्वेश्चन करेंगे, तो अब हम लोग 301 पे आ गए हैं। तो चलिए अब हम ये स्टार्ट करते हैं। तो देखिए आधुनिक भौतिकी में 301 क्वेश्चन क्या बोला है, कैथोड किरण, जो कैथोड किरण है तो कैथोड किरण के लिए निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो ए में क्या बोला है, यह इलेक्ट्रॉन की वाष्प है। बी क्या बोला है, यह आवेशित कण है। सी क्या बोला है, यह प्रकाश का वेग से गति करती है। और डी क्या बोला है, यह चुंबकीय क्षेत्र में विक्षेपित हो जाती है। तो इसका आंसर क्या होगा, 301 का आंसर बताइए। इसका आंसर सी हो जाएगा, यह प्रकाश के वेग के गति, प्रकाश के वेग से गति करती है। जो कैथोड किरण है वो प्रकाश के वेग से गति करती है। तो ये, ये असत्य है। ये जो और बाद बाकी जो किरण, जो कैथोड किरण है ये एक इलेक्ट्रॉन की वाष्प है, यह आवेशित कण है, बिल्कुल सही है। यह चुंबकीय क्षेत्र में विक्षेपित हो जाती है, यानी कि ए बी और डी ये बात सही है। और यहाँ देखिए कथन सत्य नहीं है, तो ये प्रकाश के वेग से गति करती है, ये असत्य है। ओके, प्रकाश के वेग से भी गति करती है, तो ये ध्यान रखिएगा। इसलिए इसका आंसर, इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, जो कि गलत कथन दिया गया है। ध्यान रखिएगा, ऐसा क्वेश्चन आया है, आएगा, आता रहेगा। और इस तरह के क्वेश्चन पूछे नहीं जाते हैं तो हम लोग आगे बढ़ जाते हैं। फिर 303 ऐसे क्वेश्चन पूछे नहीं जाते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, आगे बढ़ जाते हैं। उसके बाद देखिए प्रकाश वैद्युत सेल युक्ति है, तो 304 का क्या आंसर हो जाएगा। पहले ऑप्शन देखते हैं, फोटा, फोटोन को जमा करने की, उसके बाद प्रकाश तीव्रता नापने की, और सी क्या बोला है, फोटोन ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने की, और डी क्या बोला है, वैद्युत ऊर्जा, वैद्युत ऊर्जा द्वारा त्वरण को स्थापित करने की। तो 304 का आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर बी हो जाएगा, प्रकाश तीव्रता नापने की। क्या, प्रकाश तीव्रता नापने की, ये आंसर हो जाएगा उसका। प्रकाश तीव्रता नाप, जो प्रकाश वैद्युत सेल युक्ति है जो कि प्रकाश तीव्रता नापने की जो यंत्र है। ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद इस तरह के क्वेश्चन पूछे नहीं जाते हैं। अब हम लोग 306 देखते हैं क्या है। देखिए जो 306 है, क्वेश्चन नंबर 306 देखिए क्या है। 306 थोड़ा जूम कर लेते हैं, उसके बाद देखते हैं। देखिए आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। अब लास्ट ही है, बस आप लोगों को बने रहना। जुगनू किस परिघटना की वजह से शीत प्रकाश देता है? तो किस परिघटना के वजह से, तो इसका आंसर सी हो जाएगा, रासायनिक संदीप्ति के वजह से जो है वो शीत प्रकाश देता है। जो जुगनू, जुगनू, जुगनू समझते हैं ना, जो टिम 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 करते रहता है, तो वो किस परिघटना के वजह से, तो शीत प्रकाश की देता है, तो ये रासायनिक संदीप्ति, संदीप्ति के वजह से शीत प्रकाश देता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है अगला क्वेश्चन। अर्धचालक उपकरण को गंभीर, उपकरणों का गंभीर दोष है। एबीसीडी में बताइए क्या है इसका गंभीर दोष, तो इसका आंसर ए होगा, इसमें उच्च वोल्टेज का प्रयोग नहीं किया जा सकता है। जो उच्च वोल्टेज का प्रयोग है, जो अर्धचालक उपकरण है, उसमें हम लोग प्रयोग नहीं कर सकते, और यही गंभीर इसका दोष है, जो मेन फैक्टर है, जो यही इंपॉर्टेंट है। ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद 308 ऐसा क्वेश्चन आता नहीं है, तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो आगे बढ़ने पर 309 में गए, तो 309 में गए तो क्या पता चला, पी प्रकार के अर्धचालक में बहुआवेश वाहक है। तो क्या है बहुआवेश वाहक है, तो 309 का आंसर क्या हो जाएगा, सी, यानी कि कोटर। क्या हो जाएगा, कोटर हो जाएगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं 310।
लेजर, लेजर का जो उत्पन्न करने की युक्ति है, तो क्या लेजर, लेजर को उत्पन्न करने की युक्ति क्या है, तो 310 का क्या हो जाएगा, सशक्त, सशक्त वाल, सशक्त वाल प्रकाश, जो सशक्त, सशक्त प्रकाश है उससे हम लोग लेजर प्राप्त कर सकते हैं, जो उत्पन्न कर सकते हैं। ओके, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिए रडार का प्रयोग किया जाता है, तो रडार का प्रयोग किया जाता है कहाँ पे, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी, जहाज, वायु, वायुयानों आदि को ढूंढना व मार्ग निर्देश करने के लिए। जो रडार है, रडार क्यों इसीलिए प्रयोग किया जाता है ना, जहाज हो गया या वायुयान हो गया, अगर कहीं खो जाता है तो उसको ढूंढने के लिए जो ये बोला जाता है ये रडार से बाहर चला गया है, यानी कि वो क्या, वो मतलब रडार से बाहर चला गया है, वो खो गया है, तो उसको ढूंढने के लिए क्या किया जाता है, इसका रडार का प्रयोग किया जाता है। ओके, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, सुमेलित कीजिए, शायद आज का लास्ट क्वेश्चन होगा। जी हाँ बिल्कुल आज का लास्ट क्वेश्चन है। तो देखिए सुमेलित कीजिए, लंबाई, तो लंबाई यानी कि 312 है, तो 312 बोले तो 312 लंबाई, इसका आंसर 312 का आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। तो ए हो जाएगा 4 का ए, यानी कि माइक्रोन में, हम लंबाई हम लोग माइक्रोन में भी मेजर करते हैं, वही द्रव्यमान है, तो द्रव्यमान को पाउंड में भी हम लोग मेजर कर, जैसे इतना पाउंड का सामान है, इतना पाउंड का ये है, मतलब देखते हैं ना द्रव्यमान। दाब हो गया तो दाब न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, थ्री का ए हो जाएगा ना, न्यूटन यानी कि force per area, force force upon में एरिया, तो यहाँ पे ये हो जाएगा। उसके बाद शक्ति, शक्ति को हम लोग वाट यानी कि थ्री हो जाएगा, होता है ना, शक्ति को ऐसा यूनिट क्या वाट होता है, तो इसके लिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। इसे सुमेलित वाला से एक नए क्वेश्चन पूछे ही जाएंगे, इसलिए हर एक सुमेलित वाला था वो हमने करवाया था, जो क्वेश्चन करवाना था वो करवाया है। अब क्या है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, तो ये आपको करना है, एकदम खुशी खुशी करना है, गड़बड़ी नहीं करना है एकदम। और इसमें से भी जो जैसे ये कथन और निष्कर्ष वाला ये सब जो मल्टीपल कथन दे दी है, ये सब इस तरह के क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे, तो ये सब आपको स्किप करते जाना। हर एक जो पीडीएफ सेंड किया है ना, जिसमें भी इस तरह के दिया गया हो तो वो सब स्किप कर दीजिएगा। ये सब यूपीएससी लेवल में पूछा जाता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा, लेकिन दे दिए हैं, अगर आप लोगों को नॉलेज चाहिए तो ज़रूर पढ़ लीजिएगा। ओके, तो अगर कोई डाउट है इतने सारे क्वेश्चन में तो पूछ सकते हैं। आज का जो 300 प्लस का सीरीज था, जिसको हम लोग क्या बोले थे, महामैराथन, क्या महामैराथन, तो यहीं पे हम लोग the end करते हैं। अगर ई बुक लेना चाहते हैं तो ई बुक ले सकते हैं, ई बुक प्राप्त कर सकते हैं, और चार्ज जो रखा गया है वो सेवेंटी रुपीज़ ही है, तो सेवेंटी रुपीज़ में आप ई बुक, और ये ई बुक यहाँ डीआरडीओ में तो काम आएगा ही, साथ में आपको एसएससी एमटीएस देने जाते हैं ना, क्योंकि ई बुक में हम आपको क्या क्या प्राप्त कराएंगे जानते हैं? आपको ई बुक में एप्टीट्यूड भी, रीजनिंग भी, जनरल अवेयरनेस भी और जनरल इंग्लिश भी, ये ऑल सब्जेक्ट आपको ई बुक में प्राप्त किया कराया जाएगा। करंट अफेयर्स और साथ में जो ये क्लास वगैरह चल रहा है ये नोट्स भी, यानी कि टोटल आपको 9 पीडीएफ सेंड किया जाएगा, जिसमें 4 तो ई बुक जिसमें कि सब्जेक्टिव प्लस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेंगे, एक करंट अफेयर्स का रहेगा, और 4 जो क्लास नोट्स है वो अलग है, जो क्वेश्चन करवाया जा रहा है टेस्ट सीरीज वो अलग है, यानी कि 4 4 8 और 1 9। ये ई बुक DRDO में तो काम आएगा ही, एसएससी एमटीएस डाले वहाँ भी काम आएगा, या चाह जहाँ भी आपको चाहे जहाँ भी आपको एप्टीट्यूड भी, रीजनिंग, जनरल अवेयरनेस और जनरल इंग्लिश पूछा जाएगा, सभी जगह ये ई बुक काम आएगा। चाहे डिफेंस का एग्जाम क्यों ना हो, एसएससी का एग्जाम क्यों ना हो, रेलवे का एग्जाम क्यों ना हो। रेलवे में इंग्लिश नहीं रहता है, लेकिन बाद बाकी ये रीजनिंग, एप्टीट्यूड और जनरल अवेयरनेस रहता है ना, तो ये तो काम आ जाएगा ना। मात्र कितना, seventy rupees only. Seventy rupees में अभी के ज़माना में कोई प्रोवाइड नहीं करवा रहा है इतना सारा मटेरियल। हम बताएं ना, ये बुक का चार्ज नहीं है, ये मेंटेनेंस चार्ज जो टीम वर्क किया जा रहा है ना, इसके लिए लिया जा रहा है। जो आपको सेंड किया जाएगा उसमें जो मेहनत लगेगा, उसमें जो जैसे उसमें पासवर्ड रहेगा तो उस ऐप वाले को भी देना पड़ता है पासवर्ड क्रिएट करने के लिए, तो वो सब का चार्ज लिया जाता है। ओके, ये ई बुक एकदम फ्री में है, केवल सेवेंटी रुपीज़ चार्ज लिया जाता है मेंटेनेंस। अगर दोबारा आपका मान लीजिए कि डिलीट हो जाता है टेक्निकल एरर के कारण, तो दोबारा पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, आप ई बुक प्राप्त कर सकते हैं। वही पेमेंट स्क्रीनशॉट रखे रहना है। ओके, तो ये हो गया। तो अगर कोई डाउट है और ई बुक पेमेंट कहाँ करना है, ये जो नंबर दिया गया इसी नंबर पे आपको पेमेंट करके पेमेंट स्क्रीनशॉट इसी नंबर पे आपको सेंड करना है। आपको 10 से 20 मिनट, आधा घंटा के अंदर, आपको 30 मिनट के अंदर ई बुक सेंड कर दिया जाएगा। ओके, और इस, अगर कोई डाउट है तो यही व्हाट्सअप नंबर है seven five six four eight six four four five nine, इसी नंबर पे आप पूछ सकते हैं। ओके, तो आप अगर कोई डाउट है तो पूछ सकते हैं। इतना मेहनत किए हैं तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर अपने दोस्तों के बीच भी शेयर कीजिए कि यहाँ के हर एक प्रकार के competitive study with crazy Guru जो यूट्यूब चैनल है, एग्जाम चाहे जो भी हो, तैयारी सारे एग्जाम का यहाँ पे करवाया जाएगा। ओके, तो आपको क्या करना है, सब्सक्राइब, सब्सक्राइब करना है। नंबर ज़्यादा लाइएगा, नंबर जैसे नंबर ऑफ संख्या, जो संख्या आदमी का संख्या है वो बढ़ाइएगा तो हमें भी मोटिवेट मिलेगा, वो अनुसार वीडियो लाएंगे। आज 3 घंटा का लेक्चर आया है, कभी ऐसा होगा लगभग 3 घंटा, पौने तीन घंटा हो गया है, कभी आएगा जो 5 घंटा होगा, कभी 10 घंटा होगा, कभी 12 घंटा, ऐसे लेक्चर आते रहेगा। बस आप मोटिवेट करते रहिए हमें। तो मोटिवेट करने के क्या करना है, सपोर्ट करना है। सपोर्ट कैसे कीजिएगा, हमें यूट्यूब चैनल जो नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के भी से भी सब्सक्राइब करवाइए। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।